सब लोग को जय हिंद, पूरे देश वालों को जय हिंद, जितने लड़के हैं लोग सब लोगों को जय हिंद। बाबू लाइव हो गए हम लोग? चलिए बाबू हम लोग लाइव हो चुके हैं। आप सब लोग BPSC का पेपर संपन्न हुआ, एक साल की मेहनत पूरे बच्चों की रंग लाई, एकदम बेहतरीन ढंग से एग्जाम हुआ। सर इतने दिन से हम लोग की जो इतना मेहनत कर रहे थे, आज सारे टीचर लोग हैं, डिस्कशन कराते हैं लोग, एकदम बेहतरीन क्वेश्चन आया। क्वेश्चन का लेवल अच्छा था, चाहे वो Economics हो, करंट हो, Geography हो, History को छोड़ के History का क्वेश्चन बहुत हल्का था सर। यहाँ पे <laughs> चौंतीस पैंतीस क्वेश्चन History ऐसा था कि पिछले बार से भी रिपीट कर दिया था। तो History का क्वेश्चन को लेकर किसी सारे लड़कों का History बहुत अच्छा गया होगा यहाँ पे, और सब लोग अब एक एक करके हम डिस्कशन करते हैं। सर हमारे History वाले पार्ट से लगभग पैंतीस क्वेश्चन आए थे सर यहाँ पे, और Geography सर
Geography वाले पार्ट सर Current Affairs और इन्वायरमेंट मिला दे तो अट्ठाईस से तीस क्वेश्चन है।
हाँ अट्ठाईस से तीस question. Sir polity, Polity दस question sir.
sir polity दस क्वेश्चन आए सर, दस क्वेश्चन।
Sir economics, sir economics एक ना,
sir economics से अगर हम बात करें तो थर्टीन क्वेश्चन हैं इस बार, हर बार की तरह तेरह से पंद्रह क्वेश्चन रहते थे तो इस बार भी तेरह हैं सर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल सब देखेंगे सर। Current Affairs है सर,
करंट में सर हर साल की तरह लगभग 25 क्वेश्चन इस बार भी पूछे गए हैं।
हाँ इस बार भी क्वेश्चन पूछा गया, थोड़ा लंबा समय से पूछा गया यहाँ पे क्योंकि मतलब काफी लंबे टाइम को ले लिया।
बिल्कुल बिल्कुल। और ओवरऑल पेपर जैसे रहा तो लगभग उसी तरह से करंट में भी क्वेश्चंस रहे थे।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर। सर यहाँ science, science sir, science, science <laughs> हमेशा के लिए सर।
हमेशा की तरह सदाबहार है, वही तीस से इकतीस क्वेश्चन आए और ठीक ठाक।
हाँ
इस बार एक बदलाव ये हुआ है, तीन से चार क्वेश्चन Technology से आ गए हैं।
हाँ हाँ ये ये थोड़ा सा मेंस वाला, खैर कोई बात नहीं सर, मेंस का इन लोग को पहले से झलक दिखला दिया यहाँ पर। तो अब हम लोग ना एक काम करेंगे, डिस्कशन सर चालू करते हैं हम लोग, ठीक है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, बिल्कुल चालू किया जाए सर।
और जितने अच्छा सर ये ये लड़के लोग जो थे यहाँ पूरे लोग हमको भर भर सुनाते हैं, khan sir अपना यूट्यूब चैनल भूल गए क्या, यहाँ पर आपका ही चैनल है, कभी आया करो। अरे भाई लोग हमको कितना टेंशन रहता है BPSC को लेके, आज ऐसा लग रहा है सर कि बहुत बोझ हल्का हुआ है यार सर एग्जाम।
हाँ सर, इनका एग्जाम था, हमारा भी एग्जाम था।
<laughs> अरे आप लोग से ज्यादा हम लोग का एग्जाम, अभी इन लोग की फ्लाइट पकड़नी है। <laughs> कल क्या होगा।
कल क्या होगा?
अच्छा हाँ देखिए हम लोग की भी इज्जत दाव पे लगी रहती है बाबू, इतना खुश ही हुआ ना, आज हम आपको डिस्कशन करा देते हैं और ना कल आप, कल आपको ना हम कॉपी पे से हाईलाइटर लगा के सर, कॉपी पे मटेरियल पे हाईलाइटर लगा के दिखाएंगे कैसे कॉपी में से हूबहू आया है।
हाईलाइटर, हाईलाइटर, अरे सर, अरे सर नो, नोट्स की कॉपी देख लें, इतनी काफी है।
हाँ हंड्रेड परसेंट लगा है सर, सर बिल्कुल एकदम।
नोट्स की कॉपी लगा के देख लें। तो चलो भाई शुरू कर देते हैं, शुरू कर देते हैं, धुआं कर देते हैं अब एकदम गर्दा गर्दा सर, स्टार्ट किया जाए।
शुरू कर देते हैं एकदम सर। एक्चुअली एक्चुअली देखिए सर, पहले History का क्वेश्चन इसमें पहले है, बट एक काम कीजिए, आपकी फ्लाइट है सर, आ, सर आपकी भी है और सर आपकी भी फ्लाइट है, तो पहले आप तीनों लोग करा लेंगे पहले।
हाँ हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, हाँ हाँ सर जी।
हाँ हम लोग तो यहीं रह रहे हैं तो हम लोग के लिए कोई दिक्कत नहीं।
And history is finally king of this exam.
हाँ किंग किंग एकदम यहाँ पे सर, History Geography Science और करंट यहाँ पे <laughs> किंग बनेंगे।
भैया हमारा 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 हम मेंस में किंग बनेंगे।
अच्छा तो सब लोग देखिए, तो पहले हम लोग Polity शुरू कर देते हैं सर, उसके बाद Geography और Economics शुरू कर देंगे हम लोग डिस्कशन जैसे।
हाँ।
उसके बाद हम लोग तो यही है सर, लोगों को निकलना है। देखिए इतने दिल्ली से आके इतने लंबे समय तक यहाँ आप लोग को पढ़ाएं और आप भी एग्जाम दिए, ये लोग भी।
आरएएस का भी करवाएंगे, आगे करवाएंगे, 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 कराएंगे, कराएंगे।
हाँ हाँ एकदम आरएएस का कराएंगे, क्यों नहीं कराएंगे आरएएस राजस्थान वाले तो सब लोग एकदम कराएंगे।
अभी आप पहले ये देखो, यहाँ देखो अभी।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो सर हम लोग पहले करंट Polity, सर आप पहले Polity शुरू करेंगे सर। कितने नंबर से है क्वेश्चन Polity का?
हाँ forty four, forty number, forty, forty two, forty two, forty two, forty two sir, forty two, बयालीस नंबर, बयालीस नंबर क्वेश्चन पे हम पहुंच रहे हैं बड़ी स्पीड के साथ।
हाँ क्वेश्चन भी अपलोड कर दिया जाएगा। पहले Polity 42 नंबर से है,
और ये आगे हमारा क्वेश्चन आ गया।
पहुंच चुके हैं हम लोग बयालीस नंबर, ये रहा। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों के विचार के संदर्भ किस देश से लिया गया यहाँ पे?
बताइए कितना बच्चा वाला प्रश्न पूछा गया, बहुत ही आसान प्रश्न पूछा गया है।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ सर, तो अब आप मोर्चा संभालिए और हम लोग हाँ थोड़ा सा जूम आउट कर देते हैं ताकि लड़कों को दिखाई दे। हाँ
हाँ हाँ हाँ भाई, आइए शुरू करते हैं। तो एकदम Polity से शुरुआत करते हैं सर। बिल्कुल, हाँ सर, बिल्कुल done sir, no problem, no problem.
हाँ।
चलिए देखो, मौलिक अधिकार दो क्वेश्चन पूछे गए, दो बेसिक क्वेश्चन पूछे गए जो आपको पढ़ाए गए थे कि मौलिक अधिकार कहां से लिए गए। मुझे ये नहीं लगता कि ये जो प्रश्न है, इस प्रश्न को आप लोगों को घबराने की आवश्यकता थी। ये तो बहुत ही बच्चों वाला प्रश्न है कि हमने संयुक्त राज्य अमेरिका से मौलिक अधिकारों को लिया है, आप सभी जानते हैं। एक प्रश्न और पूछा गया है जो यहां इसमें होगा कि मौलिक अधिकारों की मांग, और आपको पता है कि मैंने मौलिक अधिकारों की मांग आपको पढ़ाई थी कि मौलिक अधिकारों की मांग 1931 के कांग्रेस के कराची अधिवेशन में करी गई थी। यह प्रश्न भी आपके एग्जाम में पूछा गया है, तो कराची अधिवेशन भी आपने फोड़ दिया होगा। और ये तो बेसिक प्रश्न था, मुझे खुद इस प्रश्न के बारे में आपको बताऊंगा तो मुझे अजीब लग रहा है कि इतना बेसिक प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया है, और तो ये तो एकदम Polity की पूरी पूरी बेइज्जती है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता को समाप्त किया गया है? एबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, आप लोगों ने कितनी बार पढ़ा है अनटचेबिलिटी क्या है, हमने तो ये तक पढ़ा अनटचेबिलिटी के प्रोविजंस क्या है, अनटचेबिलिटी हमारे कंट्री में प्रोवेटरी है, अनटचेबिलिटी के लिए हमारे कंट्री में अलग से पनिशमेंट का प्रोविजन है। तो आर्टिकल 17 बच्चों वाला प्रश्न है, बच्चों वाला प्रश्न है, बहुत ही आसान प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया है। अब इसे आप आर्टिकल्स में ले लीजिए, फंडामेंटल राइट्स में ले लीजिए, तो मैं ये भी कहूंगा ये भी फंडामेंटल राइट एफआर में जाता है प्रश्न। और पिछला वाला ये वाला जो प्रश्न था, ये भी प्रश्न जो है भी हमने जो पढ़ाया आपको, वो भी एफआर में जाता है। दोनों प्रश्न आपके एफआर में चले जाते हैं, दोनों प्रश्न फंडामेंटल राइट के प्रश्न है, बहुत ही बेसिक प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या निर्धारित करने का अधिकार किसको पास है? आर्टिकल 216 आपके एग्जाम में पूछा गया है। देखो हाई कोर्ट के जजों की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। आपको अच्छे प्रकार से पता, आपने पढ़ा है, और बहुत ही बेसिक प्रकार का प्रश्न पूछा गया है। हाई कोर्ट के जजों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, तो हाई कोर्ट के जजों की संख्या निर्धारित करने की पावर हमारे राष्ट्रपति के पास है। बहुत ही बेसिक सा प्रश्न है। हर राज्य में जजों की संख्या अलग अलग होती है, अलग अलग होती है, आप सभी ये जानते हैं, सभी को पता है। सुप्रीम कोर्ट में संसद होता है, यहाँ वैसे भी उच्च न्यायालय लिखा है तो संसद तो आपका ऑप्शन होगा नहीं, प्रधानमंत्री से मतलब नहीं है, राज्य के मुख्यमंत्री से मतलब नहीं है। तो बहुत ही बेसिक प्रश्न आपके एग्जाम के लिए बना है, बड़े सिंपल तरीका से प्रश्न को आप सॉल्व कर सकते हैं, घबराने की कोई आवश्यकता इसके लिए थी नहीं। मुझे लगता है मेरे शेरों ने एकदम गर्दा उड़ा दिया होगा, एग्जाम में फोड़ दिया होगा सारे प्रश्नों को। पांचवी अनुसूची, मतलब ऐसा लग रहा है कि इस पेपर के लिए Polity पढ़ाई थी क्या, इतनी Polity पढ़ी हम लोगों ने। फिफ्थ शेड्यूल के बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है, फिफ्थ शेड्यूल किसकी है? तो आपको पता है पांचवी अनुसूची, छठवीं अनुसूची, फिफ्थ शेड्यूल क्या है? शेड्यूल ट्राइब्स के बारे में बात करती है। अब यहां आपके सामने प्रश्न दिया गया है धार्मिक अल्पसंख्यक, तो ये तो है नहीं, अल्पसंख्यकों का अधिकार तो मैंने आपको पढ़ाया है, उनतीस है। अनुसूचित जनजाति लिखा है यहाँ पे, अगर ये साफ आपको नजर नहीं आ रहा है, ये साफ नजर आ रहा है बच्चों को, ये एसटी लिखा हुआ है, ये लिखा है भाषी अल्पसंख्यक, ये भी ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा। अनुसूचित जाति लिखा है यहाँ पे, एससी लिखा है, तो आंसर क्या होगा? बी। आंसर क्या होगा? बी। बहुत ही सिंपल और बहुत ही बेसिक प्रश्न पूछा गया है, बहुत ही बेसिक प्रश्न आपके एग्जाम में आया है। हलुआ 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 हलुआ। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के किस मुकदमे के द्वारा सर्वप्रथम मूल ढांचे का सिद्धांत बताया गया? लेकिन इस हलवे का मतलब ये नहीं है कि तुम ये समझ लो कि सर Polity मेंस में भी हलवा आएगी। बाबू देखो, आपने Polity पढ़ी है तो मेंस में काम आएगी। हमने तो बेसिक स्ट्रक्चर्स की थ्योरी पढ़ी है, डॉक्ट्रिन पढ़ी है, doctrine of severability, doctrine of basic structure, doctrine of behaviour, doctrine of कितना कितना हमने पढ़ा है। इतना बेसिक प्रश्न है कि बेसिक स्ट्रक्चर का हमने जो डॉक्ट्रिन है ये किस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा, तो केशवानंदा भारती, केरला बनाम केशवानंदा भारती राज्य 1973 केस। बहुत ही बेसिक प्रश्न है, आप लोगों ने पढ़ा है। गोलकनाथ 1967 इससे पहले हो गया। मैंने तो आपको पूरी इसकी History समझाई थी कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने और एक विवाद चल रहा था सुप्रीम कोर्ट और हमारी विधायिका के बीच में कि संविधान में संशोधन होगा कि नहीं होगा, और होगा तो आर्टिकल तेरह की परिभाषा में आएगा कि नहीं आएगा। तो मैंने आपको सज्जन सिंह पढ़ाया था, बोलो हाँ या ना। शंकरी प्रसाद पढ़ाया था, बोलो हाँ या ना। गोलकनाथ पढ़ाया था, बोलो हाँ या ना। बेरुबारी पढ़ाया था, बोलो हाँ या ना। केशवानंद भारती पढ़ाया था, बोलो हाँ या ना। और इसके बाद हमने मिनर्वा मिल्स भी पढ़ा था। तो बहुत ही बेसिक प्रश्न है, बहुत ही बेसिक प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया है, कोई लिंक प्रश्न के साथ नहीं है। यह प्रश्न मॉडर्न History में। अगला प्रश्न देखेंगे, किस अनुच्छेद के अंतर्गत अध्यक्ष किसी सदस्य की उसकी मातृभाषा में बोलने की इजाजत दे सकता है? बहुत ही प्यारा प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस बहुत ही प्यारा है, बहुत ही बेसिक प्रश्न है। जब मैंने आपकी आर्टिकल्स की क्लास ली थी तो आर्टिकल्स की क्लास में मैंने आपको ये बात बताई थी, परसों की मेरी जो क्लास है, और मैंने पहले भी आपको इस बात की चर्चा कराई है कि हमारे संसद की जो भाषा है वो अंग्रेजी और हिंदी दोनों है। यानी आप इंग्लिश भाषा भी बोल सकते हैं और आप हिंदी भाषा भी बोल सकते हैं, इंग्लिश और हिंदी, लेकिन आप अपनी मातृभाषा में भी बोल सकते हैं, और इसकी इजाजत आपको सदन के चेयरमैन या सदन के अध्यक्ष यानी स्पीकर से लेनी होती है। ये प्रश्न बहुत ही बेसिक प्रश्न, सदन की भाषा ये हमने प्रॉपर तरीका से पढ़ा है। एक सौ दस का मतलब नहीं है मनी बिल में चला गया, एक सौ बाईस का मतलब नहीं है, एक सौ बीस सब क्लोज वन सब क्लोज तो ऐसे ही आपके लिए डाल दिया गया है। अगर आप बेसिक तरीका से देखेंगे तो सीधा सीधा आंसर क्या है, एक सौ बीस आर्टिकल में बात लिखी है कि सदन की भाषा क्या होगी। और कल वाली जो क्लास थी परसों वाली जो क्लास थी हमारी, एक क्लास हमने ली थी, एक क्लास सभी आर्टिकल समाप्त वाली क्लास में मैंने इस प्रश्न को बड़े आसान तरीका से कराया था कि लैंग्वेज ऑफ द हाउस क्या होगी, और लैंग्वेज ऑफ द हाउस इधर इंग्लिश और Hindi, and it depends on the chairman and speaker of the house. If the member member is requesting him for the mother tongue, then he can provide permission to him speak in mother tongue. ये बहुत ही सिंपल सी बात थी जो हमने इसके बारे में बातचीत करी थी। तो आर्टिकल 120 हमने पढ़ा है, बहुत ही आसान तरीका से, कई बार डिक्टो आपको पढ़ा है। ये प्रश्न मुझे लगा है कि Polity का एक दमदार प्रश्न है, एक दमदार प्रश्न है। तो जो विद्यार्थी हमसे Polity पढ़े हैं, हमारे बैच में पढ़े हैं, वो विद्यार्थी अपनी कॉपी खोलेंगे तो कॉपी में NJAC, national judicial appointment commission, all collegium प्रणाली, जजेस केस फर्स्ट सेकंड थर्ड, सारे जजेस केस के बारे में हमने बातचीत करी थी। कॉलेजियम क्या है, तो आपको पता है कॉलेजियम जो है सुप्रीम कोर्ट का कॉलेजियम पांच संसदीय निकाय है, बिल्कुल ठीक है। इसमें पांच मेंबर होते हैं, एक मुख्य न्यायाधीश होता है सीजीआई, प्लस चार और होते हैं। तो स्टेटमेंट नंबर वन एकदम आपका करेक्ट है, इसमें कोई दो राय नहीं है। देखो, संसद ने विधि बना के कॉलेजियम का निर्माण किया, ऐसा बिल्कुल गलत है। आप सभी को पता है कि कॉलेजियम का जो निर्माण है वो तो पार्लियामेंट तो चाहता ही नहीं है, सरकार तो कभी चाहती नहीं है कॉलेजियम रहे। भाई कॉलेजियम की प्रणाली तो ऐसी हमारी बनी है, आपको अच्छे प्रकार से पता है, दूसरे जजेस केस से बनी है, ठीक है। उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कॉलेजियम के माध्यम से की जाती है। आप लोगों ने हंड्रेड परसेंट ये बात पढ़ी है, सौ प्रतिशत ये भी सही है और सौ प्रतिशत ये भी सही है। अब मैंने आपको पढ़ाया था कि कॉलेजियम प्रणाली की शुरुआत कौन से केस से हुई थी। आप अपनी कॉपी पे जब पेज बदलेंगे तो आपको नजर आएगा कि कॉलेजियम प्रणाली की शुरुआत उन्नीस सौ तिरानवे में हुई, यहां तक स्टेटमेंट करेक्ट है, लेकिन यहां लिखा है फर्स्ट जजेस केस, तो आपको मैंने पढ़ाया है सेकंड जजेस केस, स्टेटमेंट चला गया हवा में, सफेद झूठ बोल रहा है, सौ परसेंट गलत है। You people are very much aware the collegium collegium provisions या कॉलेजियम प्रणाली दैट वाज बीन, ये जो हुई शुरुआत हुई इसकी फ्रॉम द सेकंड जजेस केस इन 1993, you people are very much aware. तो आप कह सकते हैं पहला सही है सर, तीसरा वाला भी स्टेटमेंट करेक्ट है, दूसरा गलत हो गया, चौथा गलत हो गया। आप बिल्कुल पढ़ सकते हैं, यहाँ फर्स्ट लिखा है और ये सेकंड होना चाहिए। तो आप कह सकते हैं सर पहला और तीसरा, तो आंसर क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 49 का जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। बहुत ही बेसिक प्रश्न है, बहुत ही बेसिक लेवल का प्रश्न आपके सामने पूछा गया है। तो देखो हमेशा याद रखना, जैसे हमने जब पढ़ा भी था तो हमने कहा था एनजेएसी, और क्लास में याद करो मैंने कहा था एनजेएसी, कॉलेजियम या जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव के बीच में हमेशा विवाद चल रहा है। तो जुडिशियल रिव्यू, जुडिशियल एक्टिविज्म में इसमें क्वेश्चन पूछा गया है अभी रिसेंटली। तो ये प्रश्न एग्जाम में बनेंगे, चाहे UPSC हो, UPPCS हो, BPSC हो, ये प्रश्न बनेंगे ही बनेंगे। और ये प्रश्न आपके एग्जाम में बन गया, आपने सॉल्व किया था, मुझे पूरी उम्मीद है आपने पढ़ा ये प्रश्न।
भारत के संविधान की प्रस्तावना में बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से। अब देखो बयालीसवें संविधान संशोधन के बारे में अगर मैं बात करूं आपके सामने तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो बयालीसवें संविधान संशोधन को आप ऐसे मत पढ़ो। आपने प्रस्तावना पढ़ी है और प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता। सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी, ये तीन वर्ड थे, सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी। अरे हाँ या ना, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में संशोधन हुआ था, जब सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि आप अमेंड कर सकते हो तो हमारे अमेंडमेंट हुआ प्रस्तावना के अंदर का, तो बिल्कुल करेक्ट है ये बात। संविधान में आठ मौलिक कर्तव्य जोड़े गए। अब आपने मौलिक कर्तव्य का प्रश्न पढ़ा है, बस क्या बच्चों वाला प्रश्न है, बस प्रश्न को मिक्स करके पूछ लिया है। मौलिक कर्तव्य आपको पढ़ा है कि मौलिक कर्तव्य दस जोड़े गए थे, वर्तमान में ग्यारह हैं, तो ये क्वेश्चन भी गलत हो गया। डीपीएसपी के सिद्धांत जोड़े गए। अब देखो उनतालीस ए मैंने आपको पढ़ाया था और मैंने तो आपको पूरा उनतालीस स्मॉल ए क्या होता है और उनतालीस कैपिटल ए क्या होता है, अरे मेरे शेरों तुम्हें एकदम बेहतरीन तरीका से पढ़ाया गया था कि thirty nine sub clause A capital यानी बाद में जोड़ा गया है, जब कैपिटल आए तो जोड़ा गया है। उनतालीस ए क्या है, तैतालीस ए क्या है, अड़तालीस ए क्या है, धुआं उड़ा दिया होगा तुमने। सैंतालीस आर्टिकल ये तो पहले से ही था, तो ये तो आया ही नहीं है क्योंकि इसके पीछे ए लगा ही नहीं है। तो गुरुजी ये तो हो गया सॉल्व, यानी तीन नंबर क्या हो गया, गलत हो गया। और बयालीस में संविधान संशोधन द्वारा आपने पढ़ा है, आपको पढ़ाया गया है कि उनतालीस ए, तैतालीस ए, अड़तालीस ए जोड़े गए थे, आपको अच्छे से पता है। अब देखो ये जो क्वेश्चन नंबर चार है, अब ये ऑप्शन नंबर जो चार दिया हुआ है ये हो सकता है आप लोगों को नहीं पता, तो एक एलिमिनेशन मेथड भी होता है प्रश्नों को सॉल्व करने का कि आपको सौ परसेंट पता है पहला वाला सही है, आपको सौ परसेंट पता है दूसरा वाला गलत है, आपको सौ परसेंट पता है तीसरा वाला गलत है। तो जब पहला सही है, दूसरा तीसरा गलत है, आप चौथे को पढ़ो ही मत, आप सीधे ऑप्शन पे चले जाओ। आपको पता है पहला सही है सर, दूसरा तीसरा गलत है। अब ये कह रहा है कौन से कथन गलत हैं। अच्छी बात देखो यहाँ गलत पूछा गया है, कौन से कथन गलत हैं। अब आपको गलत छांटने, तो सर हमने पढ़ लिया कि सर दूसरा गलत है और तीसरा गलत है और पहला सही है, तो यहां पहला दिया ये भी ऑप्शन नहीं होगा, यहां पहला दिया ये भी ऑप्शन नहीं होगा। अब अब आपके सामने आपको पता है दूसरा सौ परसेंट गलत है, यानी एक सेवंथ क्लास के बच्चे को पता होगा कि दूसरा हंड्रेड परसेंट गलत है, तो आप चौथे ऑप्शन पे जाओ ही मत ना, आप दूसरे तीसरे को गलत करो और आप आंसर देके सौ परसेंट आपका आंसर सही हो गया, आप आगे बढ़ जाओ। आपको घबराने की आवश्यकता है ही नहीं, आपको घबराने की आवश्यकता है ही नहीं, आपको घबराना ही नहीं है। ऑप्शन नंबर चार क्या कह रहा है, देखो राष्ट्रपति के पास पावर होती है, ये जो पावर है ट्रांसफर करी गई थी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को कि स्टेट लेजिस्लेचर के जो मेंबर्स होंगे ना, वो उनको अयोग्य घोषित करने की पावर गवर्नर और प्रेसिडेंट को ट्रांसफर करी गई कि president with the concern of election commission के माध्यम से इसे बताएगा। तो अगर ये आपको नहीं जानकारी है, मैं कहता हूं ये बहुत डेप्थ पूछ लिया, मैं कहता हूं ये डेप्थ है, सौ परसेंट डेप्थ है, आपको इसकी जानकारी नहीं है, लेकिन आपका प्रश्न सॉल्व हो गया, बस काम खत्म। ऐसे प्रश्नों को क्रैक करते हैं, ऐसे प्रश्नों को तोड़ते हैं कि आपको हर स्टेटमेंट नहीं आना चाहिए, आपको जो पूछा गया है वो आना चाहिए, तो आप प्रश्न को बड़े आसान तरीका से तोड़ सकते हैं। उनचास नंबर कर लिया ना हमने, अरे बड़ी जल्दी जल्दी प्रश्न खत्म हो गए हमारे। इसके बाद इक्यावन नंबर क्वेश्चन मेरा है नहीं, क्योंकि ये तो उसका है, Economics का है। पचपन नंबर क्वेश्चन मेरा आता है, पचपन नंबर क्वेश्चन मेरा है, फिफ्टी फाइव नंबर क्वेश्चन मेरा है, फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव नंबर, ये देखिए ये क्वेश्चन मेरा है, Polity का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव क्वेश्चन जो है ये Polity का प्रश्न है। अब ये प्रश्न क्या पूछ रहा है, किसी वित्तीय आपातकाल की स्थिति में अनुच्छेद 360 लागू करने के परिणाम निम्नलिखित में से कौन से सही हैं? देखो वित्तीय आपातकाल, फाइनेंशियल इमरजेंसी आपने पढ़ा है, फाइनेंशियल इमरजेंसी इंडिया में आज तक कभी लगा नहीं है। आपने पढ़ा है फाइनेंशियल इमरजेंसी जब लागू होती है तो राष्ट्रपति राज्यों के राज्यों के मामले में, राष्ट्रपति राज्यों के राज्यों मामलों में संबंध में सेवारत सभी किसी वर्ग कर्मचारियों के वेतन भत्ते कम करने का आदेश दे सकता है। You people are very much aware, you people are very much aware कि स्टेटमेंट सौ परसेंट सही है कि प्रेसिडेंट जो है वो किसी के वेतन कम कर सकता है, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों, हाई कोर्ट के न्यायाधीशों, मैंने स्पष्ट नोट डलवा के लिखाया था कि इनके वेतन कम हो सकते हैं, तो स्टेटमेंट सौ परसेंट करेक्ट है। अगला स्टेटमेंट, राज्य विधानमंडल द्वारा पारित धन विधेयक अन्य वित्तीय विधेयकों को राष्ट्रपति की विचारार्थ आरक्षित रखने की आवश्यकता नहीं है। देखो आवश्यकता नहीं है तो ये गलत है, आवश्यकता है मे, प्रेसिडेंट मे, इसमें एक स्टेटमेंट आप जानते हैं कि प्रेसिडेंट मे, देखो ये स्टेटमेंट पढ़ेंगे आप, राज्य विधानमंडल द्वारा पारित होने के बाद धन विधेयक या अन्य वित्तीय विधेयकों को राष्ट्रपति की विचारार्थ आरक्षित रखी जाएंगी। तो प्रेसिडेंट की may, may considered for the president का जो प्रेसिडेंट का जो रिव्यू होता है या प्रेसिडेंट के लिए रिजर्व कर सकते हैं, किसी सब्जेक्ट को राष्ट्रपति के आरक्षित कर सकते हैं। राज्यों के विधानमंडल के जो विधेयक है, धन विधेयक हो गए, इनको राष्ट्रपति के लिए आप आरक्षित कर सकते हैं, सौ परसेंट कर सकते हैं। इंग्लिश में इस प्रश्न को देखेंगे तो ज्यादा क्लैरिटी आएगी, तो ये ऑप्शन ठीक है। राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय के जजों की, सभी वर्ग के कर्मचारियों के वेतन भत्ते कम कर सकता है, आदेश दे सकता है। ऑप्शन नंबर तो आप देखेंगे पहला भी करेक्ट है, तीसरा भी करेक्ट है और चौथा भी करेक्ट है, तो correct answer goes to C, आपका सौ परसेंट सही उत्तर है इसका, सी आपका सही आंसर है, सी आपका सही आंसर है। मेरी वाली पीडीएफ देना। सौ परसेंट जो है आप देखेंगे कि सी इसका सही आंसर है। बहुत ही बेसिक पेपर, बहुत ही बेसिक पेपर, एकदम उड़ा दिया आप लोगों ने। तो ये हमारे Polity के प्रश्न थे। एक प्रश्न इसमें और पूछा गया फंडामेंटल राइट से, जो मैंने आपको बताया कि वो एकदम बीच में प्रश्न है और वो हो सकता है कि आप उसे मॉडर्न History में ले लें, हो सकता है कि आप उसे प्रश्न को जो है आप उसे इसमें भी ले सकते हैं कि भाई मौलिक अधिकारों की सबसे पहले वाली मांग कहां करेगी थी, क्वेश्चन नंबर 78, बहुत ही बेसिक प्रश्न है, मैं इसको भी अभी आपके सामने फोड़ देता हूं। आपने ये प्रश्न भी सॉल्व किया है आपके एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर 78 आप देखेंगे, बहुत ही बेसिक प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार मौलिक अधिकारों के प्रस्ताव पारित किए गए थे। प्यारे दोस्तों आपको बताया कराची अधिवेशन 1931 में मौलिक अधिकारों का प्रस्ताव पेश किया गया था। इसके बारे में सारी डायमेंशन आपको पढ़ाई गई है। सर ये हमने हमने अपने में पढ़ाया है सर, ये हमने <laughs> History का नहीं, हमने अपने में पढ़ाया है, हमने अपने में प्रॉपर पढ़ाया है। पूछ लो सर, पूछ लो आप, पूछ लो।
देखो ये History का क्वेश्चन छीन रहे हैं Polity में जबरदस्ती। अच्छा सर ये बताइए, पूछा कांग्रेस के किस अधिवेशन में मूल अधिकार?
मौलिक अधिकार लिख गया सर, हमारा हो गया,
तो सर यहाँ सरदार पटेल थे सर, आप देखता मैं।
हमने पढ़ाया सर, ये भी पढ़ाया हमने, हमारा नोट्स में प्रॉपर पार्ट है,
हाँ देखो भाई ये History का क्वेश्चन जबरदस्ती Polity में खींच लिए यहाँ पे।
हो गया,
लीजिए लीजिए अभी बच हो गया खत्म, लास्ट में खींच लिए हमें History का।
हो गया हमारा क्वेश्चन था ना सर।
अच्छा देखिए भले सर का क्वेश्चन था लेकिन ये History का ही था।
तो लड़के कह रहे होंगे हसन ने भी पढ़ाया है,
हाँ हाँ सर।
दोनों ने पढ़ाया है। तो यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ चीजें पढ़ाई है सर, मेहनत करी है सर हम लोग।
हाँ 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 बढ़िया बढ़िया, मजा आ गया आप लोग को। चलिए Polity तो हो गया, अब Economics के लिए सर, सर Economics रेडी है हम लोग? तो आप Polity, उसका Economics और Economics के बाद Geography.
Geography कुछ बच्चा कह रहा है कि बयालीस
हाँ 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 तो देख लीजिए।
नहीं, नहीं देख,
हाँ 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 लीजिए माइक लीजिए।
कहाँ गया बयालीसवां संविधान संशोधन वाला प्रश्न, कहाँ गया बयालीस वाला? बयालीस वाला एक बार आप बताइए जो पूछ रहे हैं बच्चा। हाँ आ जाइए बेटा, आप बताइए कौन सा बच्चा था बयालीसवें वाला, कहाँ है sir? Karan sir, Karan sir पढ़ाए हैं 1931। अरे उसको छोड़ो, वो तो हमारा सही है। मजा आ गया सर, मजा आ गया। एक लड़का अभी लिखा सर, पता नहीं क्या लिखा, कह बयालीस में संविधान संशोधन विचार कीजिए, कौन सा कथन गलत है। हाँ तो गलत ही पूछा है भैया, सही नहीं पूछा, तुम गड़बड़ कर रहे हो। देखो कौन सा कथन गलत पूछा है, गलत, ठीक है, सही नहीं पूछा है। लॉली देखो ये तो सही है, ये सही है और ये भी सही है, तो गलत पूछा है, कौन सा गलत है? तो दो और तीन गलत है ना, वो गलत ही पूछ लिया है।
तो Economics शुरू करते हैं।
धन्यवाद सर, बिल्कुल सर,
हाँ धन्यवाद सर, बहुत बहुत। अब लोग बाबू लोग मन लगा के एकदम ऐसे ही मेंस पे अब भीड़ जाना है यहाँ पे। पांच तारीख से मेंस पे भीड़ जाना है एकदम, पांच अक्टूबर। सर दिन महीना भी भूल गया, इतना ना क्लास इन शो कर लिया गया।
जी यस।
<laughs> अच्छा भूल गए हमको, सितंबर चल रहा है कि अक्टूबर चल रहा है यार।
पाँच अक्टूबर से मेंस की पूरी रणनीति शुरू है इनकी।
पाँच अक्टूबर से एकदम मेंस। अब आप लोग भिड़िए Economics में, Economics का ऑपरेशन कर दीजिए सर, आप Economics का operation कीजिए।
जी जी sir, thank you so much sir. हाँ, हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग?
चलिए सर स्टार्ट कीजिए।
जैसे कि हमने पहले ही बोला था अपनी क्लास में, जैसे पढ़ेंगे बिल्कुल वैसे ही पेपर एग्जाम में आएगा और मुझे उम्मीद है कि आप लोग भी ऐसा ही बोल रहे होंगे आज पेपर देखने के बाद। जैसे कि हमने अपनी क्लास में डिस्कशन किया, पहला क्वेश्चन, अब मैं आपको बता दूं Economics से टोटल थर्टीन क्वेश्चंस इस बार देखने को मिले हैं, तेरह क्वेश्चंस, राइट। अगर तेरह क्वेश्चंस में इक्यावन से लेकर पैंसठ तक हमारे एग्जाम में है, इक्यावन से लेकर पैंसठ तक, बीच में दो क्वेश्चन है, एक सेंसस से हो गया और एक क्वेश्चन Polity का है। तो ये हो गया इकोनॉमी का सेशन। चलिए दोस्तों, तो उम्मीद करते हैं आप लोग ये सारे क्वेश्चंस बना रहे होंगे। और सबसे पहला क्वेश्चन हमारा देखिए पूछा गया है कि शोधन असक्षमता मतलब बैंकरप्टसी से तात्पर्य उस वित्तीय स्थिति से है जिसमें कोई व्यक्ति या संस्थान बकाया होने पर अपने ऋणों का भुगतान करने में असमर्थ होता है। देखिए सबसे पहले हमें यहाँ पे देखना है कि हमसे ये पूछा गया कौन सा कथन सही है, सही कथन हमें निकालना है, राइट। तो हम बताते हैं अगर बैंकरप्टसी, शोधन असक्षमता, बैंकरप्टसी, और दोस्तों एक शब्द होता है जिसे कहते हैं इंसॉल्वेंसी, दिवाला। दोस्तों शोधन असक्षमता को हम कह सकते हैं दिवालियापन। जरा ध्यान से समझना, मैंने अपनी क्लास में बात करी थी आईबीसी 2016 की, इंसॉल्वेंसी एंड बैंकरप्टसी कोड 2016। इसके तहत दो शब्द होते हैं, एक इंसॉल्वेंसी और एक बैंकरप्टसी। तो बैंकरप्टसी की जब बात करें, शोधन असक्षमता, मुझे कमेंट्स दिखा दीजिए बस साइड। शोधन असक्षमता की अगर हम लोग बात करें तो जो शोधन असक्षमता है ये क्या होता है? तो बैंकरप्टसी के मतलब है जब Bank या कोई लीगल अथॉरिटी हमें ये बोल दे, हमें ये बोल दे कि अब इस बंदे के पास पैसा भुगतान करने के लिए नहीं बचा, तो उसे हम लोग कहते हैं बैंकरप्टसी, शोधन असक्षमता। मतलब अगर सामने से कोई एजेंसी बोले कि हाँ सच में देखो इंसॉल्वेंसी, जैसे हम कहते हैं दिवाला, इंसॉल्वेंसी दिवाला का मतलब है जब मैं अपने Bank के पास जाऊं और हाथ खड़े कर दूं और कहूं देखो Bank मेरे पास लोन देने के लिए पैसा नहीं बचा, तो इसे हम लोग कहेंगे क्या, इंसॉल्वेंसी, दिवाला। लेकिन यहां पे कह रहा है दिवाला एक कानूनी प्रक्रिया है, ये स्टेटमेंट कानूनी प्रक्रिया हो गया गलत। ये देखिए बैंकरप्टसी मतलब जब सामने कोई एजेंसी बोल दे हाँ सच में इस बंदे के पास पैसा नहीं है, तो एक लीगल प्रोसीजर है। तो यहां पे लिखा एक तात्पर्य वित्तीय स्थिति जिसमें कोई व्यक्ति या संस्था बकाया होने पर अपने ऋणों का भुगतान करने में असमर्थ है, ये स्टेटमेंट गलत हो गया। अगर हम इसको यहां कर दें और इसको यहां कर दें तो स्टेटमेंट बनता है हमारा बिल्कुल सही, राइट। अगर हम बात करें नेक्स्ट स्टेटमेंट, देखो शोधन असक्षमता एक अवस्था है जबकि दिवाला एक निष्कर्ष है। अब मुझे बताइए यहां पे दिवाला एक अवस्था है लेकिन शोधन असक्षमता एक क्या है, आ, अगर हम कहें शोधन असक्षमता एक अवस्था है तो ये स्टेटमेंट गलत है। शोधन असक्षमता एक निष्कर्ष है और जबकि जो दिवाला है वो एक अवस्था है। तो स्टेटमेंट हमारा पूरा क्या हो गया, गलत स्टेटमेंट हो गया, तो ये भी स्टेटमेंट गलत है। लेकिन अब ध्यान से आप देखिए जरा, सही स्टेटमेंट निकालना है तो देखिए लिखा है भारतीय दिवाला और शोधन असक्षमता बोर्ड, जैसे हम बोलते हैं I B B, insolvency and bankruptcy board of India, I B B I, I B B I दिवाला और शोधन असक्षमता कार्यवाही की देखरेख के लिए जिम्मेदार नियामक है, बिल्कुल सही है, और इसे आईबीसी 2016 के अंतर्गत रखा गया। तो अगर हम बात करें बिल्कुल एग्जैक्ट, तो इसमें जो सही स्टेटमेंट है वो केवल फोर, बाकी के ये तीनों स्टेटमेंट गलत हैं। हमने बखूबी अपने पेपर में करे हैं, अपनी क्लास में इसका डिस्कशन हुआ है और आप बहुत अच्छे से इसका आंसर समझ सकते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, ये बिल्कुल सिंपल सा है। ये मैं अभी कल परसों ही अपनी क्लास में बात कर रहा था कि भारत में इंडस्ट्रियल पॉलिसी सबसे पहली बार आई थी 1948 में, और भारत में इंडस्ट्रियल पॉलिसी रिजोल्यूशन आया था 1956 में, और इसी के बाद हमारी इकोनॉमी मिक्स्ड इकोनॉमी में कन्वर्ट हो गई। तो भारत एक मिश्रित अर्थव्यवस्था में कब कन्वर्ट हुआ? तो भारत एक मिश्रित अर्थव्यवस्था में द्वितीय पंचवर्षीय योजना के समय कन्वर्टेड हुआ, और जो दूसरी पंचवर्षीय योजना 1956 से 61 में शुरू हुई, और इसी समय हमारे देश में औद्योगिक नीति संकल्प इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन आया। तो हम बात करें इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन, तो इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन भारत में आया सिंपल 1956। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, आप लोग इसे भी टिक कर सकते हैं, राइट। तो देखिए बिल्कुल सही है 1956, D is the correct answer, 1956, right. चलिए तो दोस्तों इस तरीके से आपको मैं बता दूं, इस बार BPSC ने बहुत अच्छा काम किया है और हमारे जो माननीय चेयरपर्सन जी हैं अतुल प्रसाद जी, उनकी प्रशंसा करनी चाहिए। और प्रशंसा इसलिए करनी चाहिए क्योंकि जो स्टैंडर्ड उन्होंने इस बार BPSC के एग्जाम का बनाया है उससे अब आप लोगों को थोड़ा और पढ़ने की आवश्यकता है। So the questions are very wonderfully designed. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उत्पादन संबंध प्रोत्साहन, बहुत शानदार, अपन ने अपनी क्लास में बात करी production linked incentive scheme PLI, production संबंध प्रोत्साहन, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। पहले अगर मैं इसके स्कीम की बात करूं तो जो स्कीम है ये अप्रैल 2020 में लॉन्च हुई। अप्रैल 2020 में इस स्कीम को लॉन्च किया गया। सबसे पहली बार इस स्कीम में इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को जोड़ा गया। सबसे पहले इसमें बात करी गई इलेक्ट्रॉनिक एंड मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक और विनिर्माण क्षेत्र है, इसे इसमें शामिल किया गया, विनिर्माण क्षेत्र को इसमें शामिल किया गया। लेकिन जब 2020 में ये स्कीम स्टार्ट हुई थी उस समय ये स्कीम तीन सेक्टर से रिलेटेड थी, बाद में इसमें 10 और सेक्टर्स जोड़े गए। तो 2020 में ही इसमें 10 अन्य क्षेत्र जोड़े गए। और हमारे भारत में इस समय चल रहा है आत्मनिर्भर भारत कैंपेन, तो जो हम आत्मनिर्भर भारत योजना चला रहे हैं ये उसी का हिस्सा है। और इसके अंदर इंसेंटिव 4 से लेकर 6% का कंपनियों को दिया जाता है फॉर एडिशनल सेल। यदि कोई हमारे भारत में ऐसी कंपनी है जो अपने प्रोडक्ट में एडिशनल बिक्री कर रही है, अतिरिक्त बिक्री कर रही है, तो उसे 4 से 6% का एडिशनल इंसेंटिव दिया जाता है। तो अगर हम बात करें तो 4 से 6% का एडिशनल इंसेंटिव है। इसके बाद अगर हम इसी स्कीम की बात करें तो इस स्कीम में हम फॉरेन इन्वेस्टमेंट को भी सपोर्ट करते हैं कि विदेश की कंपनियां आएं और फॉरेन इन्वेस्टमेंट करें, विदेशी निवेश हमारे भारत में करें। तो इसी स्कीम के तहत हम विदेशी कंपनियों को भी मेक इन इंडिया प्रोग्राम के तहत भारत में हम प्रोत्साहन दे रहे हैं कि आइए हम आपको दे रहे हैं जगह, आप यहाँ उत्पादन करिए और हमारे देश की जीडीपी को बढ़ाइए। तो यहाँ पर एक ये क्वेश्चन पूछा गया, मतलब ये स्टेटमेंट है, आपको पता होना चाहिए। और साथ में हम विदेशी निवेश को यहाँ पे सेटअप करने के लिए निमंत्रण देते हैं और मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाने के लिए हम काम करते हैं। साथ में जो हमारे लोकल मैन्युफैक्चरर्स हैं, हमारे देश के जो लोकल मैन्युफैक्चरर्स हैं, इनको तो हम प्रमोट करते ही करते हैं, राइट ना। तो अगर हम लोग देखें तो देखिए पूछा गया पीएलआई योजना के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए, और फिर यहाँ देखिए हमें देखा है गलत कथन, इस पॉइंट को नोट करिए। तो हमें गलत कथन निकालना है, तो गलत कथन कौन सा है? तो देखिए पहला स्टेटमेंट है, यह योजना घरेलू विनिर्माण को बढ़ावा देने और मोबाइल फोन विनिर्माण निर्दिष्ट अगर हम कहें इलेक्ट्रॉनिक घटकों के बड़े निवेश को आकर्षित करने के लिए एक उत्पादन से जुड़े प्रोत्साहन की पेशकश करता है। तो स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, जैसे कि मैंने आपको बताया, सही है। दूसरा देखिए, इस योजना में आवेदकों को दो श्रेणी में लाइक वैश्विक कंपनियां और घरेलू कंपनियां, तो इसकी कोई बात नहीं करते हैं हम, ऐसे नहीं कहते हैं कि पीएलआई स्कीम में हम कंपनी को दो कैटेगरी में रखते हैं, हम दोनों कंपनियों को, भारत की भी और विदेशी कंपनियों को प्रमोट करते हैं। तो ऐसे कैटेगराइजेशन नहीं किया गया, श्रेणियां नहीं बांटी गई। मेन बात आपको ये ध्यान रखना है। यह योजना पात्र कंपनियों को छह वर्षों की अवधि के लिए भारत में निर्मित और लक्ष्य श्रेणी में शामिल शुद्ध अगर हम वृद्धिशील लगभग आठ परसेंट औसत प्रोत्साहन, तो ये क्या स्टेटमेंट गलत हो गया। तो आठ परसेंट नहीं है, मैंने कहा चार से छह परसेंट इंसेंटिव दिया जाता है। अगर हम बात करें पीएलआई के तहत लक्ष्य श्रेणियों में laptop, tablet, all in one PC, server और अल्ट्रा स्मॉल फार्म सेक्टर, ये सारे के सारे शामिल हैं, स्टेटमेंट सही है। तो ये दो स्टेटमेंट टू और थ्री गलत स्टेटमेंट है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा टू एंड थ्री, तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी वाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग, स्वामित्व योजना, बहुत शानदार योजना पूछी गई है कि भारत सरकार की एक योजना है जिसका नाम है स्वामित्व स्कीम। स्वामित्व योजना से संबंधी क्वेश्चन है और क्वेश्चन कह रहा है विचार करिए और बाद में पूछा गलत कथन, तो हमें गलत कथन निकालना है, तो इसमें कौन सा कथन गलत होगा आइए देखते हैं। तो स्वामित्व योजना की अगर हम बात करें तो स्वामित्व योजना काम करती है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट, ग्रामीण विकास एंड पंचायती राज। तो दोस्तों हमारे देश में जो ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय है उसके अधीन ये आती है। इसमें अगर हम बात करें सी ओ लाइक यहाँ पे बात करी गई C O R S, C O R S की बात करी गई तो सी ओ आर एस का मतलब है continuously continuously operating reference station, continuously continuously operating operating reference station. ये है दोस्तों कॉन्टिन्यूअसली ऑपरेटिंग रेफरेंस स्टेशन। आइए क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला, यह खान मंत्रालय के दायरे में कार्य करते एक क्षेत्रक योजना है। खान मंत्रालय बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। मैंने कहा यह ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्रालय में आता है। दूसरा अगर हम बात करें, यह योजना सी ओ आर एस नेटवर्क के तहत जियो इसमें सभी आ, के तहत काम करती है, बिल्कुल सही है। सी ओ एस आर के तहत ये काम करती है। तीसरा अगर हम बात करें सी ओ आर एस का मतलब क्रॉस ओरिजिन रिसोर्स शेयरिंग है, बिल्कुल गलत। सी ओ आर एस का मतलब है कॉन्टिन्यूअसली ऑपरेटिंग रेफरेंस स्टेशन, तो ये स्टेटमेंट हो गया गलत। चौथा, यह योजना ड्रोन तकनीक का उपाय उपयोग भूमि छोटे छोटे खंडों में, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। एक्चुअली स्वामित्व स्कीम के तहत हमारे गांव में जो घर हैं उनका कोई भी लैंड रिकॉर्ड नहीं है, घरों का कोई रिकॉर्ड नहीं है। कोई भी अगर पूछे कि आपका घर है तो आप बताइए इसका कोई आपके पास लाइक स्टैम्प पेपर या कोई रजिस्ट्री है, नहीं है। तो स्वामित्व योजना के तहत ये काम हो रहा है। तो इसमें अगर मैं बात करूं तो पहला और तीसरा, ये देखिए पहला और तीसरा क्या है, गलत स्टेटमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये हो गया आपका 55 क्वेश्चन, ठीक है, ये Polity का था। 56 क्वेश्चन पे आइए, निम्नलिखित में से कौन से कारक संभावित रूप से भारतीय अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति जनित मंदी में योगदान करते हैं? तो देखिए एक बहुत ही शानदार शब्द हमने अपनी क्लास में पढ़ा था, स्टैगफ्लेशन। स्टैगफ्लेशन एक ऐसी अवस्था है जब अगर यहां पर हम माने एडी बराबर एएस है तो यहां पर होता है हमारा इन्फ्लेशन, मुद्रास्फीति, यहां पर होता है इन्फ्लेशन, और यहां पर होता है रिसेशन, मंदी, यहां पर होता है रिसेशन, मंदी। इस अवस्था को जब ये दोनों एक साथ होते हैं तो इसे हम बोलते हैं स्टैगफ्लेशन, इसे बोलते हैं स्टैगफ्लेशन। और बहुत शानदार तरीके से हमने अपनी क्लास में किया था। तो जरा देखें इस क्वेश्चन को, स्टैगफ्लेशन क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से कारक संभावित रूप से भारतीय अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति जनित मंदी में योगदान कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं, स्टैगफ्लेशन में धीरे धीरे देश में मनी सप्लाई कम होने लगती है। मनी सप्लाई धीरे धीरे, अगर हम बात करें तो धीरे धीरे इकोनॉमी में मनी सप्लाई क्या होती है, धीरे धीरे कम होती है और साथ में यहाँ पे बेरोजगारी भी बढ़ती है, साथ में उत्पादन स्तर भी धीरे धीरे कम होता है। अगर धीरे धीरे उत्पादन कम होता है, जीडीपी ग्रोथ रेट भी कम होती है। ये सारे स्टैगफ्लेशन के सिम्टम्स हैं। अगर क्वेश्चन कह रहा है अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति जनित मंदी में योगदान कर सकते हैं और हमसे निकालना है सही उत्तर। चलिए, सरकारी खर्च में वृद्धि के कारण उच्च मुद्रास्फीति दबाव। अब आप मुझे बताइए, अगर सरकारी खर्च ज्यादा होंगे, गवर्नमेंट अपना एक्सपेंडिचर, अगर सरकार अपना व्यय बढ़ाएगी तो इससे तो मनी सप्लाई क्या होगी, बढ़ने लगेगी, लेकिन यहाँ तो मनी सप्लाई कम होती है। इसका मतलब पहला स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत स्टेटमेंट हो गया। दूसरा स्टेटमेंट, औद्योगिक उत्पादन में गिरावट और आर्थिक विकास में सुस्ती। अब आप मुझे बताइए, औद्योगिक उत्पादन में गिरावट, ये देखो उत्पादन में गिरावट और आर्थिक विकास में सुस्ती सही स्टेटमेंट है। ऐसे आंसर हमें एग्जाम में निकालने हैं। नेक्स्ट देखो, कुल मांग और उपभोक्ता खर्च में कमी। तो जाहिर सी बात है, जब धीरे धीरे मुद्रा की आपूर्ति कम होगी तो लोगों की मांग क्या होगी, कम, और लोगों की खर्च क्या होंगे, कम। इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी सही है। घरेलू मुद्रा की वृद्धि के कारण निर्यात प्रतिस्पर्धा, पहली बात तो ये बताओ घरेलू मुद्रा की वृद्धि ये बिल्कुल नहीं होगी, इसका मतलब स्टेटमेंट गलत है। तो हम इसके साथ जाएंगे कि स्टेटमेंट टू और स्टेटमेंट थ्री सही है, इसका सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलो। आर्थिक सर्वेक्षण 2023 के अनुसार निम्न में से कौन से कथन भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की प्रवृत्ति का वर्णन करता है? अब देखिए हमें निकालना है सही उत्तर। तो अगर हमें इसका सही उत्तर निकालना है तो आइए इसका सही उत्तर देखते हैं। पहला स्टेटमेंट, निजी क्षेत्र की कम भागीदारी के कारण इसमें कमी आई है। देखिए हमसे पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि निजी क्षेत्र में भागीदारी के कारण लाइक ये आई है, तो ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। निजी क्षेत्र में बहुत ज्यादा भागीदारी हुई है और सॉफ्टवेयर और कंप्यूटर्स में एफडीआई भारत में बढ़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महामारी से पहले के स्तर की तुलना में इसमें वृद्धि हुई है, बिल्कुल सही है। अगर हम एफडीआई का चार्ट देखें तो कोविड के समय इतना था और यहां पर आफ्टर कोविड ये हमारा एफडीआई का रेट बढ़ा है। टेलीकॉम सेक्टर में पूरी तरह से सुधार होने के बाद भी वित्तीय वर्ष में बिना घाटे इसमें तेजी से बढ़ोतरी की गई है। अगर हम इस स्टेटमेंट की बात करें तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है।
कमजोर वैश्विक आर्थिक स्थिति के कारण इसमें कमी आई है। थोड़ा सा अगर हम 2000 लाइक पिछले वित्तीय वर्ष और इस वित्तीय वर्ष में देखें तो एफडीआई थोड़ा कम हुआ है क्योंकि रशिया यूक्रेन वॉर हो रहे हैं, यूएस में हाई इन्फ्लेशन देखने को मिल रहा है, तो ये स्टेटमेंट भी सही है।
ये यहाँ पे भाग संख्या चार का। दो क्वेश्चन अभी चलते हैं लोग, दो क्वेश्चन खटाखट उड़ा देते हैं।
तो अगर मुझे इसका सही स्टेटमेंट बताना है तो सेकंड और फोर्थ स्टेटमेंट इसका एकदम सही है, तो करेक्ट आंसर होगा इसका ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें। बिहार के गया जिले में वर्तमान जनसंख्या कितनी है? तो अगर मैं इस क्वेश्चन को भी जोड़ लूं तो मैं कहूंगा चौदह क्वेश्चन हो गए, क्योंकि जनगणना से है, Geography में सर आपको करा देंगे, लेकिन मैं आपका आंसर बता देता हूं कि बिहार में करंट सिचुएशन में पांच लाख अंठानवे हजार क्या है हमारे देश की, जहां लाइक बिहार की जनसंख्या है करंट डेटा के अकॉर्डिंग जो भारत सरकार ने दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार के गैर योजना व्यय, ये लो पूछा गया गैर योजना व्यय, नॉन प्लान्ड एक्सपेंडिचर्स। तो मेरे प्यारे साथियों जो गैर नियोजन व्यय हैं, नॉन प्लान्ड एक्सपेंडिचर्स हैं, इनमें आता है ब्याज का भुगतान, इनमें आता है ब्याज भुगतान, साथ में इसमें आता है अगर हम सेना पे जो पैसा व्यय कर रहे हैं, सेना पे जो पैसा व्यय कर रहे हैं, ब्याज भुगतान पे जो पैसा लग रहा है, सब्सिडीज पर जो भी हम पैसा खर्च करते हैं वो भी यहीं पे आता है। तो आइए देख लेते हैं नॉन प्लान्ड एक्सपेंडिचर व्यय कृषि पर होता है। तो भाई कृषि पर नॉन प्लान्ड नहीं, वो तो प्लान्ड एक्सपेंडिचर नियोजित व्यय होता है, तो स्टेटमेंट गलत है। अगर आपको साफ दिख नहीं रहा है तो मैं आपको बोल रहा हूं, आपको दिखेगा। कृषि पर व्यय गलत स्टेटमेंट है। हमें निकालना है गैर नियोजित व्यय के बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। व्यय विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर नहीं दोस्तों, व्यय ब्याज भुगतान पर बिल्कुल सही, उपर्युक्त में से कोई नहीं, नहीं, सी आंसर बिल्कुल सही है जो कहता है गैर नियोजित व्यय। जब सरकार अपना व्यय बनाती है तो उसमें नियोजित व्यय, गैर नियोजित व्यय, राजस्व व्यय, पूंजीगत व्यय, इनकी चर्चा करती है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, साठवें सवाल को अगर हम देखें तो देखिए डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया, वैश्वीकरण और भारत पर इसका क्या प्रभाव पड़ा। दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे में मनमोहन राव समिति के द्वारा, मनमोहन राव समिति की सिफारिशों के द्वारा हमारे भारत में नए आर्थिक सुधार देखे गए और इस नए आर्थिक सुधार में न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स या नई आर्थिक नीतियों को हमने कहा एलपीजी, इसका नाम दिया हमने लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। तो हमसे क्वेश्चन पूछा गया वैश्वीकरण और भारत का क्या संबंध है, और स्टेटमेंट सही नहीं है। गौर करने वाली बात है, स्टेटमेंट सही नहीं है, तो सही नहीं है स्टेटमेंट। आइए, निर्यात में वृद्धि आयात में वृद्धि से अधिक है। कह रहे हैं कि एलपीजी के बाद हमारे देश में क्या हुआ कि जो निर्यात में वृद्धि है, निर्यात में वृद्धि है आयात में वृद्धि से अधिक है, स्टेटमेंट गलत। एमपीजी का नेगेटिव, एलपीजी का नेगेटिव इंपैक्ट ही भारत में ये पड़ा। अगर हम बात करें तो एलपीजी भारत में फेल इसीलिए हुआ क्योंकि हमारे देश में वैश्वीकरण के मॉडल पर हमने अपनी अर्थव्यवस्था को एक मुक्त अर्थव्यवस्था बनाया, लेकिन मेरे प्यारे साथियों मुक्त अर्थव्यवस्था के साथ हमारा उत्पादन इतना अधिक नहीं था कि हम निर्यात ज्यादा करें। तो भारत क्या करने लगा, आयात ज्यादा करने लगा और निर्यात कम। तो देखिए निर्यात में वृद्धि आयात में वृद्धि से अधिक है, ये स्टेटमेंट यहां पे गलत हो गया। इसमें प्रत्यक्ष विदेशी निवेश का प्रवाह बढ़ा है, ये स्टेटमेंट सही है कि हमारे देश में जो एफडीआई है, जो फॉरेन कैपिटल विदेशी पूंजी भारत में आई है। नेक्स्ट है, इसमें वस्तुओं और सेवाओं का व्यापार का विस्तार किया गया, बिल्कुल सही है। तो ये सारे स्टेटमेंट सही है दोस्तों। सुप्रिया कुमारी कह रही हैं आप लोग इकोनॉमी का क्वेश्चन पूरा बना दिए। दोस्तों बताइए आप लोग इकोनॉमी का क्वेश्चन कैसे बनाए, जरूर कमेंट करिए, जिसमें जो लोग जुड़े हैं वो जाने कि Khan Global Studies में Economics का लेवल क्या पढ़ाया जाता है और जिस हिसाब से आप लोगों को पढ़ाया गया उसी हिसाब से एकदम एग्जामिनर ने क्वेश्चन पूछा है। तो आप लोग भी अपना स्टैंडर्ड बढ़ाएं और बाकी लोग जो लोग नहीं पढ़े वो Khan Global Studies में जरूर आए। दोस्तों ये स्टेटमेंट में ए सही आंसर है। नेक्स्ट अगर हम बात करें 61, बढ़िया क्वेश्चन पूछा गया, 61 का क्वेश्चन बहुत अच्छा है। देखिए सिंपल कहा गया संघ सरकार के वित्त में नवीनतम विकास के बारे में, तो हमारा जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, इसलिए मैं ऐसे लिख रहा हूं जिससे सब लोग समझ पाए कि नवीनतम विकास के बारे में निम्नलिखित कथनों पर वित्त, सेंट्रल गवर्नमेंट के फाइनेंसेस के बारे में ये क्वेश्चन कह रहा है। आइए दोस्तों सबसे पहला स्टेटमेंट अगर हम निकालें इस स्टेटमेंट 61 का, महामारी वित्तीय वर्ष 21 मतलब 2020 और 2021 के दौरान संघ सरकार का राजकोषीय घाटा, हमारी गवर्नमेंट का फिस्कल डेफिसिट, राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पादन के 9.2% तक पहुंच गया था। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है दोस्तों। 2021-22 में जो फिस्कल डेफिसिट भारत का था वो 9.2% था, ये हमने अपनी क्लास में डिस्कशन किया है और ये बिल्कुल सही है। और मैं आप लोगों को बता दूं 2021-22 में जो हमारे भारत का फिस्कल डेफिसिट राजकोषीय घाटा रहा वो रहा 6.7%। क्या आप लोग समझ पा रहे हैं? 6.7%। आइए थोड़ा सा हम आगे चलते हैं, थोड़ा सा आगे चलते हैं इसी में। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, मैं इस स्टेटमेंट के साथ जाऊंगा ही जाऊंगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें वित्तीय वर्ष 2022, मतलब हमसे पूछ रहा है ये स्टेटमेंट 2021 और 2022, ठीक है। वित्तीय वर्ष 2022 में राजकोषीय घाटा फिस्कल डेफिसिट हो कम होकर 7.7, तो मैंने आपको बताया ये 6.7% है, तो 7.7% ये स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत स्टेटमेंट हो गया, ये बिल्कुल गलत है। यहां होना चाहिए 6.7, तो स्टेटमेंट गलत। हमसे निकालना है सही कथन, ठीक है। पिछले दो वर्षों में राजस्व संग्रह कम हुआ है, कह रहे हैं कम हुआ है। अगर हम राजस्व संग्रह की बात करें तो 2022 22-23, जरा ध्यान से देखना, सेंट्रल गवर्नमेंट का रेवेन्यू, सेंट्रल गवर्नमेंट का राजस्व 2000, पिछले दो साल की बात कर रहे हैं तो मैं यहां पे बताता हूं 2021 और 22। अगर 2021-22 में हम बात करें तो जो गवर्नमेंट ने कहा कि हमारा रेवेन्यू जो है वो 10.2 परसेंट इंक्रीज हुआ है, 21-22 में 10.2 परसेंट इंक्रीज हुआ है। और 22-23 की अगर हम बात करें 2022 और 2023 हमारा जो राजस्व है वो 4.8 परसेंट की बढ़ोतरी देखी गई। तो यहां पे ये कह रहा है पिछले दो वर्षों में राजस्व कम हो रहा है, स्टेटमेंट गलत है। हमारे पिछले दो सालों में राजस्व लगातार बढ़ रहे हैं, तो मैं जाऊंगा, मैं कहूंगा ये स्टेटमेंट गलत हो गया, तो इसमें केवल पहला स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन 62 की ओर आते हैं। 62 सेकंड 62 का क्वेश्चन है, आरबीआई के विदेशी मुद्रा भंडार में निम्नलिखित में से क्या शामिल होता है? देखो तो एक शब्द होता है फॉरेक्स, एक शब्द होता है फॉरेक्स। फॉरेक्स में चार चीजें आती हैं, एफसीए फॉरेन करेंसी एसेट्स, दूसरा आता है गोल्ड रिजर्व गोल्ड, तीसरा आता है स्पेशल ड्राइंग राइट्स और चौथा आता है रिजर्व ट्रेंच पोजीशन। जल्दी से बताइए क्या हमने क्लास में ये किया है नहीं? सारे लोग कमेंट करेंगे प्लीज। क्या हमने फॉरेक्स रिजर्व, इवन मैं तो आपको ये भी बताया कि अक्टूबर 2021 में साढ़े छह सौ के लगभग 623 समथिंग बिलियन डॉलर रिजर्व था, जो अभी वर्तमान में हमारे भारत में डॉलर 595 बिलियन के लगभग है। तो मैंने आपको बहुत ही शानदार तरीके से बताया, जल्दी से बताएं, इसका कमेंट करें। तो अब अगर हम बात करें विदेशी मुद्रा परिसंपत्तियां, फॉरेन करेंसी एसेट्स, विदेशी आहरण अधिकार एसडीआर बिल्कुल सही है, आरक्षित किस्त वही रिजर्व ट्रेंच पोजीशन सोना, इसका मतलब ये चारों शामिल होते हैं, तो मैं आंसर दूंगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन 63 की अगर हम लोग बात करें, 63 तो 63 क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो उत्पत्ति के नियम, तो ये है थ्योरी और rule of origin, rule of origin. दोस्तों रूल ऑफ ओरिजिन के बारे में बात करें तो ये डब्ल्यूटीओ बनाता है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। डब्ल्यूटीओ के ये रूल हैं, रूल ऑफ ओरिजिन बोलते हैं। इसमें डब्ल्यूटीओ कहता है कि जो भी वस्तु जिस देश में उत्पादन हो रही है उसका स्रोत पता होना चाहिए, जिस वस्तु पर वहां की अथॉरिटीज आयात के हिसाब से शुल्क लगा सकें, जैसे हम कहते हैं आयात शुल्क वगैरह लगा सकें। तो ये रूल ऑफ ओरिजिन बताता है कि कोई भी वस्तु कहां से उत्पन्न हुई, कहां से प्रोड्यूस हुई और फिर किस देश में एक्सपोर्ट करी गई, कहां पे इंपोर्ट करी गई। तो ये रूल ऑफ ओरिजिन है। तो उत्पत्ति के नियम किसी उत्पाद के राष्ट्रीय स्रोत के निर्धारित करने के लिए आवश्यक मापदंड है, बिल्कुल सही। उत्पत्ति के नियम कस्टम एजेंसियों को यह लाइक जानने में मदद करते हैं कि किसी दिए गए उत्पाद का कौन सा नियम और कौन सा शुल्क लगा सकें। ये देखिए बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। इसका उपयोग व्यापार सांख्यिकी के प्रयोजन के लिए किया जाता है, यस, ट्रेड बैलेंस के लिए, कितना एक्सपोर्ट हुआ कितना इंपोर्ट हुआ। नेक्स्ट, उनका महत्व लाइक इस तथ्य से प्रमाणित होता है कि कई मामलों में कर और लाइक ये निर्भर करते हैं, बिल्कुल सही, चारों के चारों स्टेटमेंट सही हैं, तो मैं जाऊंगा डी के साथ, उपर्युक्त सभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चौसठवां, शिशु मृत्यु दर के बारे में कथन देखिए। तो हमसे कह रहा है इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, शिशु मृत्यु दर, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, शिशु मृत्यु दर। पहला कह रहा है यह शिशु जन्म से लेकर एक वर्ष तक सही है कि आयु के बीच मृत्यु की संभावनाएं सही है, जो प्रति, ये देखिए लिखा है दस हजार जीवित नहीं, प्रति एक हजार जीवित बच्चों में निकाला जाता है, ये स्टेटमेंट गलत है। 1950 में शिशु मृत्यु दर एक सौ उन्यासी दशमलव छह बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। इसमें एक सौ नवासी दशमलव छह दो नौ ये हमारी शिशु मृत्यु दर थी एक 1950 में, ठीक है। तीसरा स्टेटमेंट, वित्तीय वर्ष 2019 में यह मृत्यु दर 30 थी, हम मान लेते हैं ठीक स्टेटमेंट है, बाकी एग्जैक्ट आंसर मैं आपको दे दूं three point nine three thirty point nine two four ये थी हमारी शिशु मृत्यु दर। तो लगभग 30 या 31 मानते हैं, लेकिन मैं देखूंगा तो मैं कहूंगा चलो ये स्टेटमेंट तो गलत हो गया, ये सही है, ये इसको सही मान रहे हैं अभी। रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम के बुलेटिन के अनुसार उत्तर प्रदेश वर्ष 2019 में सबसे अधिक शिशु मृत्यु दर गलत। दोस्तों उत्तर प्रदेश नहीं, यहां आना चाहिए मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा शिशु मृत्यु दर थी और वो भी 46। उत्तर प्रदेश स्टेटमेंट गलत है, यहां लगभग 26 के लगभग थी, तो ये बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। तो 2 और 4 देखिए, 2 स्टेटमेंट तो सही है ही, मतलब यहां पे हम 2 कहेंगे ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, इसको तो हटा दो। तो अब 2 के साथ हमें एक को और चुनना पड़ेगा, मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो मैं 30.924 को 30 काउंट कर लेता हूं, तो मैं कह दूंगा 2 और 3, तो बी आंसर इसका सही आंसर है। सटीक एनालिसिस मिलेगा दोस्तों Khan Global Studies में आप लोगों को। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन की बात करें तो जरा ध्यान से देखिएगा। एक अवधारणा के रूप में मानव पूंजी निर्माण, मानव पूंजी निर्माण, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन, कितने बार अपनी क्लास में बात करी है कि भारत में ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन, मानव पूंजी निर्माण, लाइक पंचवर्षीय योजना 5 ईयर प्लान की बात करें तो 8वें में भारत में आया। मानव पूंजी निर्माण की बात करें तो इसमें होता है किसी देश में व्यक्तियों द्वारा अधिक पूंजी संचय करना, बिल्कुल गलत है भाई। मानव पूंजी निर्माण का मतलब होता है, मानव पूंजी निर्माण का मतलब होता है कि किसी भी देश में उस देश की सरकार वहां के लोगों पर इतना ज्यादा पैसा खर्च करे कि वहां के लोगों का जो स्वास्थ्य है, हेल्थ है, वो अच्छा हो सके, वहां के लोगों का शिक्षा का स्तर अच्छा हो सके, वहां के लोगों का दोस्तों कौशल लाइक हम कहें स्किल्स बहुत स्ट्रांग हो सके, इसे बोलते हैं मानव पूंजी का निर्माण। आठवीं पंचवर्षीय योजना की देन है दोस्तों। अगर हम बात करें किसी देश के व्यक्तियों की अधिक पूंजी, ना जी ना, बच्चे सोचेंगे मानव पूंजी किसी देश के लोगों की अधिक पूंजी, बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है।
ज्ञान में वृद्धि करने को बिल्कुल सही है, लेकिन किसका ये स्पष्ट नहीं किया यहाँ। कौशल स्तरों में वृद्धि ये भी बिल्कुल सही है। चौथा स्टेटमेंट, देश के लोगों के ज्ञान, कौशल स्तर और क्षमताओं में वृद्धि, ये देखिए बिल्कुल सटीक और बिल्कुल सही स्टेटमेंट दे रहा है फोर्थ। तो मैं कहूंगा स्टेटमेंट मुझे लग रहा है सेकंड भी सही है, थर्ड भी सही है, फोर्थ भी सही है, लेकिन ऐसा कोई हमारे आंसर में तो दिया नहीं कि हम जहां पे निकाल लें, ये भी नहीं दिया सारे, तो ये तो बिल्कुल ही गलत है। देखो पहला गलत है, आप हटा दो, ये हटा दो। अब हमारे पास ऑप्शन बचा थ्री और फोर, लेकिन टू भी है, लेकिन फोर में तो साफ साफ दिए ही रखा ना कि सरकार अगर किसी लोगों के हेल्थ, स्वास्थ्य, ऐसे हमारे देश में आया प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, मेंस में बात करेंगे तो स्टेटमेंट फोर बिल्कुल सही है, तो मैं जाऊंगा सी के साथ। दोस्तों ये रहा आपका इकोनॉमी का कंप्लीट एनालिसिस, और मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों 100% एक्यूरेसी और 100% जो नोट्स में आपके लिखे थे आप उन नोट्स से उठाइए और अपने बैच के नोट्स में कॉपी देखते जाइए और टिक करते जाइए। तो सर khan sir आएंगे दोस्तों, और thank you so much sir.
बढ़िया सर, एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया sir, economics एकदम Economics गर्दा उड़ा दिए सर,
हाँ एकदम गर्दा, मतलब सर 100 में से 100% क्वेश्चन, 99 का भी कोई चांस नहीं है और बच्चे एकदम खुश हो चुके हैं सर।
पूरा का पूरा एकदम। मेंस में भी पांच तारीख से पांच अक्टूबर को मेंस को एकदम ऑपरेशन कर देना है मेंस यहाँ पे।
मेंस सर ऑपरेशन नहीं सर, क्वेश्चन सेम फंसेंगे डिट्टो, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट।
आ, एकदम डिटो डिटो। तुम वहां क्वेश्चन जाके देखोगे ये तो हमने कॉपी में इधर दाहिनी ओर लिखा था, बाईं ओर लिखा था यहाँ पर पांच तारीख से।
हाँ ये भी पता रहेगा आपको। यस यस,
अच्छा कर <laughs> डन डन बोले, जल्दबाजी में ना तीन क्वेश्चन ही देखे ही नहीं <laughs> छोड़ के आए हैं।
अच्छा अच्छा, आइए आइए सर, आइए प्लीज आइए,
क्वेश्चन इतना हल्का था कि हमें लगा कि बच्चे को नहीं है भाई।
नहीं, <laughs> तीन क्वेश्चन, तीन
देखिए आपके लिए तीन क्वेश्चन और ढूंढे गए हैं Polity से, बहुत ही कठिन क्वेश्चन है सर तीनों के तीनों।
<laughs> अरे आसान क्वेश्चन एकदम यहाँ पर।
<laughs> बहुत फोर्टी सेवन,
कितना नंबर है अभी? क्या ना अभी जस्ट क्वेश्चन आ रहा है तो थोड़ा सा आगे पीछे हो जा रहा है।
ठीक है, फोर्टी सेवन क्वेश्चन देखो ये बीच में ये रहा, छूट गया था, इसमें कुछ नहीं, इसमें ये पूछा गया है, हाँ ये हमारे सामने क्वेश्चन है, ये पूछा गया भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई, तो उन्नीस सौ चौसठ में हुई, तो इसका मतलब सीधा मैच करना है, ए का ऑप्शन वन होना चाहिए, काम खत्म।
फोर्टी सेवन सर का छूट गया था, ये रहा, ये रहा, हाँ
भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना उन्नीस सौ चौसठ में हुई है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना जो है ये उन्नीस सौ पच्चीस में हुई है, तो बी का आंसर थ्री हो गया।
हाँ,
सी का आंसर बहुजन समाजवादी पार्टी की स्थापना जो उन्नीस सौ चौरासी में हुई है, तो सी का आंसर जो है फोर हो गया और डी का आंसर टू हो गया।
इतना पे ही हो जाएगा यहाँ पे।
काम खत्म। बेसिक प्रश्न है जो आपसे पूछा गया है। इसके बाद एक सौ सैंतीस, एक सौ अड़तीस बहुत ही कठिन प्रश्न है।
अरे <laughs>
ये प्रश्न इतना कठिन है मेरे विद्यार्थियों, किसको जब BPSC ने बनाया होगा तो BPSC जो है एकदम जो है यूनेस्को कहाँ से आ गया।
अरे कहाँ कठिन है <laughs> BPSC नींद में होगी।
हाँ ये देखिए कि भारतीय संविधान में डीपीएसपी कहां से लिए गए हैं,
नीति निर्देश तो बच्चा वाला क्वेश्चन है, पुलिस उलिस लेवल के एग्जाम में क्वेश्चन मिलता है।
इनकी अवधारणा कहां से ली गई है। बहुत ही कठिन प्रश्न, इतना कठिन प्रश्न। हाँ और ये सब हमने <laughs> नहीं सर, हमने यही पढ़ाया कि जिस कंट्री से हमने लिए उस कंट्री ने कहां से लिए थे।
<laughs>
तो आ, हाँ आयरलैंड आपको पता है डीपीएसपी स्पेन से लिए थे।
आयरलैंड बताया गया था आप लोग को, या वो नहीं स्पेन से उठाया। लाया?
वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट कहा जाता है और आयर, हाँ स्पेन से, ठीक है, बहुत ही।
आयरलैंड यहाँ से हम लोग तो लाए आयरलैंड से, हम ही लोग वाला पूछा, ये लेके आया था अपना स्पेन से लेके आया था यहाँ पर। खैर ये तो बहुत आसान क्वेश्चन था।
और ये प्रश्न इससे भी कठिन है सर।
<laughs>
सिक्किम एक पूर्ण राज्य कब बना था? आपको पढ़ाया गया था सिक्किम का सह संबंधित राज्य और पूर्ण राज्य। सिक्किम भारतीय संघ का बाईसवां राज्य बना, पूर्ण राज्य बना।
दोनों।
तो सिक्किम बाईसवां राज्य बना था छत्तीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से 1975 में। और आपको इनको सब पूरा क्रम ही याद है।
हाँ सोलह मई 1975 भारत 1975 और भारत का यह बाईसवां राज्य बना था।
उन्नीस सौ पचहत्तर, पचहत्तर, बाईसवां, बाईसवां, पचहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी है पूर्ण राज्य, बाईसवां राज्य बना था।
संशोधन संख्या थी छत्तीसवां संविधान संशोधन, जबकि पैंतीसवां संविधान संशोधन द्वारा यह भारत का सह राज्य बना था, सह राज्य बना था, सब पढ़ाया गया था।
छत्तीसवां संशोधन लो सह संबंधित बना था, इसके माध्यम सह संबंध एसोसिएट स्टेट, ये सब इनको पढ़ाया गया है। तो ये बेसिक कुछ नहीं है ये सब।
ये दोनों पूछता है यहाँ पे 16 मई 1975।
अब ये सब उम्मीद नहीं थी BPSC के साथ।
पहाड़ों के वजह से वहां ट्रेन और जहाज दोनों नहीं पहुंचाया जा सका है वहां पर।
और आपको पता है कि अरे सर इन्होंने यही पढ़ाया कि सिक्किम का राज्य से इंदिरा गांधी जी कहाँ मिली थी, सब पढ़ाया इन्होंने सर।
चुंबी घाटी सिक्किम, हाँ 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 एकदम <laughs> पूरा याद। तो Polity अब बढ़ गया, क्वेश्चन बढ़ गया आपको, तेरह क्वेश्चन हो गया।
खत्म खत्म खत्म, बढ़ गया, तेरह हो गया, थर्टीन, थर्टीन क्वेश्चन के साथ Polity आगे बढ़ती हुई।
Polity खत्म, Economics खत्म, अब Geography की स्टार्ट है सर।
अब Geography. और जो क्वेश्चन था ना, एक बच्चा पूछ रहा था कि जो लिखा था पंथ निरपेक्ष धर्मनिरपेक्ष, इंग्लिश में वर्ड सेक्युलर दिया है, इंग्लिश में वर्ड क्या दिया है?
ये तो मेंस में था सेकुलर।
तो आपको बस ये पंथ और धर्म पे नहीं जाना है, ये बहुत अलग का मामला है।
बाबू देखो ये मेंस का मेंस का टॉपिक हो जाता है, धर्म निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, यहाँ पर संघात्मक, एकात्मक, संसदीय एकात्मक, ये सब इंग्लिश में ना उसका एक ही शब्द दिया है सेकुलर यहाँ पे, ठीक है सर।
ये पढ़ाया गया इनको, लेकिन सर पढ़ाया गया, हाँ, सेक्युलर वर्ड पे जाना है, सेक्युलर, ठीक है।
तो अब Geography देखते हैं सर।
चलिए सर Geography सर देखिए सर,
हाँ पहले Economics, Polity और Geography तीनों लोग को अभी दिल्ली जाना है इन लोग को, इसीलिए पहले इन्हीं लोग को खत्म किया। हाँ अरे हाँ कैसे यहाँ पे हो जाएंगे यहाँ पे। <laughs> हाँ हाँ <laughs> तब सर अब सारे लोग सर न्यू बैच कब आएगा?
लपेट दीजिए सर।
अरे यार तुम लोग न्यू बैच के लिए क्या बात करते हो, इसी बैच में एक को सीट नहीं छोड़ना है। <laughs> एक भी नहीं छोड़ना है, एक भी सीट नहीं छूटना चाहिए। सत्तरवीं में हार्ड हो जाएगा तो हम लोग हार्ड भी और पढ़ा देंगे।
और
लाएगा कहाँ से सर ये बताइए, तो लाएगा कहाँ से?
कहाँ से पूछे लाएगा कहाँ से?
अब ये पूछा है, अगली बार ये पूछ लेगा कौन सा बना,
हाँ मैं सर वो गुल वो पूछा ना ग्लोब पर अक्षांशों की संख्या, वो 22 तारीख को हम लोग बताए थे, 22, आठ दिन बाद आ गए यहाँ पे।
हाँ।
कोई घबराने की बात नहीं है, फिर भी सर अच्छा है, कट ऑफ फिर भी कम ही है।
हाँ हाँ कट ऑफ कम जाएगा क्योंकि सब लड़के पढ़ने वाले पढ़ने वाले सब होते हैं। अच्छा जिनको आदत लगी हुई है, निगेटिव नहीं था तो गर्दा उड़ा दो सब जाने यहाँ पे।
Negative mark, negative marking sir, negative marking.
ये हम लोग थोड़ा सा आगे पीछे इसको बस इक्कीस नंबर से है सर आपका, ट्वेंटी वन से, ट्वेंटी वन से यहाँ पर।
इक्कीस नंबर से।
ठीक है सर, सर को कमान संभाल देते हैं लोग, आप लोग बेहतरीन ढंग से एकदम। बिहार SSC वाला, अरे सबका निकाल के ले आ देना लोग तुम लोग, एकदम बढ़िया एकदम, ठीक है। अच्छा ये यू, अच्छा असल में यूट्यूब पे देख रहा है और वो जो देख रहे होंगे सब ना, जो अभी नया नया फाउंडेशन में है कि क्वेश्चन इतना गर्दा उड़ा दे रहे हो, वो वाले पूछ रहे हैं सत्तर वाले में <laughs> हाँ, अब समझ में आ गया इन लोग को।
हाँ। सत्तर वाले में क्या होगा? <laughs>
<laughs> एकदम सत्तर वाला भी पूरा सीट लेके निकल के लाना है, जून में उसकी भी तैयारी कर लेना, ठीक है।
जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Geography के भी क्वेश्चन अगर आप लोगों ने देखा होगा तो मैक्सिमम क्वेश्चन है जो क्लास में आपको डिस्कस करवाए गए थे, और साथ ही साथ जो मैराथन क्लास ली गई थी, मैराथन क्लास में भी डिस्कस करवाए गए थे आपके, ठीक है। तो Geography से इन्वायरमेंट्स और Current Affairs की बातें करें तो टोटल आपका 28 से 30 क्वेश्चन, आपका 29 क्वेश्चन बोल सकते हो, 29 क्वेश्चन लगभग पूछा हुआ है, ठीक है। बिहार स्पेशल से क्वेश्चन पूछा हुआ है, बिल्कुल सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछा हुआ है। सारे बच्चे जवाब दो। Geography के क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल पूछा हुआ है, तुम्हारे नोट्स में एक एक करके समझो मिल जाएगा। देखो क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार में है? वाल्मीकि बिहार में है, जल्दी बताओ। दुधवा कहाँ पे बच्चे? ये उत्तर प्रदेश में है। गजनेर कहाँ पर है? गजनेर तुम्हारा राजस्थान में है। भीम बांध कहाँ पर है? ये बिहार में है, ठीक है, ये बिहार में है, ठीक है। तो बिहार में तुम्हारा क्या हो जाएगा? एक और चार, क्या हो जाएगा बच्चे यहाँ पे? एक और चार, तो आंसर हो गया डी, आंसर हो गया समझो आपका डी हो गया। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, गंगेटिक डॉल्फिन, ये देखो Current Affairs का है, ये Current Affairs का क्वेश्चन है और इन्वायरमेंट इकोलॉजी का क्वेश्चन है। कह रहा है गंगेटिक डॉल्फिन, गंगेटिक डॉल्फिन के बारे में आपसे बच्चों पूछा गया है। तो गंगेटिक डॉल्फिन की बातें करोगे तो गंगेटिक डॉल्फिन कहाँ पाई जाती है? गंगा नदी में पाई जाती है। ये आईयूसीएन, समझो आईयूसीएन के रेड डाटा लिस्ट, आईयूसीएन के रेड डाटा लिस्ट में आपका इंडेंजर्ड स्पेसीज है, याद रखो ये इंडेंजर्ड स्पेसीज है। यहाँ पे लुप्त प्राय लिखा हुआ है, लुप्त प्राय नहीं है बच्चों, ये क्या है? इंडेंजर्ड है। तो ऑप्शन ए गलत हो गया, ऑप्शन ए गलत हो गया तो इसमें से काटो, ऑप्शन ए काटोगे। देखो एक हमने गलत चूज किया, एलिमिनेशन मेथड यूज करो, मैंने क्लास में बार बार बोलता था एलिमिनेशन मेथड यूज करो। आपका एक गलत हो गया, एक गलत हो गया तुम्हारा, तो ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, आंसर आ जाएगा बी। आंसर क्या आ जाएगा आपका? बी आ जाएगा, आंसर बी आ जाएगा। क्लियर है? ठीक है, आंसर यहाँ पे बी होगा। एक तुम गलत चूज करो और तुम्हारा आंसर मिल जाएगा। आगे बढ़ो, अगला क्वेश्चन क्या है? गंडक नदी का दूसरा नाम। देखो कितना सिंपल क्वेश्चन है। ड्रेनेज सिस्टम जब पढ़ाया जा रहा था तो आपको बताया गया था गंडक नदी का समझो आपका दूसरा नाम क्या है? नारायणी। बी हो जाएगा, क्या हो जाएगा? बी। चलो आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल सिंपल सिंपल क्वेश्चन है आपका। बिहार के निम्नलिखित में किस जिले में सोना पाया जाता है? याद करो, सारे बच्चे याद करो, यूट्यूब पे भी वो वीडियो पड़ा हुआ है, बिहार स्पेशल का वीडियो यूट्यूब पे पड़ा हुआ है आपका, ठीक है। जमुई याद आ रहा है, बिहार में सोना पाया जाता है। क्लास में आपको बताया गया था कि सोना की डिमांड भारत में ज्यादा है, भारत में महिलाएं सोने का डिमांड क्या करती हैं, ज्यादा करती हैं। पहले इतना बताओ, क्लास सबको याद आ रही कि नहीं याद आ रही है? सारे बच्चे जवाब दो, क्लास सबको याद आ रही कि नहीं याद आ रही है, क्लास में जो पढ़ाया गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखो त्रिवेणी नहर, त्रिवेणी नहर का निर्माण समझो आपका किस नदी पर किया गया है, तो क्या जवाब दोगे? त्रिवेणी नहर का निर्माण तुम्हारा, ठीक है, गंडक नदी पर किया गया है। त्रिवेणी नहर का निर्माण तुम्हारा गंडक नदी पर किया गया है। सिंपल सिंपल क्वेश्चन है आपका, ठीक है। अब देखो ये टॉपिक क्वेश्चन नंबर 26, टॉपिक का नाम था तुम्हारा कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट, याद आ रहा है बच्चों? टॉपिक का नाम था continental drift. Continental drift, continental drift में आपको पढ़ाया गया था कि अफ्रीका का जो तट है ये साउथ अमेरिका के तट से मिलता है, और साउथ अमेरिका में ब्राजील में, साउथ अमेरिका के ब्राजील में जैसी चट्टाने हैं, घाना में वैसी चट्टाने हैं, और घाना में प्लेसर निक्षेप पाया जाता है। सब लोग याद करो जो क्लास में आपको पढ़ाया गया था, प्लेसर निक्षेप पाया जाता है, घाना में प्लेसर निक्षेप पाया जाता है, प्लेसर निक्षेप, और प्लेसर निक्षेप पाया जाता है, और ब्राजील में सोने का निक्षेप। और ये दोनों प्रमाणित करता है, ये दोनों प्रमाणित करता है आपका कि दोनों आपस में जुड़े हुए थे। कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट में दोनों आपस में क्या था आपका, जुड़े हुए थे। तो आंसर क्या होगा आपका? आंसर होगा आपका ए और आर दोनों सही है और आर ए की व्याख्या करता है। ए और आर दोनों सही है और आर ए की व्याख्या करता है। क्वेश्चन नंबर 26 के बाद 27 चलिए, कह रहा कि बिहार की भौगोलिक संरचना, याद करो यूट्यूब पे एक क्लास पड़ी हुई है, यूट्यूब पे ये क्लास पड़ी हुई है बिहार का जब आपको पढ़ाया जा रहा था। बिहार में धारवाड़ चट्टान, बिहार में सबसे पुरानी चट्टानें धारवाड़ चट्टान है। नीचे दक्षिणी बिहार का पठारी संरचना, दक्षिणी बिहार का पठारी संरचना सबसे पुरानी चट्टान है, तो यहाँ पे ए का तीन हो जाएगा। विंध्यन चट्टाने याद करो, लाल पत्थर पाया जाता था विंध्यन चट्टानों से, याद आ रहा है, लाल पत्थर पाया जाता था। इसका क्या कहते हैं, याद करो आपका तुम्हारा लाल किला बनाया गया था, ठीक है, क्लास में आपको बताया गया है। तो यहां से हो जाएगा बी का चार हो जाएगा, ठीक है। तो ढूंढो, ए का समझो तीन और बी का चार, देखो कहाँ लिखा हुआ है, ए का तीन बी का चार, आंसर डी हो जाएगा, आंसर हो जाएगा डी, ए का तीन बी का चार, आंसर डी हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित में से कौन सा समुद्री जैव विविधता है? याद करो आप लोगों से पूछा गया है समुद्री जैव विविधता।
समुद्री जैव विविधता, ओशियनिक बायोडाइवर्सिटी, ओशियनिक बायोडाइवर्सिटी पूछा गया है। क्लास में आपको डिस्कस किया था मैंने ओशियनिक बायोडाइवर्सिटी, सागर में जैव विविधता का जब संरक्षण करते हैं इसे कहा जाता है बायोडाइवर्सिटी होप स्पॉट। क्लास में पढ़ाया गया है बच्चों, बायोडाइवर्सिटी होप स्पॉट कहा जाता है, आपकी कॉपी में बिल्कुल लिखा हुआ होगा, ठीक है। तो पूछ रहा है कि दुनिया का सबसे समृद्ध क्षेत्र जिसमें ज्वार नदमुख, समुद्र तट, पर्यावरण के जंगल, समुद्री घास, प्रवाल भित्तियां, नमक दलदल और मैंग्रोव के साथ 21 द्वीप शामिल हैं। मैंग्रोव के साथ 21 द्वीप शामिल हैं। मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी में आपका 21 द्वीप शामिल हैं। मन्नार की खाड़ी में 21 द्वीप शामिल है, याद रखना आपका। तो मन्नार की खाड़ी में प्रवाल भित्ति पाई जाती है, मन्नार की खाड़ी में मैंग्रोव भी पाई जाता है। आंसर हो जाएगा तुम्हारा डी। 28, 90 डिग्री पूर्वी देशांतर पर स्थित थिम्पू, याद करो आपका बोल रहा है आपका कि एक डिग्री में चार मिनट का अंतर होता है, ठीक है। तो 90 डिग्री में कितने का अंतर हो गया, 90 गुणे चार, 360 मिनट का अंतर हो गया। 360 मिनट का मतलब 6 घंटे, समझो 6 घंटे का अंतर हो गया आपका। ये कह रहा पूर्वी देशांतर, सारे बच्चे जवाब दीजिए, अगर पूर्वी देशांतर होता है तो समय को प्लस करते हो या माइनस करते हो? पूर्वी देशांतर होगा तो समय को क्या करोगे, प्लस कर दोगे। क्या करोगे, प्लस करोगे आपका, ठीक है। तो जीएमटी प्लस छह घंटे कितना बजा है, बारह बजा है आपका, दोपहर का बारह बजा है। कितना बजा है, दोपहर का बारह बजा है। तो समय पहले होगा आपका, समय क्या होगा तुम्हारा पहले, टाइम हो जाएगा छह, सुबह का छह बजे, बारह में से छह माइनस कर दो, सुबह का छह बजे होगा आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, याद करो, ये भी क्लास में डिस्कस किया हुआ था कि भारत, बताओ याद करो जो कोडरमा की पहाड़ियां हैं, बिहार में अभ्रक कहाँ पाया जाता है, याद आ रहा है? बिहार में अभ्रक कहाँ पाया जाता है? झारखंड का जो कोडरमा का क्षेत्र है उसी का विस्तार तुम्हारा बिहार तक है। क्लास में डिस्कस किया गया था ये भी क्वेश्चन आपका, तो आपका कोडरमा, ये भी क्वेश्चन क्लास में डिस्कस किया हुआ है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन क्लास में डिस्कस किया हुआ है। देखो कितना सिंपल है, आगे बढ़ो। क्वेश्चन नंबर 31, ग्लोब पर एक डिग्री के अंतराल पर खींची गई रेखाएं, सारे बच्चे याद कीजिएगा, ये मैप ग्लोब है, ग्लोब पे एक डिग्री पे जब रेखाएं खींचोगे एक एक डिग्री के अंतर पे, तो मुझे बताओ 90 डिग्री नॉर्थ और 90 डिग्री साउथ, ठीक है, 90 डिग्री नॉर्थ और 90 डिग्री साउथ, ये पॉइंट हो जाता है। क्लास में आपको डिस्कस किया गया है। अक्षांश और देशांतर का टॉपिक याद आ रहा है सबको? याद आ रहा है कि नहीं याद आ रहा है? जल्दी बोलो। अक्षांश और देशांतर का टॉपिक डिस्कस किया गया है आपका, ठीक है, याद करो। तो एक माइनस दो, वन सेवेंटी नाइन, ठीक है, वन सेवेंटी नाइन। बताओ कितना आपका डिफिकल्ट क्वेश्चन है, याद आ रहा है? One seventy nine, one seventy nine, ये सब क्लास में डिस्कस किया गया है। कोसी नदी समुद्र तल से औसत ऊंचाई कितना है? 95 मीटर। समझो औसत ऊंचाई 95 मीटर के आसपास है, तो आंसर आपका हो जाएगा कोई नहीं, 95 मीटर के आसपास हो जाएगा। चलो आगे बढ़ो यहां से। किस पठार पर कर्क रेखा और भारतीय मानक समय रेखा, देखो इंडिया है, ये है tropic of Cancer, tropic of Cancer, ठीक है, ये हो जाएगा Indian standard time, Indian standard time line, ठीक है, छत्तीसगढ़ से गुजरती है। ये है तुम्हारा, समझो ये तुम्हारा छत्तीसगढ़ है, और यहाँ पे मिलेगा बघेलखंड का पठार, यहाँ पे मिलेगा बघेलखंड का पठार, ठीक है, बघेलखंड का पठार कहाँ पे आपका? छत्तीसगढ़ वाला इलाका समझो, और छत्तीसगढ़ के सूरजपुर में, ठीक है, ये मैपिंग का क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ के सूरजपुर में इसका आंसर मिलेगा, ठीक है, छत्तीसगढ़ के समझो आपका सूरजपुर में आपका आंसर मिलेगा, तो इसका आंसर तुम्हारा बघेलखंड होना चाहिए, इसका आंसर होना चाहिए बघेलखंड होना चाहिए। आगे बढ़ो, उत्तराखंड में कौन सा जिला तिब्बत से नहीं लगा हुआ? अल्मोड़ा। ये तुम्हारा ऐसे ही क्विज टाइप का क्वेश्चन पूछ दिया है, ये ऐसे ही क्विज टाइप का क्वेश्चन पूछ दिया है। बिहार में तुम्हारा उत्तराखंड का क्वेश्चन नहीं पूछना चाहिए, लेकिन इसने पूछ दिया है, अल्मोड़ा समझो। आगे बढ़ो, एलिनो धारा कहाँ प्रवाहित होती है? याद कीजिए क्लास में आपको पढ़ाया गया है, क्लास में पढ़ाया गया, यूट्यूब के मैराथन क्लास में भी डिस्कस किया गया था, याद आ रहा है? एलिनो की जलधारा कहाँ प्रवाहित होती है? उम्मीद है सबको याद होगा, प्रशांत महासागर, पैसिफिक ओशियन, प्रशांत महासागर, पैसिफिक ओशन, प्रशांत महासागर में प्रवाहित होती है, पैसिफिक ओशन में प्रवाहित होती है, पेरू के तट के पास, at the coast of Peru या पेरू के तट के पास ये प्रवाहित होती है। तो आंसर हो जाएगा सी, प्रशांत महासागर। ठीक है, पढ़ाया गया क्लास में, बताओ बताओ भाई सारे बच्चों, क्लास में पढ़ाया गया है ना, एक एक क्वेश्चन तुमको क्लास में पढ़ाया गया है। अगला देखो, निम्नलिखित पर विचार कीजिए, सतह के क्षेत्रफल के हिसाब से विक्टोरिया झील दुनिया की तीसरी नहीं, दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी झील है, सेकेंड लार्जेस्ट लेक, दूसरी सबसे बड़ी झील है। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया, तो जहां जहां वन है वहां वहां क्या करोगे आपका, जहां जहां वन है वहां वहां क्या करो, काटो, ये कटेगा और ये कटेगा, दो तो अपने आप कट गए जहां जहां वन है। अब कह रहा कि यह अफ्रीका की महान झीलों में से है, सही है, अफ्रीका की महान झीलों में से एक है, बिल्कुल सही है। तो आंसर दो होगा, तो दो तुम्हारा कौन टिक कर रहा है, ये ये हो जाएगा तुम्हारा आंसर, ठीक है। इसकी सीमा चार देशों से, याद रखना, विक्टोरिया जो झील है, लेक विक्टोरिया, विक्टोरिया झील, ठीक है, इसके <coughs> इसका जो बेसिन है, विक्टोरिया झील का जो बेसिन है, ये चार देशों के साथ मिलता है, लेकिन विक्टोरिया जो झील है, इस विक्टोरिया झील की जो सीमा है, याद रखो, सीमा वो तीन देशों के साथ मिलती है, याद रखना, इतना याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। तो गलत चूज करो, आंसर अपने आप मिलेगा। एक कट जाएगा तो ए ये कटेगा, ये कटेगा, दो सही है तो जिस आंसर में दो होगा अपने आप वो सही हो जाएगा, अपने आप वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसे हम बोलते हैं एलिमिनेशन मेथड। इसे हम क्या बोलते हैं आपका, इसे हम बोलते हैं एलिमिनेशन मेथड। अच्छा, पूछा है कौन सा गलत है, सॉरी बच्चों, क्वेश्चन पूछा है कौन सा गलत है, देखो देखो ध्यान से, क्वेश्चन हमसे पूछा है कौन सा गलत है, गलत पूछा है तो गलत तुम्हारा वन हो गया, ठीक है, वन, इसका मतलब आंसर तुम्हारा हो जाएगा सी, वन और तीन, आंसर हो जाएगा बच्चे तुम्हारा एक और तीन। हमसे गलत पूछा है, रॉन्ग स्टेटमेंट पूछा है, हमसे गलत पूछा है, तो आंसर हो जाएगा वन और तीन, वन और तीन पूछा है तो आंसर हो जाएगा सी, गलत पूछा है आंसर हो जाएगा सी। चलो आगे बढ़ते हैं। <coughs> हीट वेव, ये भी क्लास में तुमको डिस्कस किया गया था, हीट वेव समझो, प्लेन रीजन, ये भी क्लास में आपको पढ़ाया गया है। प्लेन रीजन में तुम्हारा आपका 40 डिग्री से ऊपर तापमान, प्लेन रीजन में 40 डिग्री से ऊपर तापमान, और mountain region, mountain region, mountain region में 30 डिग्री से ऊपर तापमान, 30 डिग्री से ऊपर तापमान, ये भी क्लास में आपको डिस्कस किया गया था, ये भी क्लास में आप लोगों को डिस्कस किया गया था, ठीक है। इसमें से पूछा हुआ कौन सा सही है, तो दोनों गलत है, समझो, पहला भी गलत है, दूसरा भी गलत है, आंसर हो जाएगा डी, आपको सॉरी आंसर हो जाएगा सी, ना तो ए ना तो बी, ना तो ए ना तो समझो दो, दोनों गलत है। यहाँ पे क्या है बच्चों, दोनों गलत है, याद रहेगा, दोनों गलत है, एक और दो, न तो ए और न तो दो, दोनों गलत है, उल्टा लिखा हुआ है। मैदानी इलाके के लिए 40 होता है, मैदानी इलाके के लिए 40 होता है, और पर्वतीय इलाके के लिए क्या होता है, 30 होता है, ठीक है। तो याद रखो इसका आंसर सी होगा, 29 का आंसर डी होगा। क्या है 29 भाई, 29 जरा एक बार देख लेते हैं।
उनतीस का आंसर कहाँ से होगा जी? सही है, उनतीस का आंसर सी होगा। पूरब में है जी, दोपहर का बारह बजा है, दोपहर का बारह बजा है तो पूरब का टाइम पहले होता है, पूरब का टाइम पहले होता है, तो बारह बजे के पहले, बारह बजे के पहले सुबह क्या होगा आपका? एक मिनट रुको, पूरब में टाइम जोड़ोगे ना, अच्छा ठीक है, बारह प्लस छः, हाँ ठीक बोल रहे हो, पूरब में टाइम जोड़ा जाएगा, बिल्कुल ठीक बोला है, तो आंसर हो जाएगा सिक्स पी एम, आंसर हो जाएगा सिक्स पी एम। पूरब में है तो टाइम जोड़े जाएगा, तो बारह प्लस छः हो जाएगा, अट्ठारह बजेगा, बिल्कुल ठीक बच्चे, अट्ठारह बजेगा, अट्ठारह बजेगा तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सिक्स पी एम हो जाएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा? डी, बिल्कुल ठीक, करेक्ट कर लीजिएगा, उनतीस का आंसर डी होगा, उनतीस का आंसर डी होगा, करेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि बारह में से छः हम जोड़ेंगे तो हो जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह का मतलब सिक्स पी एम होता है, अट्ठारह का मतलब होता है सिक्स पी एम, डी हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अड़तीस नंबर पे आ जाओ, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। चलो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की बातें कर लेते हैं हम लोग। थर्टी एट क्या है ये देख लो। क्रिस्टोफर कोलंबस, एक में खोजकर्ता दिया हुआ है, समझो एक में खोजकर्ता दिया हुआ है और उसका जन्म स्थान लिखा हुआ। तो कोलंबस तुम्हारे क्रिस्टोफर कोलंबस इटली के थे, तो ढूंढो ए का तीन कहां पर है, ए का तुम्हारा आपका टी कहां पे है, मैगलन तुम्हारे पुर्तगाल के थे, तो डी का वन, ए का तीन और डी का वन ढूंढो, ए का तीन, ए का तीन समझो, ए का तीन और डी का वन, आंसर हो जाएगा डी, आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, आपका बर्थ प्लेस पूछा हुआ है तो कोलंबस तुम्हारे इटली में जन्मे थे, कोलंबस समझो कहाँ जन्मे थे, इटली में जन्मे थे, इतना याद रखिएगा। उनतीस का डी मैंने बता दिया, उनतीस का डी होगा, मैंने बता तो दिया जी। ठीक है, उनतीस का डी मैंने आपको बता तो दिया, उनतीस का डी होगा, मैंने डिस्कस कर तो दिया, उनतीस का डी होगा, हमने डिस्कस कर दिया। पैंतीस, पैंतीस का सी आप क्या पूछा है, एल नीनो कहाँ प्रवाहित होती है, प्रशांत महासागर में प्रवाहित होती है, समझो क्या कहते हैं, हिंद महासागर में अल नीनो प्रवाहित नहीं होती है, एल नीनो प्रशांत महासागर में प्रवाहित होती है। उनतीस का डी आपका क्लियर कर दिया गया है, दोबारा कर देता हूं तुमको, तुम लोग को दोबारा कर देता हूं। देखो उनतीस का डी कर दिया गया है, उनतीस का आंसर डी है, बता दिया गया तुम्हारा कि उनतीस का आंसर डी होगा, समझा दिया गया। चलिए बढ़ते हैं आगे, अड़तीस के बाद उनतालीस, थर्टी नाइन समझो, Current Affairs का क्वेश्चन है, थर्टी नाइन समझो। पैंतीस का सही है, पैंतीस का क्या कहते हैं, प्रशांत महासागर में, अमन सिंह अल नीनो की जलधारा प्रशांत महासागर में चलती है, पैंतीस आपका कहाँ से तुम आंसर ढूंढ के ला रहे हो? सारे बच्चे जवाब दो। अल्लीनो की जलधारा कहाँ चलती है? प्रशांत महासागर में, हिंद महासागर में? अल्लीनो की जलधारा प्रशांत महासागर में चलती है, तो आंसर प्रशांत महासागर होगा और कोई महासागर नहीं होगा। अगर किसी ने और महासागर लगाया है तो गलत लगाया है। यूएई के रियायती आपके राज्य हैं Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, Ajman, Fujairah, समझो आपका ये आंसर होगा डी, उनतालीस का डी होगा। थर्टी फाइव का प्रशांत महासागर, अल्लीनो की जलधारा प्रशांत महासागर में चलती है, ठीक है। चालीस नंबर, स्वर्ण रेखा नदी निम्नलिखित में से समझो आपका किसके पास से निकलती है? स्वर्ण रेखा नदी समझो नगरी, नगरी गांव है, ये नगरी गांव है, कहां पर है? रांची के पास। रांची के पास समझो नगरी गांव है, तो चालीस का सी हो जाएगा। रांची के पास क्या है आपका? नगरी गांव है, तो ये नगरी गांव से निकलती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चालीस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चालीस के बाद अगर तुम लोग देखोगे तो क्वेश्चन नंबर चालीस के बाद अट्ठावन, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन सर ने बता रखा है, सर ने बता रखा है कि गया की जी आपकी जनसंख्या कितनी है, ठीक है। अट्ठावन के बाद चौंसठ है तुम्हारा, अच्छा चौंसठ भी सर ने बता रखा है, ठीक है, चौंसठ भी आपका सर ने बता रखा है, ध्यान समझना, तो चौंसठ भी सर ने बता रखा है, तो आंसर हो जाएगा दो और तीन। चलो चौंसठ के बाद पचानवे है, चौंसठ के बाद पचानवे है। हम Geography के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। पचानवे, पचानवे, ब्रह्मांड में पल्सर क्या होता है? याद करो, ब्रह्मांड में पल्सर क्या होता है? ब्रह्मांड में पल्सर क्या होता है? घूमता हुआ न्यूट्रॉन स्टार। याद आ रहा है सबको? ब्रह्मांड में पल्सर क्या होता है? घूमता हुआ न्यूट्रॉन स्टार। पल्स, घूमता हुआ जो न्यूट्रॉन स्टार है वो समय समय पर क्या निकलता है? ऊर्जा निकालता है, तो उसे पल्स बोलते हैं। लगता है कि जिंदा है तो उसे पल्सर स्टार बोलते हैं, ठीक है। <coughs> पंचानवे के बाद समझो एक सौ नौ, पंचानवे के बाद एक सौ नौ है आपका। लगातार समझो, लगातार नई परत जोड़ने वाली प्रक्रिया कौन सी होती है? याद करो, सागर नीतल प्रसरण। कुछ याद आ रहा है बच्चों? सागर नीतल प्रसरण, sea floor spreading, sea floor spreading की बातें अगर किया जाए, याद करो सागर नीतल प्रसरण में, सी फ्लोर स्प्रेडिंग में जब आपका सागर का नीतल जब दूर जाएगा, याद करो सागर का नीतल समझो आपका जब दूर जाएगा तो अंदर से मैग्मा आता है और मैग्मा आकर के यहाँ पे ठंडा हो जाता है, और मैग्मा बताओ जब ठंडा हो जाएगा तो नई चट्टान बनती है कि नहीं बनती है? सारे बच्चे जवाब दो। नई चट्टानों का निर्माण होता है यहाँ पे, तो नई चट्टानें बनती हैं, formation of new rocks, Formation of new rocks या नई चट्टानों का निर्माण बनता है। तो आंसर होगा आपका समुद्र तल का फैलाव या सी फ्लोर स्प्रेडिंग। ये भी क्लास में आप लोगों को डिस्कस किया गया है, क्लास में आपको पढ़ाया गया है, ये भी क्लास में आपको डिस्कस किया गया है, सी फ्लोर स्प्रेडिंग। ठीक है, 109 के बाद समझो 110 नंबर, भूपटल के टुकड़े। समझो ये कह रहा है कि भूपटल लिथोस्फेयर, ठीक है, भूपटल के टुकड़े, लिथोस्फेयर के टुकड़े। देखो कैसे आंसर पकड़ोगे, भूपटल के टुकड़े, लिथोस्फेयर के पार्ट। तो मुझे बताओ लिथोस्फेयर के जो पार्ट होते हैं उसे क्या कहा जाता है? प्लेट कहा जाता है। प्लेट की परिभाषा में ही आपको बताया गया है, प्लेट की परिभाषा में ही आपको बताया गया है कि divided part of lithosphere, broken part of lithosphere, ठीक है, broken part of lithosphere is known as plate. याद आ रहा है? तो आंसर क्या होगा? Plate tectonic. बताओ क्लास में डिस्कस किया गया कि नहीं किया गया है? मुझे बताओ, जो लोग kgs वाले बच्चे हो, गर्दा उड़ा के आए हो कि नहीं उड़ा के आए हो? लास्ट क्लास में मैंने बोला था तुम लोगों से, गर्दा उड़ा के आ जाओगे, सब कुछ क्या कहते हैं आपका, सब पेपर करके बैठ जाओगे तुम लोग। ठीक है, 110 नंबर के बाद 118 नंबर, 110 के बाद 118 नंबर कह रहा है कि सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए। ठीक है, तो कैसनी, कैसनी तुम्हारा शनि के लिए था और जूनो तुम्हारा बृहस्पति के लिए था। तो मैच करो जरा, एक का दो और बी का वन, देखो कहां पे है आपका, एक का दो बी का वन, आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, 118 के बाद एक क्वेश्चन है तुम्हारा 119, 119 नंबर समझो, बहुत ही सिंपल लेमैन का क्वेश्चन है आपका कि लिनेन, लिनेन का कपड़ा किससे बनता है सर? क्वेश्चन देखिए, लिनेन का कपड़ा किससे बनता है? सन का पौधा, ठीक है, जटा नारियल का पौधा। तो ढूंढो, एक का दो और बी का वन, कहाँ दिख रहा है तुमको? एक का दो बी का वन, आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, उसके बाद तुम्हारा 127 नंबर पे चलते हैं। 127 नंबर कह रहा है कि 10 कैप्टिव नस्ल एशियाई आपका विशाल का एक कछुआ, बड़ा न्यूज में था, एक Current Affairs का क्वेश्चन है बट इन्वायरमेंट के साथ जुड़ा हुआ है, बड़ा न्यूज में था। अभी इसको बंद आपका ऐसे कछुओं को कुछ लोगों ने 10 कछुओं को बंदी बना लिया था, तो इसको नागालैंड में समझो, नागालैंड के समझो आपका नतांगकी, ठीक है, नागालैंड के क्या कहते हैं नतांकी आपका नेशनल पार्क में इसको छोड़ा गया था। ये Current Affairs का क्वेश्चन है, इसको आप देख लेंगे। ठीक है, उसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन हमारा है 141, 141 ये भी Current Affairs का क्वेश्चन है, ठीक है, लेकिन इन्वायरमेंट इकोलॉजी से जुड़ा हुआ, Geography जुड़ा हुआ है। सिपरेक टूरिज्म के संदर्भ में सूची रीफ, एमपी सॉल, ग्रांडे द्वीप पर भारतीय जल में जहाजों के मलबे का पता लगाया गया, ये स्थान कहां पर? गोवा तट के बाहर। ठीक है, ये क्या है तुम्हारा आपका गोवा तट के बाहर उपस्थित है, यहाँ पर भी न्यूज में बना हुआ था। तो ये हमारे Geography और इन्वायरमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन थे। ठीक है, आइए सर, आइए आइए, Geography हो गया तो
ठीक है सर, Geography हो गया। 110 का क्या होगा? 110 का
110, 110 क्या है?
लगता है मेरा पीटी हो जाए, एकदम हो जाएगा बाबू,
इधर <laughs>
एकदम हो जाएगा।
110 प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी बच्चे बी होगा, 110 का बी होगा।
प्लेट टेक्टोनिक, हाँ हम्म
पेंजिया कोई सिद्धांत नहीं है, पेंजिया एक लार्जेस्ट भूखंड है, पेंजिया कोई सिद्धांत नहीं बच्चे।
पेंजिया एक भूखंड है सब। अब पेंजिया टूटा था टेक्टोनिक की वजह से,
110 का तुम्हारा बी होगा, ठीक है। महाद्वीपीय बहाव सिद्धांत, महाद्वीपीय बहाव सिद्धांत भी पूरी तरह सही नहीं था, ठीक है।
हम्म, उसको मॉडिफाई करके दे दिया प्लेट टेक्टोनिक्स में।
हाँ, इसको मॉडिफाइड करके आया था प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी।
तो सर Geography से टोटल कितने हुए?
हाँ, Geography से टोटल हो गए सर आपके 30 के अराउंड।
लगभग, मतलब Geography इन्वायरमेंट मिलाएंगे ना, कुछ कुछ चीजें हाँ उसमें क्या है तो कि ओवरलैप हो जाता है, तो वही 25-30 के बीच में उसको रखेंगे लोग।
हाँ, Geography इन्वायरमेंट, हाँ सर, हाँ 25-30 के अराउंड, हाँ
अब साइंस तो है 30 क्वेश्चन है, क्यों सर? साइंस का 30 क्वेश्चन है। अब साइंस को हम लोग देख लेते हैं और उसके बाद फिर Current Affairs देखेंगे और History, History में 36 क्वेश्चन है, 35-36 क्वेश्चन History का, तो 35 है, 35 या 36 क्वेश्चन है History का, तो हम History सबसे लास्ट में देखेंगे। अभी हम लोग देख लेते हैं साइंस, तो सुमित शुक्ला सर साइंस स्टार्ट करेंगे, ठीक है सर। और Geography आप लोग देख लिए बेहतरीन ढंग से। साइंस का क्वेश्चन लगभग तीस क्वेश्चन है, एकदम फर्स्ट क्लास सर, 110 सही हो रहा है, वेरी गुड, 110, 95 सही सही है बाबू। देखो कट ऑफ जो जान 126 हो गया, अरे बाप रे बाप, चलो बाबू एकदम गर्दा उड़ा दिया तुम लोग यहाँ पर। BPSC को एकदम कब्जा कर लेना है।
हम्म एक सौ छब्बीस।
एक सौ अच्छा वो इसमें साइंस इसमें होगा, साइंस वाले में होगा, हाँ किस
ये है Current Affairs है, अभी याद आएंगे।
अच्छा Current Affairs के लिए एक एक करके आने दो ना, ऐसे इंडिविजुअल क्वेश्चन क्यों पूछेंगे आप लोग, एक एक करके आ जाता है, ठीक है
<laughs> हाँ, विषय विषयवार पूछने दीजिए।
ठीक है बच्चों, जय हिंद।
ठीक, हाँ
मेंस में मिलेंगे हम।
बिल्कुल। मेंस में मिलेंगे हम लोग पांच अक्टूबर, पांच अक्टूबर से मेंस सिक्सटी सिक्सटी नाइन का मेंस पांच अक्टूबर से इंटरव्यू चालू है, इंटरव्यू रनिंग है सिक्सटी सेवन का और सिक्सटी एट का भी, मतलब सिक्सटी एट का जैसे देगा इंटरव्यू उसका चालू होगा। अब सर हम लोग साइंस स्टार्ट करते हैं सर, ठीक है।
जी बिल्कुल सर, बिल्कुल,
चलिए बाबू साइंस करिए, इसके बाद फिर Current Affairs, उसके बाद फिर हम History करके खत्म करेंगे और उसके बाद आपको आंसर की अपलोड कर देंगे उस पर, ठीक है।
धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
तो अभी विज्ञान में कुल तीस प्रश्नों को पूछा गया है और एक एक करके हम लोग इनमें उत्तर प्राप्त करेंगे कि इसमें कौन सा उत्तर हो सकता है। सर ने Geography को बहुत शानदार तरीके से आपके सामने बता दिया है। तो देखा जाए कि विज्ञान यानी कि Science & Technology में किस तरह के सवाल पूछे गए हैं। इस बार थोड़ा सा ये चेंज दिखा है कि जनरल साइंस का जो ट्रेंड है वो हटा है और इन्होंने Technology के दो तीन सवाल डाल दिए और Biology के सवाल को दबा के नीचे कर दिया। तो सवाल है कि हाल ही में समाचार पत्रों में देखा गया कि चैट जीपीटी, तो सबको भली भांति पता है कि चैट जीपीटी खबरों में रहा, 2020 नवंबर से ही खबरों में है ये, और इसमें जीपीटी का फुल फॉर्म पूछा गया है। तो यहाँ पर है जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफार्मर के तौर पर है। तो आपका जो क्वेश्चन हमारा 92 था, तो यहाँ से ध्यान रखिएगा कि एक प्रकार से ये लार्ज लैंग्वेज मॉडल है और आजकल हम लोग इसका खूब इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आप इसे चाहें तो Current Affairs में कर सकते हैं या चाहें तो आप इसे Technology के साथ भी ऐड कर सकते हैं। हालांकि इतना फुल फॉर्म पता होना चाहिए एक आम व्यक्ति को, तो इसका क्वेश्चन नाइन्टी टू है और नाइन्टी टू को हमने विकल्प नंबर सी में शामिल कर रखा है। अगला जो सवाल है उसको देखा जाए, लिखा हुआ है कि आ, कौन सा स्वाद जीभ के लिए नहीं है। तो अब ये सवाल बहुत परंपरागत टाइप का है, हमने क्लासरूम प्रोग्राम के दौरान भी समझाया कि थोड़ा एनसीईआरटी के सवालों को ही थोड़ा लंबा करके पूछने का प्रयास वो कर रहे हैं। तो यहाँ पर है कि जैसे मीठा और कड़वा और नमकीन और खट्टा, बेसिकली हमारे पास चार स्वादी जीभ के होते हैं। अब इसमें से नहीं पूछा गया है तो नहीं में हमारे पास मसालेदार, सीधी सी बात है मसालेदार वाला स्वाद हम नहीं चेक करते। चार वाला विकल्प किसमें यहाँ पर है। तो अब हमारे पास उमा उदामी है और तीखा है, तीखा वाला भी हम नहीं कर करते, तो हमारा जो विकल्प है वो बी वाला कौन सा हो जाएगा, इसमें बी वाला विकल्प सेट हो रहा है। अगला क्वेश्चन उसको देखते हैं। हाँ, तेजी से उत्तर देते रहिए आप लोग। लिखा है कि कौन से जोड़े सही रूप से सुमेलित हैं। जैसे एनोरेक्सिया है, तो एनोरेक्सिया जो होता है वो एक प्रकार से खाने का विकार माना जाता है, तो ये तो सही नहीं है। और इंसोम्निया सबको भली बात पता है, सोने की सम, जो समस्या वो होती है, नींद संबंधी विकार है, तो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है। अब डिस्पोनिया है जो कि सांस में यानी कि लॉस ब्रीदिंग की तक, समस्या होती है, ये सही है। और एनोस्मिया है, ये गंध से संबंधित समस्या है। तो यहाँ पर जो सही है वो तीन और चार यहाँ पर दिख रहा है, तो विकल्प नंबर तीन और चार हमारा कौन सा, ए वाला है। तो क्वेश्चन नंबर 94 का अगर ए आपने लगाया है तो आप बहुत अच्छी तरीके से नंबर प्राप्त कर सकते हैं मेरे हिसाब से, और लगभग सही है मान के चलिए। अगला क्वेश्चन है, ब्रह्मांड में ये सर ने लगा ही रखा है। उसके बाद हम 96 में प्रयोगशाला में विकसित हीरे यानी कि एलजीडी के संदर्भ में हीरे के बीज के रूप में किसका उपयोग किया था। दो विधियां हैं, उनमें से सबसे अगर प्रमुख विधि की बात करें तो उसमें जो हम इस्तेमाल करते हैं वो शुद्ध ग्रेफाइट को हम उपयोग में लाते हैं, और शुद्ध ग्रेफाइट को बहुत हाई प्रेशर पर और हाई टेम्परेचर के साथ लगभग मान के चलना कि 1500 अंश सेल्सियस तापमान के आसपास तक इसे गर्म करते हैं। तो चूंकि यहाँ पर शुद्ध ग्रेफाइट तो नहीं लिखा, लेकिन ग्रेफाइट जरूर लिखा गया है, तो इसलिए हमारे हिसाब से इसका जो उत्तर होगा वो बी वाला हम लोग चिन्हित कर लेते हैं। तो कितने लोगों ने इसका उत्तर बी लगा रखा है। क्वेश्चन नंबर हमारा 96 है। 96 के बाद हम लोग 97 की तरफ रुख करेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा मान के चलना कि परंपरागत टाइप का प्रश्न है। इतना परंपरागत कि कई वर्षों से ये पूछा जाता रहा है कि बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए किसका इस्तेमाल होना, फाइबर कौन सा है। टेरिलीन है नहीं तो केवलार होता है, सबको भली बात पता है, नायलॉन तो हो नहीं सकता, इतना कमजोर तो होता नहीं वो, है ना, इतना पावरफुल होता नहीं। तो विकल्प नंबर हमारा 97 में आ, एक तरीके से रसायन विज्ञान और भौतिकी विज्ञान के सवालों की प्रबलता ठीक ठीक ठाक थी। Biology के सवालों की प्रबलता में कमी आई और उसके जगह पर हमने देखा कि जो परंपरागत सवाल Biology के होते थे वो नहीं दिखे, उनकी जगह पर Technology ने स्थान धारण कर लिया। और इसका उद्देश्य यही है कि आपके सामने वो दिखाना चाह रहे हैं कि हम अब UPSC की तरफ रुख कर रहे हैं। जैसे यहाँ पर है कि एच एम एक्स का पूर्ण रूप क्या होगा, तो इसे हम हाई मेल्टिंग एक्सप्लोसिव के तौर पर जानते हैं। ये भी एक तरीके से नया सवाल तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ BPSC के लिए नया सवाल था, क्योंकि आरडीएक्स वगैरह पढ़ा जाता है लेकिन एचएमएक्स आमतौर पे नहीं पढ़ा जाता। लेकिन चूंकि ये काफ़ी खबरों में रहा था और इसलिए इसको सवाल में रखा गया, तो इसका विकल्प केवल मेरे हिसाब से एक होगा, बाकी और चीज़ें इससे कनेक्ट हो नहीं रही हैं, है ना। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 98 के बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। नाइन्टी नाइन के बारे में, तो इसको हम लोग Current Affairs में कर लेते हैं बेसिकली, है ना। मैनहट्टन परियोजना, तो जब हम लोग नाभिकीय भौतिकी पढ़ते हैं तो नाभिकीय भौतिकी के दौरान मैनहट्टन परियोजना भली भांति जाना जाता है कि जब हम सेकेंड वर्ल्ड वार की बात कर रहे थे, द्वितीय विश्व युद्ध की, तो उसी दौरान मैनहट्टन परियोजना एक बहुत ही गुप्त परियोजना थी 1942 के दौरान दौरान और अनुसंधान और विकास उपक्रम जिसमें पहले परमाणु हथियार का उत्पादन किया, है ना। रॉबर्ट जे ओपेनहीमर आदि का नाम बहुत फेमस रहा है, एक फिल्म भी आई थी उसके बारे में भी लोग जानते हैं, तो इसलिए आपको जो विकल्प रहा है इसमें सौ का वो डी रहा है और बड़े आसानी से आपने इसे लगा लिया होगा, इसमें कोई कठिन आपको नहीं दिखा होगा। हाँ, क्लास में हमने बताया भी था, भली भांति याद है, तो क्लासरूम में हम लोगों ने इस पर खूब चर्चा भी की थी शुरुआती दौर में। अवतल दर्पण, अब ये तो बहुत परंपरागत टाइप का सवाल मेरे हिसाब से है कि वक्रता केंद्र पर जब आप रखेंगे तो ये सारी शर्तें इनके साथ हासिल हो जाती हैं और इसे एक आम व्यक्ति भी लगा सकता है इस तरह का सवाल, और मुझे लगता है कि आपने इसे बहुत सावधानी पूर्वक क्लिक किया होगा। तो आपका उत्तर कौन सा हो गया, ए वाला विकल्प लगा लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है, देखते हैं कौन सा। Photo electric cell, हाँ, फोटो इलेक्ट्रिक सेल के बारे में हम लोगों ने काफ़ी चर्चाएं की थी जब हम बात कर रहे थे कि आइंस्टीन का जो नोबेल पुरस्कार मिला है प्रकाश विद्युत प्रभाव के बारे में, वहाँ भी हमने चर्चा की थी। इसके अलावा भी जब हमने चेंज किया था तब भी वहाँ अपने सौर ऊर्जा या सौर सेल किसमें परिवर्तन कर रही है, तो ये इसमें सीधी सी बात है कि प्रकाश ऊर्जा का भंडारण कर नहीं रहा है, तो प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का पूरा काम कर रहा है। यानी कि ऊपर एन लेयर होती है एन टाइप की, बीच में एन पी एन जंक्शन होता है, फिर लास्ट में पी होता है, और इस तरह से इसमें हम उत्पादित करते हैं सौर ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा। तो थोड़ा सा ये मतलब काफ़ी आसान सा सवाल था, मुझे नहीं लगता कि इसको लगाने में कोई तकलीफ हुई होगी आपको। तो 108 अटेम्प्ट किए हैं, हाँ ठीक है, बढ़िया, अच्छी बात है। सौ प्लस हैं तो मुझे नहीं लगता कि किसी भी तरह का समस्या होनी चाहिए। आप उत्सव मनाइए, लौट के घर आइए, है ना, क्योंकि ये अच्छे खासे उत्तर माने जाते हैं, है ना, आपने अच्छा खासा अटेम्प्ट किया हुआ है। अगला क्वेश्चन चेक कर लेते हैं। सवाल नंबर हमारा है विलयन और विलायक में प्रति इकाई आयतन और प्रति इकाई द्रव्यमान में उपस्थित विलेय की मात्रा रसायन को किस रूप में जानते हैं। तो सबको भली भांति ये भी जानकारी होगी कि अगर हमारे पास ढेर सारा जल ले लिया जाए तो जिसकी मात्रा ज़्यादा है वो विलायक होता है, क्या होता है, सॉल्वेंट होता है। और इसमें जब हम मिला देते हैं कोई चीनी, तो चीनी को हम क्या बोलते हैं, तो इसको हम विलेय के तौर पर मानते हैं या सॉल्वेंट के तौर पर मानते हैं। दोनों का मिक्सचर हमने क्या मान लिया था, सोल्यूशन के तौर पर, हमने ये क्लासरूम में आपको बताया है। तो जब हम चीनी बढ़ाएंगे तो विलेय की मात्रा बढ़ाएंगे तो कंसंट्रेशन बढ़ेगा, क्या बढ़ेगा, सांद्रता बढ़ेगी, बिल्कुल। तो उत्तर आपका क्या हो गया, सी वाला, कि विलेय की, सॉरी विलेय की सांद्रता, बी वाला विलेय की सांद्रता यानी कि कंसंट्रेशन ऑफ द सॉल्यूट. तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं।
अगला जो क्वेश्चन है 103 के बाद 104, कोविड टीकाएं प्रतिरक्षी प्रतिक्रिया को कैसे उत्तेजित करते हैं? ये सवाल आमतौर पे मैं आपको चर्चा कर भी रहा था कि ऐसी बीमारी जिन्होंने समाज पर व्यापक असर डाला उनको हमें जरूर देखना चाहिए, है ना। तो यहाँ पर जीवित क्षीण सार्स कोव टू आपको भली बात पता कि उसको कमजोर करके और फिर हमारी बॉडी में इस तरह के वैक्सीन डाले गए जिससे कि एंटीबॉडी क्रिएट हो और हम इस प्रकार की बीमारी से अपने आप में सक्षम हो सकें लड़ने के लिए। तो विकल्प हमारा अगर डी वाला चिन्हित किया है आपने क्वेश्चन नंबर 104 में, तो बहुत बेहतरीन उत्तर आपका होगा। कौन सा तरल बिजली का कुचालक है? तरल का मतलब जल के साथ, क्या जल के साथ मौजूद होगा, और जल के साथ जब किसी भी चीज को, जैसे कि नींबू का रस है, अब नींबू का रस तो ये बिजली का सुचालक है, कंडक्टर है, और संतरे का रस ये भी कंडक्टर है, नमक और पानी बहुत विश्वविख्यात कंडक्टर टाइप का है, तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई कुचालक है, तो उपयुक्त में से कोई नहीं लगा लीजिएगा, विकल्प नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अगला सवाल, सवाल नंबर हमारा है डीएनए की डबल हेलिक्स संरचना, धरती का सबसे ज्यादा बार पूछा जाने वाला सवाल, और मैंने क्लासरूम प्रोग्राम में भी बताया था कि अब इस तरह के सवाल आएंगे तो आप मुस्कुरा के लगा लीजिए और क्या ही कर सकते हैं। उन्नीस सौ बावन तिरपन, nineteen fifty two fifty three के दौरान आ, पहली बार आ, नाम यहाँ पर है जेम फ्रांसिस क्रिक्स और रॉबर्ट वाटसन होना चाहिए यहाँ पर, ठीक है कोई नहीं, हम डी वाला विकल्प ही लगाएंगे। तो फ्रांसिस क्रिक और रॉबर्ट वाटसन ने इस पर काम किया और 1962 में इसी काम के लिए इन्हें डबल एक तरीके से नोबेल पुरस्कार मिला था। रोजलिन फ्रैंकलिन और मॉरिसन विल्किंस भी इससे कनेक्टेड हैं, बट इसमें सही उत्तर ये दिखाई नहीं दे रहे हैं। बाकी लिसन पॉलिंग और ग्रेगर मेंडल से कोई मतलब तो इसमें है नहीं, तो डी अगर आपने लगा रखा है तो फिर ठीक है। तो देखो ऐसे सवालों पर बहुत सावधानी भी बरतनी चाहिए, कई बार हम बहुत आसान के चक्कर में गलत कर देते हैं, इसलिए मैंने दोनों विचारों पर देखा अच्छे तरीके से, फिर भी इन विचारों के आधार पर उत्तर आपका डी ही होगा, ये बात आप मान के चलिए। क्वेश्चन नंबर 106 की तरफ रुख करते हैं। अलग अलग द्रव्यमान की दो वस्तुएं चंद्रमा पर हैं, तो आपको पता है कि चंद्रमा पर एक तरीके से वायुमंडल बिल्कुल शून्य जैसा है और वहां पर आपको वैक्यूम जैसी स्थितियां उत्पन्न होती हैं। और हम जब बात कर रहे थे पृथ्वी पर और गुरुत्वीय त्वरण की चर्चा हो रही थी, तो वहां पर हमने कहा था कि निर्वात की स्थिति में अगर कोई दो चीजें गिर रही हैं तो फिर समान वेग से ही यात्रा करेंगी। तो यहाँ पर जो विकल्प है वो होगा किसी भी पिंड का या किसी भी क्षण उस पिंड का जो वेग होगा वो कैसा होगा, समान ही होगा। तो विकल्प नंबर आप बी लगा रखिएगा, यही इसका सही उत्तर माना जाएगा। वेक्टर के टीके प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करने के लिए कैसे काम करते हैं? देखिए यहाँ पर विकल्प बी और सी में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है। आयोग क्या मानता है कि वो वायरस को किसी विभिन्न वायरस, चूंकि एक उस वायरस से अलग एक वायरस का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन यहाँ ये भी सही है कि सीधी कोशिकाओं में प्रवेश करा करके स्पाइक प्रोटीन बनाने के सक्षम। मेरे हिसाब से सी या आयोग जो मानता है उसको देख लिया जाएगा। विकल्प नंबर सी मैं मान के चल रहा हूँ, हो सकता है आयोग बी मान बैठे, तो उनको जो भी करेंगे वो देख लिया जाएगा हम लोग, है ना। क्वेश्चन नंबर 109 यहाँ पर हो चुका है, सर ने करा रखा है। 109 के बाद 110 भी हो चुका है। तो साइंस के और जो क्वेश्चन हमारे पास हैं वो है 111 से, है ना। तो और देखते हैं कि और कौन सा लिखा है कि एमआरएनए वैक्सीन खास करके बहुत चर्चा में रही, मैसेंजर आरएनए। तो यहाँ पर जो विकल्प है वो मैसेंजर राइबोन्यूक्लिक एसिड को लेकर के होगा कि जो एमआरएनए, हमारे पास आरएनए के तीन प्रकार होते हैं ना, एमआरएनए होता है, एक होता है राइबोसोमल आरएनए, है ना, आरएनए के तौर पर होता है, एक होता है हमारे पास ट्रांसफरेबल या सॉल्युबल आरएनए के तौर पर होता है। तो मुख्य तौर पर जो एमआरएनए है ये बहुत प्यारा दुलारा टाइप का है। क्लासरूम में हमने समझाया था ना कि ये राजकुमार टाइप का है और इसका कहा हर किसी को मानना पड़ेगा, है ना। ये आपको आदेश का पालन करवाने की पूरी व्यवस्था उत्पादित कर देता है। तो खास करके इसके जब टीके बनाए गए तो बड़ा फेमस रहा मैसेंजर आरएनए के तौर पर। तो आपका विकल्प जो रहा इसमें डी रहा, क्वेश्चन नंबर 111 नंबर, है ना। 111 के बाद 112 की तरफ रुख अख्तियार करते हैं। लिखा हुआ है कि एसी करंट कैसे उत्पन्न करते हैं। यहाँ पर ट्रांसफार्मर जैसा कुछ है नहीं, डायनेमो जैसी संभावना है, चौक कुंडली की संभावना बनती थी बट वो संभावना बन नहीं रही, क्योंकि मुख्य तौर पर अल्टरनेटर है ना, अल्टरनेटर का इस्तेमाल करके या एसी जनरेटर का इस्तेमाल करके हम एसी करंट बनाते हैं। तो इसलिए यहाँ पर जो विकल्प हमें समझ में आया वो डी है, और आप भी अगर डी लगाए हैं तो दैट्स गुड, कोई इशू नहीं आएगा, है ना। तो विकल्प नंबर आपका 112 का डी लगा लीजिएगा, क्योंकि अल्टरनेटर मुख्य तौर पर लिखना चाहिए था इनको। आगे लिखा है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका है 112 के बाद 113, और धारा घनत्व के संदर्भ में लिखा गया है कि धारा घनत्व, तो यहाँ पर करंट डेंसिटी के बारे में बातचीत हुई है, जिसको हम कैपिटल जे से डिनोट करते हैं। तो अब चूंकि यहाँ पे आपको हो सकता है पढ़ने में ना आ रहा हूँ, मैं पढ़ के सुनाता हूँ। लिखा है पहला, दिशा विहीन होती है, एक सदिश राशि है, एक अदिश राशि है, उपयुक्त में से कहीं नहीं। चूंकि देखो धारा अदिश है लेकिन धारा घनत्व सदिश होने के चक्कर में यहाँ पर हम विकल्प कौन सा लगा लेंगे, बी वाला, यानी कि सदिश राशि के तौर पर। तो आप बी लगा लीजिएगा, काम बन जाएगा होगा। चलिए आगे रुख अख्तियार करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा है 113 के बाद 114, मेडिकल Chemistry. ये थोड़ा सा आ, मेरे हिसाब से चौंकाने वाला सवाल तो नहीं था, लेकिन हाँ इतना अंदर जाके इनको नहीं पूछना चाहिए था, क्योंकि आमतौर पर इस तरह के सवाल लगाते समय हालांकि थोड़ा सा दिमाग लगा लेते, हल्का सा आराम से इसे देख लेते तो उत्तर सही आता, क्योंकि रासायनिक संरचना के आधार पर भी और आणविक लक्ष्यों के आधार पर भी और औषधीय प्रभावों पर भी लगभग सभी आधारों पर दवाओं का वर्गीकरण किया जाता है। और हम जब क्लासरूम में पढ़ते हैं, अभी तक की मैं आपको बात बताऊं तो क्लासरूम में हमने एनाल्जेसिक या एंटीपायरेटिक या मान के चलना एंटीबायोटिक के रूप में ही इनको वर्गीकृत किया था। तो एक आम जो BPSC का अभ्यर्थी है इस सवाल में थोड़ा सा रुका होगा मेरे हिसाब से, हो सकता है जानकार हो तो ना रुका होगा, लेकिन कहानी कुछ ऐसी कि इसका जो उत्तर है वो है आणविक लक्ष्यों के आधार पर, यानी कि मॉलिक्यूलर लेवल पर अगर हम दवाओं का वर्गीकरण करेंगे तभी हम मुख्य तौर पर प्रोटीन आदि के बारे में या मुख्य तौर पर अमीनो एसिड आदि के बारे में या फैट आदि के बारे में व्यापक समझ प्राप्त कर पाएंगे। और जब हम व्यापक समझ प्राप्त कर पाते हैं तो दवाओं का विकास करना बहुत ज़्यादा सहज हो जाता है और वो दवाएं ज़्यादा प्रभावकारी देखने को मिलती हैं। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, इसका जो विकल्प है वो बी होगा। तो आपका जो सवाल नंबर 114 था उसका विकल्प मैंने बी अपनी तरफ से निर्गत किया हुआ है, है ना। मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ इस बात का कि Chemistry से आ, आ, सवाल ठीक ठाक है, लेकिन Biology के सवाल इस बार काफ़ी निराश किए हैं और उनकी जगह पर Technology ने जगह ले लिया है। तो खैर कोई नहीं, आ, फिर भी हम ऐसा मानते हैं कि अगर 30 क्वेश्चन Science से आए हुए हैं तो किसी भी हाल में आप 25 तो कर ही लिए होंगे, ऐसा मेरा मानना है, क्योंकि इतने भी कठिन सवाल इसमें नहीं है। कौन सी प्रतिक्रिया की दर को धीमा करते हैं? या तो विष कोई होगा यानी कि पॉइजन का प्रभाव डालेगा, या तो नकारात्मक कोई व्यवस्था होगी, या नकारात्मक उत्प्रेरक टाइप का होगा तो वो अभिक्रिया को रोकेगा। इसमें विषमांगी के लिए चांस बन सकता था पर ऐसा कोई चांस बना नहीं। दूसरा समांगी और उत्प्रेरक वर्धक की कोई चांस नहीं, इसलिए आपका विकल्प इसमें डी वाला होगा। तो आप विकल्प डी चिन्हित करेंगे कि ये इनमें से कोई नहीं, हमें कोई दिख नहीं रहा है। हाँ ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है उसकी तरफ देखेंगे। सवाल नंबर हमारा सोलह होगा। ये एक सवाल Biology का आया जो हो सकता है आपको छका दिया हो, है कुछ नहीं इसमें, लेकिन मेरा जैसा मानना है कि बहुत से छात्रों को इसमें दिक्कत आई होगी क्योंकि वो विचार में एक तरीके से डूब गए होंगे, क्या ही लगाया जाए इसमें। तो इनपुट और आउटपुट के बारे में पूछा गया है कि इनपुट और आउटपुट तंत्रिकाएं कहाँ मिलती हैं। तो यहाँ पर विकल्प नहीं है, एक बंडल होता है जो कि स्पाइनल कार्ड के साथ, किसके साथ होता है? स्पाइनल कार्ड के साथ लगा हुआ बंडल होता है, वहां पर ये मिलती है। और स्पाइनल कार्ड यहाँ पर कुछ दिया नहीं गया है, तो हृदय हो सकता है, लेकिन केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का जो विकल्प है वो एक बार नजर डाल सकता है BPSC, क्योंकि मान के चलना कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम में अगर पार्ट हम देखें तो ब्रेन भी होता है और मेरु रज्जु भी होता है, तो हो सकता है वो बी की तरफ रुख करें, लेकिन इसमें डी भी चांस बन सकता है। तो मैं इसमें या तो बी या तो डी का ही विकल्प आपको बताऊंगा। अब वो आयोग के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि यहाँ पर ये दोनों बड़ी बातें हैं। तो अगर आपने बी लगाया है तो भी आप मुस्कुराते रहिए, अगर आपने डी लगाया तो एक चांस बन सकता है कि ये डी की तरफ आए। अब वो आयोग देखते हैं क्या मानता है, है ना। हालांकि ये सवाल कोई पुराना नया सवाल नहीं है, पुराना ही सवाल है, बट आप मान के चलें कि मैं निराश क्यों ही करूं, जो डी, डी लगाया उनको भी निराश नहीं करना, जो बी लगाया उनको भी निराश नहीं करना, क्योंकि इसका एग्जैक्ट उत्तर स्पाइनल कार्ड के बंडल होते हैं। Spinal cord is a part of the central nervous system. तो यहाँ पर जो लिखा तो गया है बी, अब लेकिन इस स्पेशली स्पाइनल कार्ड दिया नहीं गया है, तो इसलिए हो सकता है डी का ही वो मान लें। तो जो भी मानेंगे देख लिया जाएगा, है ना। आगे बढ़ लेते हैं। 116 के बाद हम लोग 117 में एक सवाल Technology का आ गया।
कि कौन सी तकनीकें 5G मोबाइल के आने पर सक्षम हो जाएंगी। तो अब ये बड़ा व्यवहारिक सा सवाल है, मुझे लगता है कि हर किसी ने इसे अंदाज के लगाया होगा, अगर नहीं भी आ रहा है तब भी आपका सही हुआ होगा। रीज़न की 5G के आने के बाद बहुत कुछ बदल रहा है, जैसे कि आईओटी और एआई दोनों के दोनों 5G technology के बाद एकदम तेजी से छलांग लगाते हुए आगे बढ़ रहे हैं। एज कंप्यूटिंग यानी क्लाउड कंप्यूटिंग का एक और नया नेक्स्ट जनरेशन, जैसे हम एज कंप्यूटिंग के तौर पर माने, ऑन डिमांड सर्विस हमें मिल रही है, वो भी 5G के आने के बाद हमें गतिशीलता और अधिक बनी। और network slicing, specially network slicing is the part of the 5G technology. तो इस हिसाब से हम मान सकते हैं कि चूंकि सही उत्तर पूछा गया है तो आपका जो विकल्प होगा वो सी वाला होगा। तो आप क्वेश्चन नंबर 117 में सी विकल्प चिन्हित किए होंगे तो आयोग इसे सही कर करार दे देगा कि हाँ मामला ठीक है। अब आप कौन सा किए हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आपकी प्रतिक्रियाएं बहुत मायनेपूर्ण हैं और बाकी आ, हमने भरसक प्रयास किया है, हमारी पूरी टीम ने पूरा पूरा प्रयास किया है कि हम बहुत ही ऑथेंटिक सवाल लाएं। इसलिए हमने तत्काल ऐसा कोई कार्यक्रम नहीं आयोजित किया कि जैसे ही पेपर हुआ था सबसे पहले सबसे तेज सबसे सटीक, ऐसा कोई कहानी हमारे पास हाल फिलहाल है नहीं। तो हमने पूरा प्रयास किया कि एक्यूरेट उत्तर रहें और बहुत व्यवस्थित उत्तर रहें। उद्देश्य हमारा यही है, पूरी जो kgs टीम है। तो मान के चलना अगर आप यहाँ से मिला रहे हैं और आप अगर 100 के आसपास हैं या उससे भी थोड़ा बहुत नीचे, वो तो आयोग चिन्हित करेगा, 90 से 100 के बीच में भी है तो आप बिल्कुल मुस्कुराइए, 85 भी है तब भी मुस्कुराने का चांस मेरे हिसाब से है। तो आगे बढ़ा जाए, क्वेश्चन नंबर अगला देख लेते हैं। अभी सवाल नंबर हमारे पास एक सौ अट्ठारह है, जिसको सर ने आ, आ, आपको उत्तर दे रखा है 118 में। और इसके बाद हम लोग 118 के बाद आगे बढ़ेंगे 119 की तरफ और देखा जाए कि 119 में क्या है। इसको भी सर ने उत्तर दे ही रखा है कि विकल्प नंबर बी होगा, तो आप बढ़िया आराम से लगाइए। ये मोहायर अंगोरा बकरी को लेकर के है ना, एक अंगोरा बकरी होती है, अंगोरा खरगोश भी होता है, तो दोनों में बड़ा कंफ्यूजन रहता है, ध्यान देना। इस तरह के सवाल हम लोगों ने क्लास में किए थे। अगला है टेनियोसिस, आंतों के संक्रमण है जो कि टेपवर्म की तीन प्रजातियों टेनिया सोलियम और टेनिया सागिनाटा और टेनिया एसिटिका के द्वारा होता है। बिल्कुल ये खबरों में रहा है, अभी आपने खबरों में देखा होगा कि सूअरों के संक्रमण है ना के जरिए ये प्रसार होता है। और टेनियोसिस जो कि आंतों का एक बहुत ही व्यापक संक्रमण है। दूसरी बड़ी बात कि जब मस्तिष्क में खास करके सिस्ट जम जाते हैं और तब न्यूरोसिस्टोकोर्सिस या एनसीसी की बीमारी उत्पन्न होती है। इसमें भी खास करके चक्कर आना और दूसरी बड़ी जो समस्या है वो है हेडेक की समस्या। लगातार अगर बुखार बना रहा और सर दर्द होता रहा, चक्कर आता रहा, तो इसकी संभावना बन जाती है। तो इसमें जो कथन सही है ये दोनों सही है, एक और दो दोनों। तो अगर आपने ए विकल्प लिया है तो सर्वथा इसको सत्य मान के चलना, यहां से आपका काम बन सकता है। तो बिल्कुल आप बताना कि क्या आपने ए विकल्प चिन्हित किया था। अगला जो सवाल है उसकी तरफ हम रुख करेंगे, क्वेश्चन नंबर 21 है और यहाँ पर ये Current Affairs का हालांकि सवाल है। अब आपको पता ही ना, पनडुब्बी जो टूट गई थी, नीचे गई थी, तो सर उसको आएंगे तो लगा लेंगे आपके साथ।
और यहाँ पर बेरेट है और स्टील रेज है, एविएटर्स है, सिनोम है, तो ये एक तरीके से साइंस का सवाल तो नहीं हो सकता, लेकिन मान के चलना कि बेरेट जो है एक प्रकार की टोपी यहाँ पर दर्शाई गई है। अब ये एक देखो, ये आउट ऑफ बॉक्स सवाल मान सकते हो, क्योंकि देखो कोई क्लास में हो सकता ना पढ़ाया गया हो, है ना। एविएटर्स के बारे में है तो एविएटर्स एक प्रकार का धूप का चश्मा होता है, तो सी का दो लगा लीजिएगा। तो सी में कहीं दो है क्या? यहाँ पर सी में दो है, पहला ही सवाल सही है इसका। ए में तीन है तो ए में तीन है, बी का चार जाएगा और डी का पाँच, ई का एक, तो ए वाला विकल्प लगाया तो काम बन जाएगा। कई बार कुछ सवाल होते हैं आउट ऑफ बॉक्स और होने भी चाहिए, है ना। एकदम क्लास में बिल्कुल रटे रटाए सवाल अगर पूछे जाने लगे तो फिर कैसे काम बनेगा, है ना। BPSC है और बदलाव के अपने जो तजुर्बे हैं, बदलाव की जो कहानियां हैं, उनके तौर पर वो आगे बढ़ रही है और बढ़ना भी चाहिए मेरे हिसाब से। इससे क्या होगा कि गुणवत्ता हमारी बहुत ज़्यादा बेहतर बनी रहेगी। तो अब हम आपको विज्ञान और तकनीकी के लास्ट सवालों की तरफ लेकर चल रहे हैं, जिनको हम लोगों ने क्लासरूम में काफ़ी अच्छे तरीके से देखा है, उनके बारे में हमने समझ भी विकसित की है। और वो क्वेश्चन है एक सौ उनचास नंबर के और उसके बाद है एक सौ पचास, दो सवाल हैं। नेट मीटरिंग के तौर पर समाचार पत्रों में कभी-कभी पर्चा देखा जाता है। देखो, जब हम सोलर एनर्जी के बारे में पढ़ते हैं तो सोलर एनर्जी के दौरान हमें दो प्रकार का दिखता है, एक तो ऑन ग्रिड है ना, तो ऑन ग्रिड पढ़ते हैं, और दूसरा होता है ऑफ ग्रिड। हमारे गांव में जो लगता है वो कौन सा लगता है? वो ऑफ ग्रिड होता है कि हम एक बैटरी लाते हैं और एक पैनल लगा देते हैं, चार्ज करते हैं, खुद ही चार्ज करते हैं, खुद ही खत्म कर लेते हैं, तो वो ऑफ ग्रिड है। लेकिन जो ऑन ग्रिड सोलर Technology आज के दौर में है वो क्या कर रहा है कि आपसे ज़्यादा मात्रा में हो सकता है सोलर एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट हो रही हो, तो उस दौरान जो ऑन ग्रिड सिस्टम होता है सोलर एनर्जी का, यहाँ पर हम नेट मीटरिंग शब्द इस्तेमाल करते हैं, है ना। तो बेसिकली इसका जो जवाब है वो बिलिंग तंत्र है, जो कि सौर ऊर्जा प्रणाली मालिकों को ग्रिड में जोड़ी गई बिजली का श्रेय देता है कि कितना बिजली आप उत्पादित किए मान लो कि, और पाँच नंबर पाँच वाट की बिजली आपने बनाई तो उससे आगे फिर आपने कितना खाया और कितना बचा लिया। तो एक तरीके से ये मीटर जैसा काम है, तो इसलिए वहाँ पर नेट मीटरिंग और नाम से क्लियर हो रहा है, आप इसमें और कोई विकल्प लगा भी नहीं सकते थे, सीधी सी बात है, बड़ा सा लिखा है और वही विकल्प सही होगा। अगला एक सवाल Physics का है और इसने भी थोड़ा सा दो इसमें नए शब्द जोड़े गए, टील और मोब करके। हालांकि मेरे हिसाब से इसको लगाना बहुत कठिन नहीं था, जैसे कि यहाँ पर पूछा गया है मोजेंटा के बारे में, तो मोजेंटा किससे होता है आपका, तो आप देखेंगे तो लाल और नीला, एक ये द्वितीय रंग होता है ना मोजेंटा, तो द्वितीय कलर लिखा गया है, तो लाल और नीला, तो ए का दो हो जाएगा, तो ए में कहीं दो है, यहाँ है और यहाँ पर है। सियान, तो सियान जो होता है वो हरा और नीला होता है, तो डी का एक, डी का एक, यानी कि ये बहुत आसान सवाल ना मान के चलना। दोनों जानकारियों के आधार पर भी विकल्प आप सही नहीं कर पा रहे हैं, तो अब आपका कौन सा हो सकता है, तो ध्यान देना जो टील है वो मुख्य तौर पर नीला, हरा और सफेद से मिलकर के बनता है, सैड हो एक प्रकार का ये, और जो आपका मोब है वो नीला, लाल और सफेद से मिलकर के बनता है। तो इस हिसाब से हमारा जो विकल्प है 150 का वो है डी वाला। कौन सा? डी वाला। तो इस तरह से हम लोगों ने देख लिया कि हमने विज्ञान के लगभग उनतीस या तीस सवाल जो भी हमारे पास रहे हैं उनको हमने, तो विज्ञान के सवालों की जो स्थिति है अगर उनको हम बताएं तो आप मेरे हिसाब से आपने बाईस या पच्चीस तक किया होगा। अगर आपने बाईस और पच्चीस तक किया है तो बहुत ही परफेक्ट कहानी है। आपने बीस भी किया होगा तब भी आप मान के चलना फाइट में पर्याप्त तरीके से हैं, क्योंकि और जो विषय हैं वो बहुत आसान से हैं, जैसे Polity है, History है, ये भी बहुत नॉर्मल से सवाल आए हैं। और मैं देख रहा हूँ कि जो कमेंट्स आ रहे हैं, जो मैसेज आ रहे हैं हम सभी के पास, वो इतने बेहतरीन हैं कि वो बताने के लिए सक्षम है कि हमने बेहतर किया हुआ है, है ना। नब्बे प्लस या सौ प्लस, एक सौ दस प्लस तक के लोग हमें मिल रहे हैं कि हमने इतना बेहतर किया हुआ है। तो विज्ञान के सवाल मेरे हिसाब से ठीक ठाक रहे हैं। थोड़ा चेंज आया है, Technology को लेकर के चेंज आया है और होना भी चाहिए। इससे क्या होगा कि मेंस में आपको और क्षमता मिलेगी और बेहतर तरीके से पढ़ने की व्यवस्था में आप आगे बढ़ पाएंगे, कुछ नया बदलाव करेंगे, है ना। क्लास में अगर अध्यापक थोड़ा सा डीप पढ़ा रहा है तो उसको आप रोकेंगे नहीं। BPSC की सबसे बड़ी समस्या थी कि हम ऊपर ऊपर ही पढ़ लेते थे, ऐसा नहीं करना है। देख रहे हैं कि पूरा पूरा का पूरा बदलाव आ रहा है। तो आइए आगे बढ़ते हैं और नए विषय के साथ आपको लेकर के चलते हैं कि अगला जो हमारा नया विषय वो कौन सा है। तो आपके साथ सर जुड़ रहे हैं इतिहास।
हो गया सर?
हाँ हाँ बिल्कुल, आइए सर, स्वागत।
आ, कितना कितना क्वेश्चन था सर साइंस में? तीस तीस क्वेश्चन।
आ, हाँ तीस क्वेश्चन थे सर, तीनों।
बढ़िया से हो गया इन लोग का क्वेश्चन एकदम।
हाँ बिल्कुल शानदार एकदम।
This is very hard question number 150, ये वाला बहुत हार्ड था।
नहीं हार्ड का, ये थोड़ा नया शब्द आ गया टील और मोव करके, तो जो कि इसका लो सैड है, ये कलर का सैड।
अच्छा हाँ, ये देखो घबरा जाते हो लोग ऐसे।
<laughs> मेजेंटा और सियान पता है
इतना तो पता था कि मेजेंटा कैसे बनेगा और सियान पता है, दो ठो से उठा लो।
नहीं, इसने क्या किया, विकल्प भी सेम कर दिया ना, ऊपर नीचे।
अच्छा विकल्प भी सेम कर दिया। ओ हो हो ओ ये गड़बड़ किया, कभी कभी हो जाता है।
अब इसमें कंफ्यूजन कर दिया कि टील या मोब आना ही आना था, तो इसमें मामला। हाँ।
तो होता है, एक आध क्वेश्चन के लिए नहीं घबराना है यहाँ पे।
<laughs>
समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक है, अब हम लोग साइंस हो गया, अब Current Affairs देखते हैं और उसके बाद हम लोग History देख लेंगे। ठीक है, Current Affairs से लगभग 25 से 30, 25 से 27 क्वेश्चन, कुछ Current Affairs science में भी ओवरलैप हो जाते हैं, कुछ Current Affairs कभी ऐसा होता है ना कि Economics में हो जाते हैं और कुछ ऐसे Current Affairs हो जाते हैं जो ऐसा लगता है कि मतलब इन्वायरमेंट इकोलॉजी का है। तो हम लोग अब देखते हैं Current Affairs और उसके बाद हम History का डिस्कशन करा देंगे। तो Current Affairs में सर 25 27 जो भी क्वेश्चन है Current Affairs का उसको देखते हैं, फिर लगभग 35 36 क्वेश्चन History का है, फिर हम History और बिहार वाला जो कॉमन है उसी में मिक्स है, जिसको बिहार स्पेशल भी काउंट कर सकते हैं, तो उस वाले को हम करा देते हैं। ठीक है, उसके बाद ये खत्म हो जाएगा। ओके चलिए ठीक है sir, thank you sir. Ninety one का डी छूट गया क्या? हाँ अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ सर कर देंगे, कभी कभी होता है।
अब मेरी आवाज़ क्लियर है? अब सुन पा रहे हैं आप हमें? अभी मेरी आवाज़ आ रही है? ओके, ऑल राइट। तो अब हम लोग Current Affairs के तमाम क्वेश्चंस को देखेंगे कि उसमें सही उत्तर क्या है और आ, ओके मेरी आवाज़ अब क्लियर है, ऑल राइट। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, Current Affairs के तमाम सवालों को देखेंगे फटाफट से। और आप लोगों ने लगभग सारे विषय कर लिए हैं, अब History कराएंगे इसके बाद सर। चलिए नाइन्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, हाँ यहाँ पे आपसे पूछा गया था, पुराना सवाल है अक्टूबर 2022 से कि टेस्ला के द्वारा ह्यूमनॉइड रोबोट का नाम क्या है। हमने क्लास में भी किया हुआ था, ह्यूमनॉइड रोबोट का नाम क्या है। तो साथियों ह्यूमनॉइड रोबोट का नाम क्या है? एलन मस्क की कंपनी टेस्ला ने इसे बनाया था, ऑप्टिमस। राइट आंसर हम लोग यहाँ पे ऑप्टिमस करेंगे, सी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए फिर आगे बढ़ेंगे हम लोग भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन था मैनहट्टन परियोजना सर ने करा दिया, वेरी गुड। ओके, तमाम सवालों को हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं, ये सारे प्रश्न आप लोगों ने कर लिया है। ऑलराइट, मैं लगभग इधर करंट के जहां से भी सवाल होंगे सब हम लोग देखते चलेंगे। हंड्रेड ट्वेंटी से आई थिंक इधर फिर हम लोग करंट कर रहे हैं।
ओके, हाँ देखो अब ये सवाल पूछा गया था साथियों कि गहरे समुद्र में डूबने, गहरे समुद्र में डूबने वाली उस पनडुब्बी का नाम क्या है जो टाइटेनिक जहाज के पोतावशेष की यात्रा के दौरान फट गई थी। बहुत ही आ, आ, ऐसी घटना थी जिसपे काफ़ी सारी चर्चाएं थी और उस सबमरीन की आ, का नाम क्या था जो टाइटेनिक की खोज के दौरान फट गया था, टाइटन होगा यहाँ पे सही उत्तर। हम लोग क्या देखेंगे, टाइटन यहाँ पे करेक्ट होगा और लगभग सबने इसमें सही किया होगा, मुझे ऐसा उम्मीद है। काफ़ी चर्चा में रहा था ये न्यूज़। ओके, आगे फिर से सवाल है नेक्स्ट। अच्छा इसको भी यहाँ पे आ, कर लिया गया है, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन था, संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति ने हाल ही में अपना साक्षात्कार कहाँ दिया है? देखो अब यहाँ पे दो बातें स्पष्ट करनी है। सबसे पहले कि हाल ही में अमेरिका के राष्ट्रपति, सबसे पहला बात है कि यहाँ पे राष्ट्रपति का नाम भी मेंशन नहीं है, नंबर भी मेंशन नहीं है, मंथ भी मेंशन नहीं है। लेकिन हाँ रिसेंटली जो एक खबरों में रहा था वो एथेंस में दिए गए जो उनका स्पीच था वहाँ के राष्ट्रपति का, वो काफ़ी पॉपुलर रहा था, चर्चा में रहा था, जिस कारण से हम लोग यहाँ पे एथेंस अभी कर रहे हैं। और इसमें फिलहाल मैं स्टार मार्क भी लगाना चाहूँगा क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा क्लैरिटी नहीं है, तो बाकी इसमें BPSC को करना है और उसको फिर हम लोग यहाँ पे देखेंगे। हाँ तो एथेंस ही करेंगे फिलहाल। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन अब आगे होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ खेल से संबंधित निम्नलिखित में से सही जोड़े को पहचानिए। और फ्लशिंग मेडोज साथियों ये यूएस ओपन होना चाहिए था और रोलैंड गैरोस ये फ्रेंच ओपन होना चाहिए था, ये दो यहाँ पे गलत मिला हुआ है। बाकी विंबलडन ट्रॉफी जो है रोजर वाटर, इसमें से ये करेक्ट आंसर हो जाएगा और ऑस्ट्रेलियन ओपन से संबंधित जो ट्रॉफी ये भी यहाँ पे करेक्ट है। तो टू और फोर यहाँ पे हम लोग Current Affairs इसमें सही कर रहे होंगे। Two four option number C आपको दिख रहा होगा, ऑप्शन नंबर सी इसमें 124 में हम लोग देखेंगे, बाकी दो गलत हो जाएगा, one and three. Next question के लिए कि गृह मंत्रालय ने, नेक्स्ट क्वेश्चन था कि गृह मंत्रालय ने, ये आगे बढ़ रहा है, पीछे करेंगे, 124 पे करेंगे, नहीं ठीक है ठीक है ठीक है, अब मैं कर लूंगा। चलिए 125 नंबर है कि गृह मंत्रालय ने नवंबर 2022 में आ, देश की कितनी भाषाओं को फील्ड वीडियोग्राफी के साथ भारतीय मातृभाषा सर्वेक्षण का कार्य को पूरा किया है। तो अमित शाह के द्वारा, उनके मंत्रालय के द्वारा साथियों रिपोर्ट प्रकाशित किया गया था, इसमें टोटल पाँच सौ छिहत्तर भाषाएं। आपने एक चीज नोटिस किया होगा इस वर्ष Current Affairs में कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो 2022 में अक्टूबर, नवंबर, जुलाई तक की घटनाओं पर आधारित है, यानी कि Current Affairs को जो सवाल है उसमें उन्होंने अपना ट्रेडिशनल पैटर्न को कहीं ना कहीं चेंज किया है, काफी सारे पुराने सवाल भी मिल रहे हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि किस राज्य ने हाल ही में गिद्धों के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय कार्रवाई द्वारा प्रस्तावित गिद्ध संरक्षण के लिए राज्य स्तरीय समिति का शुभारंभ किया है? साथियों गिद्ध संरक्षण के लिए राज्य स्तरीय समिति का शुभारंभ किस राज्य के द्वारा किया गया है? तो स्टालिन की गवर्नमेंट के द्वारा तमिलनाडु में, जो कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में हम लोग देख रहे हैं, तमिलनाडु यहाँ पे आप सही उत्तर करोगे। आगे फिर से क्वेश्चन होंगे। ओके, यहाँ पे इस प्रश्न को सर ने करा दिया है, ऑलराइट, कि कछुआ प्रजाति जो है साथियों कैप्टिव नस्ल की एशियाई कछुआ प्रजाति, डी यहाँ पे सर ने कराया है, नागालैंड करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट हम लोग फिर देखेंगे कि हाल ही में किस देश ने फिर से अरुणाचल प्रदेश को भारत का एक अभिन्न अंग घोषित किया है? अरुणाचल प्रदेश को भारत का अभिन्न अंग, तो यूएस की संसद में साथियों, यूएस की संसद ने इसको भारत का अभिन्न अंग घोषित किया था और इसमें हम लोग राइट आंसर के रूप में करेंगे ऑब्वियसली यूएसए। और इससे पहले आपने यूएन का अगर नाम रहता है तो संस्था तो नहीं पूछ रहा है, देश पूछ रहा है, तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा यूएसए, जो कि ऑप्शन नंबर डी में आप देख रहे होंगे। ऑलराइट, सो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। अगला सवाल है कि भारत के रुद्राक्ष बाला साहब पाटिल ने काहिरा में वर्ल्ड चैंपियनशिप 10 मीटर में एयर राइफल में कौन सा पदक जीता था? भारत ने इसमें टोटल पांच पदक जीते थे, जिसमें से जो तीन पदक था वो गोल्ड था और दो पदक जो था स्टूडेंट वो ब्रॉन्ज मेडल था। तो इसमें से रुद्राक्ष बाला साहब पाटिल के द्वारा जो जीता गया था वो गोल्ड मेडल होगा। तो इसमें करेक्ट आंसर हम लोग सी लगाएंगे, gold medal, option number C. और आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति, ये तो काफी अच्छा सवाल है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति ने किस ग्रेड से व्यावसायिक शिक्षा को मुख्य धारा की शिक्षा में एकीकृत किया है? आपने कोडिंग के बारे में सुना होगा कि बच्चे अब जो है वो कोडिंग की पढ़ाई करना स्टार्ट कर देंगे ना, तो जो ये वोकेशनल पढ़ाई जो स्टार्ट हो जाएगी, व्यावसायिक शिक्षा जो होगा वो ग्रेड सिक्स के बाद बच्चों की प्रारंभ हो जाएगी। यानी कि इसमें हम लोग सही उत्तर क्या करेंगे भाई? सही उत्तर हमारा होगा डी, ग्रेड सिक्स। ग्रेड सिक्स यहाँ पे राइट आंसर होगा। आगे फिर से सवाल होंगे हमारे सामने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते किए हैं? तो साथियों भारत ने व्यापारिक समझौते जो किए हैं, आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता, वह संबंधित देश कौन सा होगा? तो ऑस्ट्रेलिया के साथ किया है। हमने क्लास में भी काफी सारी चर्चाएं करी थी कि ट्वेंटी थर्टी तक भारत जो इसके साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करने की ओर आगे बढ़ रहा है, और वह संबंधित देश कौन सा है? तो ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन नंबर ये यहाँ पे हम लोग करेक्ट करेंगे। बहुत अच्छा। हाँ, नेक्स्ट है कि सहज भाषा अधिनियम, कौन सी अधिनियम है स्टूडेंट? प्लेन लैंग्वेज एक्ट जो है, सहज भाषा अधिनियम किस देश के द्वारा पारित किया गया है और उस देश में नियम बनाया गया है कि सरकारी अधिकारियों को आधिकारिक दस्तावेज, डॉक्यूमेंट्स और वेबसाइट के सरल और आसानी समझ में आने वाली अंग्रेजी भाषा का उपयोग करने की आवश्यकता होगी। यानी कि अधिकारियों को वेबसाइट पे अंग्रेजी को जो सरल भाषा का के रूप में उसको प्रयोग करने के संबंधित अधिनियम कहाँ पारित हुआ है? तो साथियों ये जो एक्ट पारित किया गया था न्यूजीलैंड की गवर्नमेंट के द्वारा किया गया था। यहाँ पे आप सही उत्तर क्या देखोगे? न्यूजीलैंड। हाँ, सही उत्तर होगा न्यूजीलैंड। देखो मैक्सिमम बच्चों के साथ प्रॉब्लम क्या था कि Current Affairs में जिन्होंने वन लाइनर अपनाया था, चूंकि BPSC पहले इस तरह के क्वेश्चंस नहीं पूछ रही थी, उनके साथ थोड़ी समस्याएं रही हैं, बट कोई नहीं, पेपर काफी अच्छा रहा है। और हमने पहले भी डिस्कस किया था कि कुछ ऐसे सवाल होंगे जो आपको स्किप करके चलना पड़ेगा ना, तो बहुत ही स्मार्ट तरीके से BPSC ने यहाँ पे पेपर देखा सेट किया है। आगे हमारे सामने सवाल है साथियों कि दुनिया का पहला पादप परागणकों जिन्हें टीलिया और मोडी डिमिट्स कहा जाता है, उसमें टिलियाडमिस जीवाश्म हाल ही में किस देश में पाए गए हैं? यह एक नया फॉसिल्स है जीवाश्म, इसकी प्राप्ति कहाँ पे हुई? कई खबरों में रहा था ये, काफी ये चर्चाओं में रहा था, काफी खबरों में था। और इसकी प्राप्ति कहाँ पे हुआ भाई? तो इसमें सबने सही उत्तर करना था, रूस में हुआ है। कहाँ पे इसमें सही आंसर करेंगे? तो इसमें सही उत्तर हमारा होगा रूस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हम लोग यहाँ पे करेक्ट कर रहे होंगे। हाँ चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे सामने है वह है कि सुर्खियां बटोरने वाली लिस्बन घोषणा, कौन सा घोषणा है साथियों? लिस्बन घोषणा, ये किसके संरक्षण से संबंधित है? पर्वतों के, महासागरों के, मीठे पानी या वायु के? तो लिस्बन घोषणा जो हुआ है यह संबंधित है महासागरों के संरक्षण से, समुद्र के संरक्षण से, ओशियन के संरक्षण से, यानी कि ऑप्शन नंबर हम लोग यहाँ पे करेंगे बी, ऑप्शन नंबर बी हमारा हो जाएगा समुद्र के संरक्षण से। ओके आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए कि निम्नलिखित में से कौन सा जानवर, अच्छा ये आपको History के क्वेश्चन है, सर कराएंगे थोड़ी देर में। यूनेस्को के धरोहर स्थलों की सूची में कौन शामिल नहीं? यहाँ पे इंडिया गेट होना चाहिए और ये शामिल नहीं है, बाकी सब तो शामिल है। कुतुब मीनार और लाल किला तो शामिल है, इसमें ये कर देंगे। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए कि बताओ, अच्छा इधर Polity के कुछ क्वेश्चन हैं, फिर हम लोग आगे देखेंगे Current Affairs. चलिए ऑल राइट, इसमें सबसे महंगी मुद्रा पूछा गया है, सबसे महंगी मुद्रा कौन सा है? अच्छा सवाल पूछे जाने के तरीके समझोगे, निम्नलिखित में से सबसे महंगी मुद्रा कौन सी है? ऑप्शन नंबर ए से लेकर के जितने भी ऑप्शन दिए इनमें से सबसे महंगी मुद्रा कौन सी है? तो सबसे महंगी मुद्रा ओवरऑल नहीं पूछा गया है, हाँ इनमें से कौन सी है? तो साथियों सबसे ज्यादा महंगा जो है वो पाउंड स्टर्लिंग है, हंड्रेड रुपीज प्लस इसमें आप देखोगे कन्वर्जन का रेट है, एक्सचेंज रेट होगा, तो हम लोग भी करेंगे। नेक्स्ट होगा बिहार ने किस वर्ष तक कार्बन उत्सर्जन को कम कर बिहार को प्रदूषण मुक्त करने का लक्ष्य रखा है? तो बिहार सरकार ने बिहार को प्रदूषण मुक्त करने का जो लक्ष्य रखा था साथियों वो 2024 तक, यानी कि अगले वर्ष तक है। और इसमें हम लोग सी करेंगे, सॉरी ए करेंगे सही आंसर, तो जिसने भी ए किया होगा सबका यहाँ पे सही हो जाएगा। हाँ बहुत अच्छा। और बैचेज के बारे में आप सबको न्यू बैच कब आएगा, न्यू बैच आप, आपको सारे अपडेट्स मिल जाएंगे, सभी लोग बिल्कुल अपडेटेड रहना। कम्युनिटी पोस्ट और टेलीग्राम चैनल जो हमारा है ऑफिशियल, वहाँ पे सारा जानकारी आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। और ऐप को डाउनलोड कर लेना kgs, वहीं से आपको पूरी जानकारी होगी। चलिए इसको भी सर ने डिस्कस कर दिया, गोवा तट। चलिए आगे फिर पूछा गया जी ट्वेंटी के सदस्य प्रतिनिधित्व करते हैं जी ट्वेंटी। साथियों जी ट्वेंटी पे हमने जित, जितने भी सेशंस लिए थे वहां पे हर जगह आपने देखा होगा कि जी ट्वेंटी से संबंधित सवालों में से जी ट्वेंटी यानी कि ग्रुप ऑफ ट्वेंटी, ये ग्लोबल जीडीपी जो हो साथियों उसमें ग्लोबल जीडीपी में जी ट्वेंटी के देशों का जो योगदान है उसमें वो 85% कंट्रीब्यूट करते हैं, पहला सही था। और दुनिया की जो जनसंख्या उसमें जी ट्वेंटी देशों का कंट्रीब्यूशन टू थर्ड का है, कितने का है भाई? टू थर्ड का, तो यहाँ पे हमारा थ्री भी सही है। वैश्विक व्यापार में 50% नहीं, यहाँ 75% हो जाता तो सही हो जाता। तो हम लोग ए और थ्री दोनों सही करेंगे, यहाँ पे केवल टू हमारा गलत हो जाएगा, यानी कि option number A absolutely correct है और हमारा केवल यहाँ पे दूसरा जो ऑप्शन था वो गलत हो जाएगा।
चलिए तो आ, काफी अच्छे सवाल हैं। रूस के वैगनर भाड़े के सैनिक समूह का मुखिया का नाम कौन क्या है? आ, ये मुखिया अभी हाल ही में एक प्लेन क्रैश हुआ जिसमें इनकी डेथ हो गई थी और खासा चर्चा में भी था ना, खासा ये चर्चा में भी थे। तो इसमें सही हम लोग क्या देखेंगे, <laughs> जो जिनका अभी प्लान क्रैश हुआ था और उनका डेथ हुआ था भाई एवेगनी प्रेगजिन, क्या नाम है इनका? एवेगनी प्रेगजिन, आने के ऑप्शन नंबर ये यहाँ पे हम लोग सही कर रहे होंगे। चलो काफी अच्छा पेपर इधर रहा है, क्वेश्चंस काफी अच्छे पूछे गए थे। Global gender gap index, global gender gap index को ये रिपोर्ट कौन प्रकाशित करता है? आमतौर पर रिपोर्ट सबने देखते हैं, लेकिन प्रकाशन करने वाली संस्थाओं की अगर बात करते हैं तो इसमें डब्ल्यू ई एफ हो जाएगा। साथियों ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स कौन प्रकाशित करेगा? यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा यह रिपोर्ट को प्रकाशित किया जाता है और यहाँ पे हम लोग सही आंसर कर रहे होंगे ऑब्वियसली बी। तो इस जानकारी को भी आप रखोगे, वेरी गुड। चलिए अब एक और सवाल था कि यूनाइटेड किंगडम की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के बारे में कथनों पे विचार करिए। देखो ये सब सवाल ऑब्वियसली ऐसे बड़े इवेंट से बड़ी घटनाएं हैं जिसपे जो चीजें चर्चा में रहती है वहां से संबंधित प्रश्न है। तो महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के बारे में क्या जानकारी थी? साथियों दो जानकारी थी कि लंबे समय तक इन्होंने शासन किया, लगभग सत्तर वर्षों तक इन्होंने शासन किया है और इनका डेथ हुआ है 96 ईयर्स ओल्ड थी, छियानवे वर्ष के उम्र में इनका निधन हुआ है। तो इसमें हम लोग सही उत्तर जो करेंगे वो होगा डी। एलिजाबेथ द्वितीय का कब हुआ है भाई? तो इसमें हम लोग डी करेंगे और आप यहाँ से इसे देख लिए हैं। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। तो यहाँ पे देखेंगे ऑप्शन नंबर हम लोग क्या करेंगे, डी होगा। हाँ डी होगा। और आगे फिर से सवाल था कि गुजरात में आयोजित Defence एक्सपो 2022, देखो पुराना सवाल है अक्टूबर नवंबर के आसपास का, कि आ, आ, इसका थीम क्या था, इसका विषय क्या था। तो साथियों इसका थीम जो रखा गया था इसमें से सही उत्तर हमारा होगा गौरव का मार्ग, वे ऑफ प्राइड। हाँ क्या होगा इसमें? गौरव का मार्ग होगा, ऑप्शन नंबर ए हम लोग यहाँ पे करेक्ट कर रहे होंगे। हाँ बिल्कुल। और यह भी आयोजन चर्चा में था क्योंकि पोस्टपोन्ड हुआ था जिस कारण से, तो इसमें हम लोग इसको यहाँ पे सही करेंगे। हाँ ऑलराइट, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। सर आ, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई। अगला सवाल होगा कि बताओ थांडी ग्यूट महोत्सव, ये आ, थोड़ा इंटरनेशनल Current Affairs का सेक्शन कहीं ना कहीं है कि थांडी ग्यूट महोत्सव तीन दिवसीय उत्सव किस देश में मनाया जाता है? तो साथियों म्यांमार में यह उत्सव है, Burma Myanmar, option number C यहाँ पे हमें करेक्ट करना था। इसका उत्सव कहाँ पे होता है भाई? तो म्यांमार ऑब्वियसली, और तीन दिवसीय यह उत्सव है। 90 प्लस वाले सभी लोग कमेंट करो, अभी सर्वे भी स्टार्ट कर चुके हैं आप लोग, कोई नहीं। आगे सवाल है साथियों, व्हाइट हाउस के बारे में सही जानकारी क्या है? व्हाइट हाउस दुनिया का सबसे ताकतवर हाउस भाई, जहाँ पे यूएस के राष्ट्रपति का वो कार्यालय भी है, साथ ही साथ वहाँ का निवास स्थल है। एक नवंबर अठारह सौ ईस्वी में जॉन एडम्स जो थे उसमें निवास करने वाले पहले राष्ट्रपति थे और वो लोकतंत्र का भी प्रतीक है। और ये लोकतंत्र का प्रतीक कब कब था, ये स्टेटमेंट आया था जब उस पर अटैक हुए थे तो उस दौरान। हाँ, तो इसमें हम लोग देखेंगे सही। और ये पता जो होगा साथियों पेनिसिल्वेनिया एवेन्यू, यहाँ पे 1800 नहीं होना चाहिए था, यहाँ पे 1600 होना चाहिए था, तो ये सही होता। तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि ये टू थ्री और फोर हमारा एब्सोल्युटली करेक्ट है, यानी कि सी हम लोग यहाँ पे राइट आंसर करेंगे। हाँ, सी हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा 148 में। चलो आगे फिर से क्वेश्चन है। अच्छा सर ने करा दिया है नेट मीटरिंग के लिए। ओके चलिए, तो Current Affairs में ओवरऑल जितना BPSC हर साल पूछ रही थी 25 क्वेश्चंस के आसपास, लेवल थोड़े से काफ़ी ठीक था इस बार, और लेवल ठीक था, नेगेटिव मार्किंग था, तो जाहिर सी बात है हर सवाल के पीछे हमें अपना एफर्ट्स नहीं लगाना था, कुछ प्रश्नों को आप स्किप भी करके चलते तो हो जाता। सर अब आगे का जो एनालिसिस है सर करेंगे। सर History बच गया, हाँ बस आप इतिहास रच दीजिए सर। <laughs> बिल्कुल।
थैंक यू सर. अब History बता दें बाबू, पैंतीस से छत्तीस क्वेश्चन History से आए हैं। कितने नंबर से क्वेश्चन है, थोड़ा क्वेश्चन अरेंजमेंट में हो सकता है आगे पीछे आपको जो एग्जाम में जो सेट मिला हो, हम लोग के पास जो है वो अलग हो। History हम इसमें है, हम लोग के पास एक, एक से लेके एक सौ एक से लेके बीस तक केवल History है, तो हम क्वेश्चन लगा लेते हैं वन से लेके एक से लेके बीस तक History है। चलिए History देखते हैं। History का क्वेश्चन एकदम बढ़िया आया था। आजा भैया, थक गया लगता है ये भी। History वाला क्वेश्चन रेडी, कोई दिक्कत नहीं ना सर? आरएएस का कब आएगा? बिल्कुल आएगा बबुआ, आरएएस का UPPCS आ गया, अब आरएएस की नंबर है यहाँ पे, बढ़िया बेहतरीन ढंग से स्टार्ट किया जाए हम लोग। देखिए History के क्वेश्चन देखिए, History लगभग पैंतीस छत्तीस क्वेश्चन पूछता है, पूछा हुआ था इस बार, सब ठीक से दिख रहा है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और यहाँ पे क्या करना है, सही देखना है। क्या देखना है बाबू, सही करना है। यहाँ पे उपमहाद्वीप में बारूद, भारत में बाबर के आगमन से, यानी भारत में जब बाबर आया तो क्या क्या लेके आया, उपमहाद्वीप में बारूद का आगमन। देखिए भारत में उपमहाद्वीप में बारूद ना, इससे बाबर से पहले दक्षिण भारत में प्रयोग हो गया था कृष्ण देवराय के समय। तो बाबर कोई इकलौता नहीं थे, वो भारत में भले आके यहाँ से प्रयोग किए थे बारूद के प्रयोग में यहाँ पे। तो बाबर जो है ये कोई जरूरी नहीं है कि यहाँ पे उपमहाद्वीप में उसका प्रयोग। अब दूसरा देखते हैं, क्षेत्र की वास्तु, क्षेत्र की वास्तुकला में मेहराब और गुंबद का परिचय। देखिए मेहराब और गुंबद सबसे पहले इल्तुतमिश लेके चला आया था, तो सबसे पहले इल्तुतमिश, तो बारूद नीचे कृष्ण देवराय के समय प्रयोग हो ही रहा था, उत्तर भारत में इसने प्रयोग किया था यहाँ पर। तो ये तो दोनों गए यहाँ पे। प्रदेश में तैमूरी राजवंश की स्थापना, बिल्कुल इसने तैमूरी राजवंश की स्थापना कर दिया था। युद्ध में तोपों का प्रयोग कर दिया था, तोप का प्रयोग इसने पहली बार किया था। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो इसमें कौन सा होना चाहिए आप लोग का?
कौन सा इसमें सही है? तो देखिए तीन और चार, कौन सा सही हो गया? तीन और चार। आगे बढ़ जाते हैं, तीन चार इसमें सही है। अगला, निम्नलिखित में से किस बंदरगाह को मुगल काल में काबुल मक्का यानी मक्का के लिए प्रयोग किया जाता है? सूरत बंदरगाह, गुजरात के सूरत बंदरगाह। और यहीं से जब गुजरात अभियान किया था अकबर ने, तो यहाँ उसने सबसे पहले क्या देखा था? समुद्र का दर्शन किया था, तो सूरत बंदरगाह का प्रयोग किया जाता था। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा होगा? ए, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन कहता है अष्ट प्रधान। देखिए अष्ट प्रधान छत्रपति शिवाजी के आठ मंत्री होते थे। शिवाजी, छत्रपति शिवाजी महाराज जो थे उनके आठ मंत्रियों को अष्ट प्रधान कहा जाता था। तो यहाँ हो गए मराठा प्रशासन के। लेकिन अगर वही कह देगा अष्ट दिग्गज, तो विजयनगर काल में आठ जो तेलुगु भाषा थे ना, तेलुगु भाषा, तो तेलुगु भाषा के जो आठ विद्वान थे उनको कहा जाता था अष्ट दिग्गज। तो ये अष्ट प्रधान नहीं कर रहा है ना, अष्ट दिग्गज नहीं कर रहा है। और अगर कृष्ण भक्ति की बात करेंगे तो वहां अष्ट छाप, तो कृष्ण भक्ति के आठ विद्वान को अष्ट छाप, विजयनगर के प्रशासन तेलुगु भाषा वाले को अष्ट दिग्गज, और यहाँ अष्ट प्रधान कर रहा है तो मराठा प्रशासन। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? बी। बढ़िया है, आप लोग बना लिए, सब पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है आप लोग को। आगे बढ़े, सारा क्वेश्चन पढ़ाया हुआ है। अभी भी B R S S C भी आ गया, दरोगा भी आ गया, दोनों का वैकेंसी आ गया। आप लोग दोनों में एग्जाम दीजिएगा, एकदम बेहतरीन आएगा आप लोग का यहाँ पे। अगला कर रहा है बोधिसत्व पद्मपाणि किसकी पेंटिंग है? ये महात्मा बुद्ध की करुणा को दर्शाता है। महात्मा बुद्ध कितने करुणा वाले थे, कितनी दयावान थे, तो वो चित्र को दिखाया गया था महात्मा बुद्ध के। और ये चित्र महाराष्ट्र के अजंता की पहाड़ियों को काट के गुप्त काल में बनाए गए थे। तो काल पूछ रहा है या क्या पूछ रहा है? बाघ की गुफाएं ये मध्य प्रदेश में है, ये तो होगा नहीं। अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र में है, यहाँ पर बाघ की गुफाएं भी गुप्त काल में बनाई गई थी और अजंता की गुफाएं भी गुप्त काल में बनाई गई थी। तो इसमें कौन सा हो जाएगा? अजंता। किस चीज को दिखाता है? तो करुणा को दर्शाता है, महात्मा बुद्ध की करुणा को दर्शाता है। ऑप्शन कौन सा होना चाहिए? बी। आगे बढ़ जाए, ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए। बार बार हमको आदत है यहां से पेज चेंज करने की। अगला, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फाहियान एक चीनी तीर्थयात्री था, यहां तक तो सही है, जो हर्षवर्धन हर्ष के शासनकाल के दौरान आया था, गलत है। ये हर्ष के शासनकाल में नहीं आया था, ये चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था, हर्ष के काल में नहीं आया था, तो ये गलत है। ये किसके काल में आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय। इसके यात्रा विवरण फो क्यू की है, फो क्यू की है। ह्वेनसांग एक चीनी विद्वान था, ठीक है, बौद्ध भिक्षुक था, जिसने चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था, गलत है। ये ससुर आया था हर्षवर्धन के काल में, ये पलट दिया है बस, ये दोनों गलत है। हर्ष ह्वेनसांग को नीति पंडित कहा जाता है, यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है। इसने महामोक्ष परिषद जो प्रयागराज में होता था उसकी अध्यक्षता कर दिया था, जिस कारण हर्षवर्धन का ब्राह्मणों ने विरोध कर दिया था। तो दोनों गलत है, हालांकि बस शासक उल्टा कर दिया है। तो कह रहा है इनमें से कौन सा सही है? भैया कोई सही नहीं है, इनमें से कोई सही नहीं है, ये वाला कोई सही नहीं है इसमें, ठीक है, लगा दिए थे डी, वेरी गुड सर। लग रहा है ये बिहार SSC, हाँ बहुत ईजी क्वेश्चन है भाई, जब आप पढ़ के जाएंगे तो इजी लगने लगेगा, यहाँ पे मेंस में लग जाएंगे।
चलिए आगे देखते हैं। अरे इसी चक्कर में हम लोग तीन महीना से बिजी थे इसी को पढ़ाने में। चरक क्या थे भैया? तो चरक थे एक डॉक्टर थे। चरक क्या थे? डॉक्टर थे यहाँ पे। ब्रह्मगुप्त गणित गणितज्ञ थे, वराहमिहिर ज्योतिष शास्त्र के थे, विशाखदत्त मुद्रा रक्षक नाटक के लेखक थे। तो ऐसे खटिया की तरह बीन दीजिएगा, एक का दो होगा तो इसमें कहाँ होगा, लगा लीजिएगा यहाँ पे एक का दो, ये देख लीजिए एक का दो, दो का एक, तीन का चार, ये यही होना चाहिए। यहाँ हम लगा दिए, ये हो गया आपको आंसर लगा लेंगे लोग। आगे बढ़ जाए। अगला कह रहा है इनमें से किसे भारत में फारसी त्योहार का, फारसी त्योहार नौरोज का शुरुआत बलबन, बलबन ईरान का था और बलबन कहाँ का था? ईरान का था। और इसने ईरानी परंपरा को भारत में बहुत जोर शोर से लागू किया। इसने सजदा परंपरा को लाया, पैर चूमने वाली पैबोस पद्धति को लाया, भारत में ईरानी परंपरा नौरोज को लाया। इसका विरोध करते थे चालीसा दल, इसने चालीसा दल को समाप्त कर दिया। इसने राजा के राजत्व सिद्धांत को लागू किया, रक्त और लौह की नीति बलबन ने चालू किया। इसे उलूग खान कहा जाता है। बलबन के समय जब मंगोल आक्रमण हुआ था तो बलबन उस मंगोल आक्रमण को हरा दिया था, लेकिन बलबन का बेटा उस मंगोल युद्ध में मारा गया था, जिस वजह से वो टेंशन में रहता था और पुत्र वियोग में बलबन की मृत्यु हो जाती है। तो सजदा और पैबोस पद्धति बलबन ने चालू किया था। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा होगा? बी, बिहार वाला बी। अगला, नाथपंथी सिद्ध योगी के भक्ति किस क्षेत्र में थे? तो देखिए ये उत्तर भारत में आपको मिलेंगे। गोरखपुर में आप देखेंगे महंत नाथ, नाथ पद्धति गोरखपुर के पास में बहुत मिलेगी उत्तर भारत, महंत नाथ, जिसमें सबसे प्रमुख आपको उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। तो नाथ परंपरा वगैरह ये उत्तर भारत में थे, योगी नाथ, ये देखेंगे उत्तर प्रदेश के तो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ। लोग उनको इसे बुलडोजर परंपरा को तो काफी मतलब जो भी क्राइम व्राइम करता है तो जैसे बुलडोजर भेज देते हैं, तो वो नाथ परंपरा वाले थे। समझ में आ गया? उत्तर भारत। दक्षिण भारत में क्या थे? दक्षिण भारत में नयनार संत, नयनार संत, नयनार संत जो थे दक्षिण भारत में थे यहाँ पर। अगला question, Wood dispatch, Wood Wood एक कमीशन बैठी गई थी जिसका नाम था वुड डिस्पैच कमीशन, ये बैठी गई थी डलहौजी के समय में यहाँ पे। तो वुड के अठारह सौ चौवन के प्रेषण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ठीक है, इसमें विचार में सही पता करना है, विचार में क्या पता करना है? सही। इसे उच्च उच्च अध्ययन के लिए शिक्षा के माध्यम के रूप में अंग्रेजी कर दिया था, सही है। इसे अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहता है, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहता है, ये सही है। इसमें महिला शिक्षा एवं व्यवसायिक प्रश्न को जोड़ दिया गया था, बिल्कुल सही है। तो इसमें कौन सही होगा? दोनों, एक और दो, दोनों सही हो जाएगा। ऑप्शन कौन सा हो गया भाई? बी। अब देख लीजिएगा, हम यहाँ लगा दिए हैं, कभी क्या होता है ना कि इसको देखने में आगे पीछे हो जाता है तो लग जाएगा, तो आप समझ जाइएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है दस नंबर, मैथिली भाषा के विकास निम्नलिखित में से किस शासनकाल के दौरान हुआ था? देखिए मैथिली भाषा का शुरुआत जो होता बिहार के उत्तरी भाग में हुआ था, मिथिलांचल एरिया में। मैथिली भाषा के बारे में कहा जाता है कि इतनी प्यारी भाषा है कि लोग मैथिली में गरीबों करेगा तो आपको अच्छा लगेगा। मतलब ये नहीं कि आप मैथिली जानते हो तो गरिया दो किसी को, लेकिन मैथिली बहुत ही प्यारी भाषा है। तो मैथिली भाषा यहाँ थी। तो इस एरिया में ना जो कर्नाट वंश था, तो कर्नाट वंश पाल वंश से ही टूटा था। और आपको पता है पाल वंश की भाषा क्या थी? बंगाली थी। तो पाल वंश से टूटा था कर्नाट वंश, कर्नाट वंश यहाँ से टूटा था यहाँ पे, लेकिन ये टूटा था आपकी दसवीं सदी में। और तेरहवीं सदी में जो थी आइनियार वंश, इसने मैथिली क्षेत्र में मैथिली साहित्य का शुरुआत किया तेरहवीं सदी से। तेरहवीं सदी से इसने चालू किया था आइनिवार वंश। समझ में आ गया कि नहीं? तो इसमें कौन सा होगा? ए। कर्नाट वंश जो था ना वो पाल के ही सामंत थे, हालांकि उनका भी शासन मिथिला ही था, लेकिन वो पाल के सामंत थे, जिस वजह से उनकी भाषा में थोड़ा बहुत पाल वाली चीज आती थी जो बंगाल के क्षेत्र में थे। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? ए। अगला, आरंभिक वैदिक काल के दौरान कौन सा शहर प्राचीन मगध साम्राज्य की राजधानी रही थी? तो देखिए पहली बात ये क्वेश्चन तो नाश दिया BPSC ने, सुनो क्या से ध्यान से, अजब का पूछ रहा है यहाँ पे क्वेश्चन। देखिए वैदिक काल जब समाप्त हुआ था, यही क्वेश्चन BPSC में यही चीज थोड़ा सा खराब लगता है। वैदिक काल, वैदिक काल आपको पढ़ा चुका गया है, 1500 से लेके चालू होता है, 1500 ईसा पूर्व से लेके और छठी शताब्दी ईसा पूर्व तक चलता है वैदिक काल, ठीक है। तो ये वैदिक काल, जब ये वैदिक काल समाप्त होता है, हालांकि इसको भी दो भाग में बांटा गया, ऋग वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। तो इसको दो भाग में जब आप बांटते हैं तो इसका शुरुआती जब आता है 1500 ईसा पूर्व से लेके 1000 ईसा पूर्व, 1500 ईसा पूर्व से ले, देखिए क्वेश्चन पे फिर कोनो केस उस मत हो जाए, 1500 ईसा पूर्व से ये चालू होता है और लगभग 1000 ईसा पूर्व तक ये चलता है। इसे कहते हैं प्रारंभिक वैदिक काल। और उत्तर वैदिक काल जो होता है वो 1000 ईसा पूर्व से चालू होता है और छठी शताब्दी ईसा पूर्व तक चलता है। तो ये हो गया आपका वैदिक काल। जब तक वैदिक काल रहता है तब तक मगध की स्थापना नहीं होती है। इसके बाद चालू होता है महाजनपद, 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 महाजनपद का काल होता है। और इस महाजनपद में 16 महाजनपद की चर्चा होती है और 16 महाजनपद में सबसे प्रमुख होता है मगध महाजनपद। और मगध महाजनपद की प्रारंभिक राजधानी राजगीर होती थी। क्या होती थी? राजगिरी या राजगीर। बाद में इसे पाटलिपुत्र बनाया गया, पाटलिपुत्र। तो इस हिसाब से तो मगध की प्रारंभिक राजधानी राजगीर तो ठीक है, इस हिसाब से राजगीर ठीक है, लेकिन क्या पूछ रहा है प्रारंभिक वैदिक काल में? अरे भैया प्रारंभिक वैदिक काल 1500 ईसा पूर्व था, उस समय मगध था ही नहीं। प्रारंभिक वैदिक काल में मगध कहाँ था वहां पे? उस समय तो गविष्टि या ये सब क्या व्यवस्था था। लेकिन आंसर इसमें कौन सा हो जाएगा? राजगीर। वो ठीक है, चलिए भैया राजगीर, लेकिन आई कौन चीज नौटंकी कर दिए हैं इसमें वैदिक काल। वैदिक काल है 1500 साल पहले चल रहा है, मगध इधर चल रहा है। हम हाँफ गए क्या जी? बूढ़ा हो गए हम लग रहा है, नहीं एक के सांस में बोल दिए। <laughs> समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? किसी को दिक्कत? तो आंसर आ जाना अलग बात है, आंसर तो आइबे करेगा यहाँ पे, ऐसे कैसे हो जाएगा आंसर? पूछेंगे कहाँ से यहाँ पर आंसर? जीएस के मास्टर से जीएस पूछेंगे लोग।
चलिए, तो इसमें कौन सा होगा? राजगीर, राजगिरी बिंबिसार के समय राजगीर होती थी। अजात शत्रु ने किलाबंदी करा दिया था। कालाशोक के समय बाद में यहाँ उदयन आया तो पाटली पाटली ग्राम के जगह एक सैनिक छावनी बनाया, उसके बाद उसमें सैनिक विकास किया, फिर लेके चले गए लोग कहाँ पे, राजधानी बदलती रही थी, वैशाली रही थी, ये रही थी, लेकिन इसमें राजगिरी हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये नहीं पूछना चाहिए था, ये शब्द का प्रयोग नहीं करना चाहिए था, हमारे बच्चों को दिक्कत हो जाता और लड़कों को दिक्कत होगा मतलब khan sir को दिक्कत होगा। चलिए वर्नाकुलर एक्ट, देखिए वर्नाकुलर एक्ट ससुरा लॉर्ड लिटन ने लाया था, बहुत खचरा आदमी था लॉर्ड लिटन, एकदम बैल था। इस ससुरे ने भारतीय प्रेस को सोचा बर्बाद कर दे, आर्म्स एक्ट लाया ससुरा, कहा हथियार रखने के लिए लाइसेंस चाहिए, और UPSC का आयु जो था ना एज, उसको घटा दिया ससुरा यहाँ पे, बहुत खचरा था लॉर्ड लिटन, समझ आ गया कि नहीं आ गया? तो देखिए इसे लॉर्ड लिटन के वर्नाकुलर वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाया गया था, कहा गया था कि आपको अंग्रेजी में अखबार छापना है तो जो मन छापिए, लेकिन अगर भारत के किसी भी भाषा में छापना चाहते हैं, हिंदी, बंगाली, इस जो भी है, तो आपको उससे पहले अप्रूवल लेना पड़ेगा। तो यही लाया था। तो कहता इसे लॉर्ड लिटन द्वारा लाया गया था, बिल्कुल सही है, 1878 में लाया गया था। इसे गैंगिंग अधिनियम भी कहा गया था, हाँ गला घोटने वाला अधिनियम था ये, प्रेस का गला दबाने वाला अधिनियम भी कहा जाता है इसे। किसे? वर्नाकुलर एक्ट का। इसे लॉर्ड रिपन ने समाप्त कर दिया था, बिल्कुल सही है, लॉर्ड रिपन ने इसे समाप्त किया था। लॉर्ड रिपन बहुत अच्छा था, लॉर्ड रिपन को भारत का उद्धारक कहा है किसने? तो फ्लोरेंस नाइटिंगल ने। तो ये सब सही है, 1878 में आया था। एक दो तीन चार सब सही है, एक दो सब सही है, लो हो गया ऑप्शन नंबर सी। जिंदगी में पहली बार आपको लाइव पढ़ रहे हैं, अरे एप्लीकेशन में आज इतना ना बैठ गया है, नहीं तो हम तो लाइव ही पढ़ाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। लॉर्ड मेयो अठारह सौ लॉर्ड मेयो एक अफगानी ने इसकी हत्या कर दी थी अंडमान निकोबार में। ये लॉर्ड मेयो पहली जनगणना चालू किया। अठारह सौ सत्तर के संकल्प के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है? लॉर्ड मेयो बहुत बेहतरीन आदमी था, राज्यों को केंद्र के बीच में अच्छा संबंध स्थापित हो सके, जनगणना हो के संसाधनों का अच्छा से बंटवारा हो सके, ये सारा काम लॉर्ड मेयो ने किया था। हालांकि लॉर्ड मेयो ज्यादा दिन जी नहीं पाया, एगो अफगान नाम का एगो अफगानी पठान ने अंडमान निकोबार में मार दिया, इनकी हत्या कर दिया। केंद्र और प्रांत के वित्तीय विभागों में वित्तीय को विभाजित करने वाला पहला कदम था, बिल्कुल सही है। और जनगणना के आधार पर वित्त का विभाजन था कि जिसकी जनगणना ज्यादा रहेगी उसको दिया जाएगा, हालांकि जनगणना पूरी नहीं हो पाई। प्रांतीय सरकारों को कुछ सेवाएं प्रसार प्रसारित करने का अधिकार दिया गया, बिल्कुल सही था। राज्यों को कुछ छूट दी गई थी, ये बहुत अच्छा था, राज्यों को छूट देना चाहता था यहाँ पे, ताकि राज्यों में विवाद अवेलेबल ना हो सके। इसके मौजूदा असमानताओं को सुधारने का प्रयास किया था, लेकिन मरा गए थे, सही है। इसने प्रांत के वास्तविक आवश्यकताओं को ध्यान केंद्रित किया था, बिल्कुल सही है। मेयो ने बहुत अच्छा, मेयो और रिपन दोनों अच्छे थे। मेयो जो था ये भी अच्छा था और रिपन जो था ये भी ठीक ठाक था। इसने पूर्ण जनगणना कराया, इसने अधूरी जनगणना कराया, तो अधूरी जनगणना इसने, इसने पूर्ण जनगणना कराया, तो इसमें कौन सही है? सब।
अगला, राजनीति के प्रारंभिक पुस्तक नीतिसार, नीतिसार किसकी है? कादम। किसकी है? कदम्बक। आगे बढ़े, कामंद। किसी को दिक्कत? ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? बी। चरक तो वो थे, क्या नाम है, चिकित्सा शास्त्र के थे, चरक संहिता। कौटिल्य की पुस्तक का नाम क्या है भैया? अर्थशास्त्र यहाँ पर। तो ये हो गया कौन सा? कामंदक हो गया। अगला, फतुहाते आलमगीरी, ये क्वेश्चन सही से टाइप नहीं हुआ जी, अच्छा फोटो खींचने के चक्कर में हो गया यहाँ पे, हम इसका आंसर बहुत जल्दी दे दिया जाएगा, ठीक है। आगे बढ़े तो कर फतुहाते आलमगीरी किसके द्वारा लिखी गई थी? ईश्वरदास नागर, ईश्वरदास नागर, फतुहाते आलमगीरी, आलमगीरी और औरंगजेब के बारे में कहा जाता है। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? सी। अगला क्वेश्चन, चीनी स्रोत के अनुसार, ये फालतू चीज है, चीनी स्रोत के अनुसार, ये गोली मारो कोनो स्रोत में मिली उससे हमको क्या मतलब। श्रीलंका के शासक मेघवर्मन ने गया में बौद्ध मंदिर बनाने के लिए अनुमति के लिए निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक के पास भेजा था? तो लिच्छवी दौहित्र समुद्रगुप्त के बारे में भेजा था और समुद्रगुप्त ने इसे मान्यता भी दे दिया था। समुद्रगुप्त ने उत्तर भारत के राज्यों को जीत के अपने में मिला लिया और दक्षिण भारत के नौ राज्यों को क्या किया, यहाँ पे एक दर्जन राज्यों को अपने साम्राज्य के अधीन मिला लिया, इसलिए इसे धरणी बंद कहा जाता था। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहते हैं। इसके बारे में कहा जाता था कि इसका घोड़ा तीन समुद्र का पानी पीता था। इसने श्रीलंका के शासक को अनुमति दिया कि आप अपने सरकारी धन से गया में आके एक बौद्ध मंदिर का निर्माण करा सकते हैं। समुद्रगुप्त था, ऑप्शन नंबर बी, बिहार वाला बी। इसकी मम्मी बिहार की लिच्छवी की रहने वाली थी, इसलिए इसको लिच्छवी का नाती कहता था, लिच्छवी दौहित्र कहता था समुद्रगुप्त, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्या कह रहा है जी, एकदम धुंधला छप गया। कब बिहार पहली बार ब्रिटिश प्रांत बार ब्रिटिश शासित भारत के तहत बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग हुआ? बंगाल से अलग हुआ 1912 में, हालांकि घोषणा 1911 में हुई थी। बंगाल से अलग हो गया बिहार 1912 में, और बिहार से उड़ीसा को अलग कर दिया गया 1936 में, उड़ीसा को तोड़ दिया गया 1936 में, और सन 2000 को क्या तोड़ दिया गया? झारखंड तोड़ दिया गया। तो इस बिहार के टुकड़े हजार हुए, कोई यहाँ गिरा कोई वहां गिरा। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? इस बिहार के टुकड़े हजार हुए, कोई उड़ीसा बना कोई झारखंड बना, और हम लोग बाढ़ में डूब गए यहाँ पे। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? यहाँ पे किसी को दिक्कत? हम अमिताभ बच्चन साहब को बोले हैं कि कभी आइए बिहार में लिट्टी चोखा खिलाएंगे, देखिए आते हैं तो उनको खिलाएंगे लिट्टी चोखा। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? फिर भी कोई दिक्कत नहीं, हम बिहार वाले हैं, रगड़ा थुरा कुचा के जैसे भी रह जाते हैं फिर से झाड़ झूड़ के खड़ा हो जाते हैं, ठीक है। अब आप लोग आगे जाइए, बिहार को आगे लेके जाइएगा। तो पहली बार 1912 में हुआ था, बंगाल से बिहार टूटा और बिहार से उड़ीसा टूटा 36 में, 2000 में झारखंड टूट गया।
अगला, भारतीय कला में स्तूप, चैत्य तथा विहार बौद्ध धर्म के लिए है। स्तूप, चैत्य तथा विहार ये किसके लिए है? बौद्ध धर्म के लिए। किसके लिए? बौद्ध धर्म के लिए। दरोगा का भी बैच आएगा जी फिर से, वो वाला भी बैच है, फिर से भी आएगा दरोगा का। सुपर फास्ट, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? सर मेरा पंचानवे सही हो गया है, बिल्कुल सही है। तब नब नाइन्टी के राउंड फिगर आपका कट ऑफ रहने वाला है। भारतीय हस्तशिल्प के संदर्भ में बिहार के सुजनी, अरे कपड़ा होता है बिस्तर, सुजनी सिलाई, धातु, धातु का बिस्तर होता है जी, नहीं होगा यहाँ पे। एक प्रकार की कढ़ाई है सुजनी, बिस्तर उस्तर पे कढ़ाई होती है। आप लोग देहात वगैरह में देखेंगे तो लोग सुजनी ओढ़ लेता है लोग, तो सुजनी एक प्रकार की क्या होती है? कढ़ाई होती है, कढ़ाई बड़ा बढ़िया कढ़ाई उसमें बनाया जाता है। अपना अलग अलग पसंद हो, मिट्टी का बर्तन होता नहीं। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? बी, बिहार वाला बी। अगला, बिहार के विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्या लिए विचार करना है भैया? तो इसमें से कौन सा गलत है, विचार काहे करना है? तो इसमें से ये बताना है कि गलत कौन है। थोड़ा सा धुंधला हो गया है, आप लोग थोड़ा काम चला। गलत कौन है? इस विश्वविद्यालय विक्रमशिला विश्वविद्यालय यह बिहार के वर्तमान बांका में है, गलत है। भागलपुर में है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय भागलपुर में है, तो ये गलत है। ये क्या है? गलत है। इसकी स्थापना पाल वंश के शासक गोपाल ने की, गलत है। इसकी स्थापना धर्मपाल ने किया था। गोपाल ने तो ओदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किया था, इन्होंने ओदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना किया, ये गलत है। बौद्ध धर्म का ब्रजयान संप्रदाय की यहाँ फलीभूत था, बिल्कुल सही है। यह खगोल विज्ञान तर्क कानून की शिक्षा देता था, सही है। तो इसमें हमें सही वाला नहीं बताना है, बताना है कि गलत कौन है। तो पहिल को गलत है, दूसर को गलत है। अब बताना भी यही वाला है कि गलत कौन सा है, तो पहिल को गलत है, दूसर को गलत है, तो यही वाला बताना था, यही वाला हो गया option number A. Any problem? किसी को दिक्कत नहीं? सर सत्तरवीं BPSC का पूरा क्लास, अरे गधा कहीं का, सत्तरवीं BPSC अभी है जी, जून में है। सत्तरवीं BPSC अभी काहे लिए परेशान है आप लोग? तो अभी उनसठ, ये धन्य प्रभु तुम लोग, सत्तरवीं BPSC का क्लास, सत्तरवीं BPSC था तो सत्तरवीं वालों को भी छुट्टी दिया गया ना कि जो उसमें जाके एग्जाम दे सकें। आगे देखते हैं। अब ये से ये क्या खत्म हो गया क्या? ना ना, एक से लेके बीस तक था, उसके बाद छियासठ से अस्सी तक है, छियासठ से अस्सी तक है। तो हम लोग छियासठ नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। ये सारा क्वेश्चन हो गया है छियासठ नंबर क्वेश्चन पे। Any problem, any problem to anyone? छियासठ से लेके अस्सी तक, छियासठ से ले आ गया, ये रहा। चलिए छियासठ से अस्सी तक। सर आप सत्तरवीं में होगा बाबू, पहले उन्नत, अरे यार तुम लोग भी गजब बात करता है। सत्तरवीं एकदम लेंगे हम यहाँ पे। चलिए उन्नीस सौ सैंतीस से 38 के दौरान बिहार में बकास्त आंदोलन किसके द्वारा आयोजित हुआ? स्वामी सहजानंद सरस्वती। प्रांतीय किसान सभा के संस्थापक स्वामी सहजानंद सरस्वती थे। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? बी। इनका नाम कई क्वेश्चन में आता है, ऐसा होगा नहीं करता है BPSC का क्वेश्चन और स्वामी सहजानंद सरस्वती से ना पूछे, पूछबे करता है। निम्नलिखित स्वतंत्रता संग्राम के दौरान कौन घटनाओं पर विचार कीजिए। काहे विचार करें भैया इन लोग पे? तो ऊपर दी गई घटनाओं का निम्नलिखित में से कालक्रम, अच्छा कालक्रम तो विचार मत कीजिए, लिखते जाइए कब कौन हुआ था। होम रूल 1916 एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक आयरलैंड से प्रेरित था, हालांकि अंग्रेजों ने दबा दिया। सूरत विभाजन, कांग्रेस का सूरत विभाजन 1907 में हुआ था, हालांकि इसे जस्ट पहले कांग्रेस कर्जन ने कहा था कि कांग्रेस अपनी अंतिम सांस ले रही है और मैं चाहता हूं इसे मृत देख सकूं। खेड़ा सत्याग्रह 1918 में हुआ था, महात्मा गांधी ने अहमदाबाद के पास एक जगह है खेड़ा, वहां पे किया था। मार्ले मिंटो सुधार, मुसलमानों को अलग क्षेत्र दे दिया गया, 1909 में दिया गया था, हालांकि मिंटो को भारत में सांप्रदायिकता का जनक कहा जाता है। मार्ले मिंटो सुधार, अब सुधार लीजिए भैया, कालक्रम में बनाइए। सबसे पहले तो इसमें हो जाएगा दो नंबर, सबसे पहले होगा दो नंबर वाला, उसके बाद 1909 होगा चार नंबर वाला हो जाएगा, 1900 फिर 16 होगा और फिर उसके बाद 1918 हो जाएगा। 1918 तीन नंबर, दो चार एक तीन, कौन है? दो चार एक तीन, यही लग रहा है, लगा लीजिए ऑप्शन नंबर ए। अरे बनाओ बाबू, हम लोग का आँखिया उतना नहीं ना काम कर रहा है। बिहार SSC का टेस्ट चालू कर, एकदम टेस्ट चालू कर देंगे। तीन अक्टूबर को फाउंडेशन आ रहा है इसका मैप का। एनी प्रॉब्लम? ये इतना आसान आसान क्वेश्चन BPSC में। देखो अगला क्वेश्चन कर रहा है लॉर्ड लिटन, यार खचरा है, लिटनवा बहुत खचरा था। रिपन अच्छा था, रिपन बहुत अच्छा था। रिपन प्रणाम प्रणाम, भगवान इनकी आत्मा को शांति दे, स्वर्ग में जगह दे, बढ़िया कुर्सी उर्सी सब दे इनको। आगे एकरा कुछ मत दे, एकरा कुछ मत दे भगवान। अगला देखते हैं, लॉर्ड लिटन निम्नलिखित में से किसके लिए संबंधित नहीं था? ये ससुरा बहुत खचरा था। कौन चीज दिख रहा है जिसमें तो हमरा कुछ दिखिए नहीं रहा है, इसमें तो कुछ धुंधला हो गया, दिखे नहीं। शस्त्र अधिनियम, हाँ यही लाया था, कहा था आर्म्स आर्म्स एक्ट यही लाया था। वर्नाकुलर एक्ट यही ससुरा लाया था, यही लाया था वर्नाकुलर एक्ट की प्रेस पे। इल्बर्ट बिल ये नहीं लाया था, इल्बर्ट बिल को लाए थे रिपन, लाए थे इल्बर्ट बिल को। इल्बर्ट ये स्ट्रेची, स्ट्रेची है क्या, ये धुंधला दिख रहा है, स्ट्रेची आयोग, स्ट्रेची आयोग अगर रहेगा तो अकाल के लिए था, अकाल भी यही लाया था। स्ट्रेची आयोग रहेगा तो अकाल भी यही था। तो देखिए ये तीनों लिटनवा लाया था और रिपन इसमें लाए थे इल्बर्ट बिल। इल्बर्ट बिल की वजह से अंग्रेजों ने रिपन, रिपन का बहुत विरोध किया था। लॉर्ड रिपन ने कहा था इल्बर्ट बिल में कि भारतीय जज अगर कानून पढ़ के जज बना है तो अंग्रेजों को भी सजा सुना सकता है। तो अंग्रेजों ने विरोध किया कि रिपन भारतीयों से मिल गया है और यह कैसे कह सकता है कि एक काला आदमी, एक काला आदमी बताओ, हम लोग काला आदमी का कोई वैल्यू नहीं है, करा काला आदमी कैसे अंग्रेज को सजा सुनाएगा, इसलिए रिपन को मजबूरी में झुकना पड़ा था। लेकिन रिपन जब तक भारत में था भारतीयों के लिए अच्छा सोचा था। इसने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को खत्म कर दिया था, इसने आर्म्स एक्ट को खत्म कर दिया था, इसने वापस UPSC के एग्जाम देने की आयु को बढ़ा दिया था, इसने यह भी अधिकार दे दिया था इल्बर्ट बिल में कि अंग्रेजों को सजा सुनाने का अधिकार भारतीय जजों को है, लेकिन बाद में इस कानून को ले लिया गया। तो कहा इसमें से कौन लीटर नहीं था, तो तीन नंबर में लीटर नहीं था, तो यही वाला हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ये वाला सही होगा। तो मेनली सही बताना है ना, इसमें से इसको टिक लगा लेंगे, Ilbert, option number C. Any problem? आगे बढ़ते हैं, कितना नंबर हो गया वहां, सिक्सटी एट। अगला करा, बक्सर की लड़ाई के बाद संधि पर हस्ताक्षर हुआ, इलाहाबाद की संधि। बक्सर की लड़ाई कब हुई थी, सत्रह सौ, बताइए बाबू, सत्रह सौ सत्तावन प्लासी हुई थी, सत्रह सौ चौसठ में कौन सा हो गया था, बक्सर की लड़ाई। बक्सर की लड़ाई के बाद अंग्रेज पूरी तरह भारत पे कब्जा कर लिए और सत्रह सौ पैंसठ में कर लिया इन्होंने इलाहाबाद की संधि। और इलाहाबाद की संधि के तहत बंगाल का उप दीवान इन्होंने रजा खान को बनाया था। किसे बनाया था, रजा खान को, रजा खान को उप दीवान बनाया था। और इलाहाबाद की संधि के तहत शाह आलम द्वितीय ने अंग्रेजों को बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी अर्थात टैक्स का पैसा सौंप दिया और इसी संधि के तहत भारत में द्वैध शासन का प्रारंभ हो गया था। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, D. Dutch East India Company ने किस वर्ष पटना में अपना कारखाना डाला था, 1632। Dutch, Dutch East India Company ने अपना कारखाना 1632 में डाला था। डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना कारखाना 1632 में डाला था। क्या हो गया पीछे वाले क्वेश्चन में, ठीक तो है सत्रह सौ पैंसठ, ठीक है। आगे क्वेश्चन सोलह सौ बत्तीस में डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने। अगला, इनमें से किस आंदोलन में महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल, देखिए महात्मा भूख गांधी को भूख हड़ताल की प्रेरणा रस्किन नामक विद्वान से मिली थी। किससे मिली थी? रस्किन से मिली थी। रस्किन नामक विद्वान से भूख हड़ताल की प्रेरणा मिली थी महात्मा गांधी को, जबकि लियो टॉल्स्टॉय, टॉल्स्टॉय इससे इन्होंने आंदोलन सीखा था, आंदोलन को सीखा था। हालांकि मिलर नामक पत्रकार महात्मा गांधी का मित्र था। मिलर नामक क्या था? पत्रकार जो था, पत्रकार ये महात्मा गांधी का मित्र था। महादेव देसाई जो थे महात्मा गांधी के वो थे, क्या नाम है, सचिव थे, देसाई, महादेव देसाई ये महात्मा गांधी के क्या थे? सचिव थे, महात्मा गांधी के सचिव थे। वह कहता ये तो बहुत हो गया यहाँ पे, पूछ कौन सी रहा है जी? भूख हड़ताल का प्रयोग महात्मा गांधी 1918 अहमदाबाद मिल मजदूर, 1918 में महात्मा गांधी ने अहमदाबाद मिल मजदूरों के लिए भूख हड़ताल कर दिया था। बारदोली सत्याग्रह तो सरदार पटेल का था। रॉलेट एक्ट में महात्मा गांधी को गिरफ्तार कर लिया गया था काला कानून की वजह से। अगला क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर इसमें बी हो जाएगा। हो गया।
अगला कह रहा है 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में बिहार के महत्वपूर्ण योगदान था। बिहार के कौन से प्रमुख नेता बिहार केसरी के नाम से जाने जाते थे और उन्हें भारत छोड़ो आंदोलन में सक्रिय भूमिका श्री कृष्ण सिंह ने। श्री कृष्ण सिंह ने आगे जाके बिहार के सीएम बने थे। उस समय भले आप इन्हें पीएम कह सकते थे, लेकिन बिहार के पहले सीएम बन गए थे। ऑप्शन नंबर ए। अगला कह रहा है चंपारण के आंदोलन, क्या कह रहा है, चंपारण आंदोलन के जन आंदोलन की प्रक्रिया में ब्रिटिश सरकार ने इस मुद्दे के समाधान के लिए क्या कदम उठाया था? चंपारण मुद्दा जब आगे बढ़ गया तो इसके लिए ब्रिटिश सरकार ने एक समिति का गठन कर दिया। जैसे भारत सरकार से भी अभी कोई शिकायत कीजिएगा ना तो एगो समिति का गठन कर देगी। तो चंपारण किसान समिति का क्या कर दिया था, गठन कर दिया था। ऑप्शन नंबर बी, चंपारण किसान समिति का गठन कर दिया था, ऑप्शन नंबर बी। हमेशा यही होता है, हम लोग भी अंग्रेजों से ही सीखे, एगो समिति बनाओ आगे बढ़ो, ठीक है। काश हम भी एग्जाम दिए रहे, तुम एग्जाम नहीं दिया था, देना चाहिए ना। अगला क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। भारत सेवक संघ गोपाल कृष्ण गोखले ने, गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के गुरु भी थे। तत्वबोधिनी सभा देवेंद्र नाथ टैगोर, आत्मीय सभा राजा राम मोहन राय, आधुनिक भारत का अग्रदूत कहा जाता है। तो लगा लेंगे एक का क्या होगा दो, एक का दो कहीं है, हाँ ठीक तो है, एक का दो और दो का एक, एक का दो, दो का एक, तीन का तीन, सही है, ऑप्शन नंबर डी। अगला, अंबाबाई एक स्वतंत्रता सेनानी कर्नाटक की, अंबाबाई एक स्वतंत्रता सेनानी समाज सुधारक, ये स्वतंत्रता सेनानी थी, समाज सुधारक थी, महिलाओं के लिए खड़ी रहती थी, शिक्षा पे बहुत योगदान दिया इन्होंने, ये कर्नाटक की रहने वाली थी, ऑप्शन नंबर बी, बिहार वाला बी। अगला, इनमें से कौन सा कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? कैबिनेट मिशन 1946 में आया था। कैबिनेट मिशन में तीन सदस्य थे, कार्ल अलेक्जेंडर और क्रिप्स अलेक्जेंडर और लॉरेंस। एक का नाम था क्रिप्स, क्रिप्स था, हालांकि क्रिप्स प्रस्ताव एक बार विफल हो गया था। एक का नाम था अलेक्जेंडर, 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 और एक का नाम था लॉरेंस, लॉरेंस, यही नेतृत्व कर रहा था लॉरेंस, लॉरेंस, पेंथिक लॉरेंस, यही नेतृत्व कर रहा था इसका, इसके, इसमें इसने भारत में क्या कहा था कि इसी ने संविधान सभा का निर्माण के लिए बात कहा था कि भारतीयों के पास एक संविधान हो जाएगा, और इसने अंतरिम सरकार बनाया था, टेम्पोररी गवर्नमेंट, अंतरिम सरकार। तो कह रहा है इसमें से कौन कैबिनेट मिशन में नहीं था? एंड्रयू ये कहाँ लिए कैबिनेट मिशन में रहेंगे? अलेक्जेंडर थे, लॉरेंस थे और कौन था? क्रिप्स था, यही तीन लोग थे। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा हो जाएगा? ए, ऑप्शन नंबर ए। क्या हाल है, एकदम हाल, हाल सही है। ये सब पढ़ाया गया है जी आपको, ये तो Polity में भी पढ़ाया गया है।
सुरक्षा वाल्व, देखिए कांग्रेस की स्थापना लॉर्ड डफरिन ने सुरक्षा वाल्व की तौर पे किया था और यही बात लाला लाजपत राय ने कहा था कि अठारह सौ पचासी में लॉर्ड डफरिन के समय ये कांग्रेस की स्थापना हुई थी। डफरिन, डफरिन के समय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। हालांकि कांग्रेस की स्थापना का जो श्रेय था, इंडियन नेशनल कांग्रेस, इसके स्थापना का जो श्रेय था एओ ह्यूम को जाता है, एओ ह्यूम को, और इन्हें सुरक्षा वाल्व का संज्ञा दिया था लाला लाजपत राय। हालांकि साइमन कमीशन के विरोध में लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी। ये क्या फिर दोबारा आ गया? इनमें से निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में पहली बार मौलिक अधिकार के बात किया गया था? कराची अधिवेशन 1931, सरदार पटेल इसकी अध्यक्षता किए थे। कराची अधिवेशन 1931, सरदार पटेल ने इसकी अध्यक्षता किया था। कराची अधिवेशन 1931, सरदार पटेल ने इसकी क्या किया था? अध्यक्षता किया था। अगला क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति विफल रही थी। हाँ भैया विफल तो रही थी, तो कह रहा है कि विफलता का कारण क्या था? निम्नलिखित में से कौन से कारण थे? कारण कौन थे? अंग्रेजी सैन्य श्रेष्ठता थी, बिल्कुल सही थे। उनके पास एनफील्ड राइफल के जगह बेस फील्ड राइफल भी था, एनफील्ड राइफल भी था, एम्यूनिशन भी था, बड़े हथियार भी थे, ट्रेनिंग भी थी, सब कुछ था, ठीक है। विद्रोहियों के पास कोई एकीकृत कार्यक्रम या विचारधारा नहीं थी, बिल्कुल सही है। विद्रोह होना था 30 मई को, इन्होंने मेरठ वालों ने 10 मई को विद्रोह कर दिया, ना डेट का पता ना कुछ का। बाद में बहादुर शाह जफर को नेतृत्व दिया गया। जो भी लड़ाई लड़ रहा था उनका अपना व्यक्तिगत कारण था। कुंवर सिंह की जमींदारी गई थी, बेगम हजरत महल से शासन गया था, झांसी की रानी के बेटा को राजा नहीं बनाया गया था, नाना साहब को पेंशन रोका गया था। तो सारे लोग अपने अपने स्वार्थ के लिए लड़ रहे थे और भारतीयों ने उसका साथ नहीं दिया था। समान समान समाज के सभी वर्गों ने समर्थ नहीं, समर्थन का अभाव था, बिल्कुल सही था। समाज क्यों साथ देगी, कोई देश के लिए लड़ ही नहीं रहा था। सबका किसी का पेंशन बंद है, किसी का साम्राज्य छीना गया, किसी की जमींदारी छीनी गई है, इस वजह से ऐसा हुआ था। तो तीनों सही है, एक दो तीन उपरोक्त सभी, सभी के सभी सही है। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? सी। अगला, बिहार का वह रसोइया, ये तो पिछले बार का क्वेश्चन है, जिसने 1917 में महात्मा गांधी की हत्या के प्रयास को विफल करने के लिए भोजन में मिलाए जहर की जानकारी, देखिए भोजन में इनके जहर मिलाया गया था। महात्मा गांधी के रसोइया का नाम था बतख मियाँ, इन्हें जहर मिलाया गया था खाना में, तो बतख मियाँ ने बता दिया कि आपके दूध में जहर मिलाया गया, तो महात्मा गांधी ने दूध पीने से मना कर दिया। पूरे चंपारण में हल्ला हो गया कि महात्मा गांधी को मारने का प्लान है, ठीक है। बतख मियाँ पिछली बार भी क्वेश्चन पूछा था। अच्छा ये उसका क्वेश्चन है आपका, मैथ वगैरह का है यहाँ पे, तो History हो गया, 135 बच गया एक तो, एक और क्वेश्चन बच गया आपका, 80 तक तो हो गया ना, अब 135 नंबर एक क्वेश्चन बचा है, बाकी मैथ रीजनिंग भी हो जाएगा आपका, ठीक है।
आ गया 135, आते हैं 135 पे। तो ये सब हो गया। एक सेकंड बाबू, एक क्वेश्चन बच गया। 135 नंबर पे भी कोई क्वेश्चन है, देख लेते हैं लोग, उसको भी देख लेंगे। अरे भैया 135, रुको यहीं यहीं रुको। एक सौ उनतालीस, हाँ एक सौ चालीस, ये रहा एक सौ पैंतीस, हाँ एक सौ पैंतीस। निम्नलिखित में कौन सा जानवर सिंधु सभ्यता के लोग नहीं नहीं पता था? सिंधु सभ्यता के लोग हाथी पता था भैया, हड़प्पा से हाथी का वो मिला है, बैल उनका फेवरेट था। घोड़ा का साक्ष्य केवल एक जगह से मिला, सुरकोटदा, सुरकोटदा, सुरकोटदा। और घोड़ा इन लोग पालते नहीं थे, व्यापारिक शहर था, कहीं से आके घोड़ा मर गया था यहीं पे, घोड़ा दूसरे जगह से आके मर गया था यहाँ पे, ये लोग पाले वाले नहीं थे। सबसे ज्यादा ये लोग बैल पाले थे, हाथी का प्रचलन था सिंधु सभ्यता के, हड़प्पा से हाथी बहुत मिले हैं सर। पूरे सिंधु सभ्यता के स्थल से मात्र एक जगह सुरकोटदा है जहाँ से हाथ घोड़े का क्या मिला है, हड्डी मिला है, और बाकी जगह से नहीं मिला। अगर घोड़ा मिलता तो हर जगह से मिलता, वहाँ पे एक ही जगह से मिला है, तो ऐसे लगता है जैसे कहीं से घोड़ा पाल के लाए तो व्यापारिक शहर था, घोड़ा आया होगा, घोड़ा यही मर गया, घोड़ा बेचारा यही मर गया, इसलिए यहाँ पे मिल गया। समझ आ गया कि नहीं आ गया? आपका पूरे जी के जी एस साइंस का डिस्कशन हो गया। अब आपका आंसर शीट अपलोड कर दिया जाएगा और पूरे BPSC का आंसर शीट जल्दी अपलोड कर दिया जाएगा। और बहुत जल्दी आप लोग को इसका भी क्या नाम है, ये क्यों चेंज कर दीजिए, हाँ नेक्स्ट बैच का, हाँ हाँ अब देखिए आप लोग का रीजनिंग का और मैथ का भी क्वेश्चन अभी आप वो डाल दिया जाएगा ड्राइव में, इसमें डिस्कशन में, क्योंकि ये बहुत लंबा हो गया डिस्कशन। अब जो मेंस है BPSC मेंस, तो BPSC मेंस का जो क्लासेज है ये पाँच अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएंगे। BPSC मेंस पाँच अक्टूबर से, तो जितने लोग हैं मेंस वाले वो लोग को एकदम तत्पर रहना है, ऐसा लेट नहीं करेंगे आप लोग, वरना फिर क्या हो जाएगा ना, टाइमिंग नहीं मिलेगा। तो मेंस के क्लासेज जो हैं वो कितने तारीख से स्टार्ट हो जाएंगे, पाँच अक्टूबर से। पाँच तारीख से मेंस स्टार्ट हो जाएगा। बिहार SSC, बिहार दरोगा, ये इस दोनों के भी बैच आपके पैरेलल स्टार्ट हो जाएंगे, और इंडियन मैप का। तो पाँच अक्टूबर से, देखिए कितने अक्टूबर से, पाँच अक्टूबर से आपका ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों BPSC मेंस स्टार्ट हो जाएगा। जीएस वन होगा, जीएस टू होगा, एसए होगा और हिंदी होगा, सारे क्लासेज हो गए। अक्टूबर में चार पोर्शन खत्म कर दिया जाएगा, स्टैटिक खत्म होगा, एसए खत्म होगा और साइंस एंड टेक खत्म हो जाएगा और Current Affairs खत्म होगा अक्टूबर में। नवंबर में जो खत्म होगा, Polity खत्म होगा, Geography खत्म होगा, Economics का हिस्सा होगा और कुछ मिसलेनियस वगैरह साइंस एंड टेक या ये सब चीज़ों का रहेगा। तो दो महीने में तो ये चीज़ें हम लोग पाँच अक्टूबर से शुरू करेंगे, ठीक है। चलिए प्रयागराज में भी बहुत जल्दी आ रहे हैं बाबू। अरे रोका है रहे हो लोग जी, एकदम सही। थक गए आप लोग? हाँ थक गए होंगे अभी, आप तो एग्जाम लेके भी आ रहे हैं, एग्जाम दे के भी आ रहे हैं। सत्तरवीं के लिए जो तैयारी कर रहे हैं बिल्कुल डटे रहिए। सत्तरवीं का भी बैच बैच एक चल ही रहा है सत्तरवीं का, सत्तरवीं का एक और नया बैच आ जाएगा। सत्तरवीं का तो बैच चल ही रहा है, उसका एक और नया भी बैच आ जाएगा सेवनटीन का।
तो सत्तरवीं का भी बैच बहुत जल्दी आ जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। सब लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं, आशीर्वाद। जो लोग का पेपर बहुत बढ़िया हुआ, आप मेंस में जुड़ जाइए। जिन लोगों को सत्तरवीं BPSC देना है, आप सत्तरवीं BPSC के लिए रेडी रहेंगे। हम लोग आपकी सेवा में हाजिर हैं। टोटल अपनी टीम जो है एकदम बेहतरीन है। को एक चीज़ बस है कि जितने टीचर हैं वो दिल्ली के हैं, यहाँ का कोई भी टीचर नहीं है, तो ज़्यादातर ये चीज़ें हैं। तो एक चीज़ें ठीक भी है, पंक्चुअलिटी मेंटेन रहती है। तीन अक्टूबर से मैप का क्लास स्टार्ट हो जाएगा, तीन अक्टूबर मानचित्र, पाँच अक्टूबर आपका ये BPSC मेंस और दरोगा और ये एसएस बिहार SSC, ठीक है। सब लोगों को जय हिंद, जय हिंद।